हाय एवरीवन, स्वागत है आपका College Wallah के इस चैनल में। और आज की वीडियो में मैं कराने वाला हूं आपको Object-Oriented Programming यानी कि oops Java लैंग्वेज के अंदर, जैसे कि आप देख सकते हो। आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स यार काफ़ी टाइम से ये कमेंट्स कर रहे हैं कि आपने अपनी जो ऑनगोइंग सीरीज़ है वो पॉज कर दी है, या आगे वीडियोस नहीं आएगी, या पेड बैच पे ही ध्यान है। ऐसा कुछ नहीं है। हमारे जो भी फ्री बैचेज है यानी कि C plus plus with DSA and Java with DSA, दोनों आपकी प्लेसमेंट सेशन यानी कि जुलाई 15 या अगस्त 1 से स्टार्ट होता है यूजुअली, उससे पहले आराम से सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएगी। डीपी, ग्राफ सब कुछ डिटेल में जैसे कि हो रहा है, ठीक है। तो कहीं कभी कभी हो सकता है वीडियोज़ यार 2-3 दिन लेट आए, लेकिन वीडियोज़ सारी टाइम पे आएगी। तो आप में से जो एक्चुअली में 2 से 3 हज़ार बच्चे हैं जो अभी तक देख रहे हैं, या हज़ार डेढ़ हज़ार, तो आप ज़्यादा टेंशन मत लो, प्रैक्टिस करो। बहुत सारे हम असाइनमेंट्स भी देते हैं, सारी चीज़ें निपटाओ, ठीक है। आपको हम यार टाइमली लेक्चर्स ला के देते रहेंगे। आज की वीडियो में हम oops करने वाले हैं, Object-Oriented Programming, ठीक है। और एक ही शॉट के अंदर oops को कंप्लीट कर लेंगे। अगर oops का कुछ थ्योरेटिकल पार्ट है जो कि मैं आज की वीडियो में नहीं करता हूँ for a particular reason, because होता क्या है कि जो थ्योरी है oops में वो आपके प्लेसमेंट में या इंटर्नशिप के, स्पेसिफिकली प्लेसमेंट के इंटरव्यू में ज़रूर पूछा जाता है। लेकिन अगर आप अभी पढ़ोगे और 4-5 महीने बाद इंटरव्यू दोगे तो आपको कुछ याद रहेगा नहीं। इसलिए हम मेक श्योर करेंगे कि लास्ट में जब हम लास्ट के टॉपिक्स पढ़ा रहे होंगे, डीपी, ग्राफ, उस समय हम आपको oops की वो वाली चीज़ें कराएंगे जो कि डायरेक्ट इंटरव्यू में पूछी जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। आज मैं आपको प्रैक्टिकल oops थोड़ा कराने वाला हूँ यार। प्रैक्टिकल इस सेंस में है कि अगर आज, आज आपने आज ये वाली वीडियो नहीं देखी तो अगली वीडियोस जैसे लिंक लिस्ट आपको कभी समझ नहीं आएगा लाइफ में, ठीक है। आपको ट्रीज़ है वो कभी समझ नहीं आने वाला है, ठीक है। Binary search tree, BST, कुछ भी समझ नहीं आएगा आपको। तो आज की वीडियो देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं वापस से बोलूँगा, आपको अगला लिंक लिस्ट समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो आज हम प्रैक्टिकलिटी देखने वाले हैं Object-Oriented Programming के बारे में, ठीक है। Java एक Object-Oriented Programming लैंग्वेज है, सी प्लस प्लस भी है, सी नहीं है, पाइथन भी है, राइट। तो मतलब आज जो हम पढ़ने वाले हैं, पहले तो ये समझते हैं कि यार ये हम क्यों पढ़ रहे हैं। तो जो इसका सबसे एक नंबर वन रीज़न मेरे हिसाब से वो है यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप, जो कि मैंने पहली हेडिंग दे रखी है यहाँ पे। क्या मतलब इसका? अब यार हमने इंट देख लिया है यार, हमने ऐसी ऐसी चीज़ें देखी है, कैसी कैसी यार, हमने इंट देखा है, हमने फ्लोट देखा है, Java में आपने यार डबल यूज़ करते हैं हम यूजुअली, डबल देखा है, कैरेक्टर देखा है, फिर हमने यार स्ट्रिंग देखा है, ठीक है, हमने एरे भी देखा है। एरे काइंड ऑफ एक डेटा टाइप तो नहीं कह सकते आप प्राइमरी, बट स्टिल, ठीक है। तो हमने काफ़ी सारी चीज़ें देखी है और ये हमें हेल्प करती है to store data To store data efficiently. मतलब जो हमें चीज़ चाहिए होगी उस आ, मतलब उसके अनुसार अपनी क्या कहते हैं रिक्वायरमेंट्स के अनुसार हम डेटा टाइप को चूज़ करते हैं, उसमें डेटा स्टोर करते हैं। सिमिलरली हम data structures पढ़ रहे थे तो हम वही डेटा स्ट्रक्चर अभी तक हमने एरे ही पढ़ा है, स्ट्रिंग ही पढ़ा है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम चीज़ें स्टोर करते हैं। टू डी एरे भी पढ़ा है। अब होता क्या है यार, कभी कभी हम चाहते हैं कि हमारे पास एक डेटा हो एक पर्टिकुलर चीज़ का, और ऐसा डेटा टाइप हो हमारे पास जो कि एक से ज़्यादा एक से ज़्यादा चीज़ों को स्टोर करके रख सके किसी एक पर्टिकुलर आप कह सकते हो पर्सन के बारे में या ऑब्जेक्ट के बारे में, ठीक है। मैं आपको समझाता हूँ एक एग्जांपल से। अगर मान लो हमारे पास एक क्लास है, ठीक है। अब आप बोलोगे क्लास क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इस क्लास को वो वाली क्लास समझो जिसमें आप पढ़ते हो, ठीक है। मान लो यार क्लास है हमारी ट्वेल्थ क्लास है, ठीक है। तो एक ट्वेल्थ मान लो आपका कोई सेक्शन है ट्वेल्थ का, और स्कूल में एक क्लास है क्लास ट्वेल्थ डी मान लो, इसके अंदर हमारे पास फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो हर एक स्टूडेंट का, हर एक स्टूडेंट जो यहाँ पे है उसमें कुछ ना कुछ कॉमन चीज़ ज़रूर होगी। क्या मतलब, ये जितने भी फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं हंड्रेड परसेंट सबका एक यार एक रोल नंबर होगा, ठीक है। सबकी कुछ ना कुछ ट्वेल्थ की परसेंटेज आई होगी, ठीक है, कोई ना कोई ट्वेल्थ की परसेंटेज आई होगी, सबका एक नेम होगा, ठीक है, अलग अलग नेम होगा लेकिन एक नेम होगा। तो आप देख सकते हो इन पचास स्टूडेंट्स में कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज़ है। ये सारी चीज़ें क्या है, कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज़ है, ठीक है। मैं ये कह सकता हूँ सबकी कुछ ना कुछ हाइट होगी, राइट। सिमिलरली अगर हम मान लो एक बात करते हैं कार्स के बारे में, ठीक है, ये आपको शायद थोड़ी थोड़ी मैं ऐसे समझाऊंगा। तो जैसे कार्स हो गई, तो अब यार हमारे पास अलग अलग तरीके की कार्स हो सकती है, ठीक है, उनके अलग अलग टाइप हो सकते हैं, मतलब कोई सेडान हो सकती है, कोई हैचबैक हो सकती है, कोई एसयूवी हो सकती है, लेकिन है तो कार ही है, तो उसके भी चार पहिए या मतलब पहिए, समझ रहे हो, उसकी कुछ स्पीड होगी। तो ऐसी चीज़ें ऐसी चीज़ें जिसमें अगर मैं मल्टीपल objects को लाऊं, मतलब बेसिकली क्लास इन जनरल, मैं अभी आपको छोटा सा समझा रहा हूँ, ज़्यादा नहीं, एक ऐसी चीज़ होती है कि अगर इसमें मल्टीपल objects है एक क्लास के, मतलब ऐसी मल्टीपल एंटिटीज़ जिसमें कुछ पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज़ कॉमन हो, ठीक है, तो उसके ब्लूप्रिंट को हम क्लास बोलते हैं, राइट। अगर हम यहाँ पे 50 स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो इन सब में कुछ ना कुछ कॉमन है, तो ये 50 के 50 स्टूडेंट एक क्लास को बिलोंग करते हैं, विच इज़ स्टूडेंट क्लास. मतलब इनमें ऐसी चीज़ें कॉमन हैं जो इन पचासों में कॉमन है, तो हम उनको कलेक्टिवली स्टूडेंट्स बोलते हैं। समझ रहे हो आप ये वर्ड कहाँ से आया?
अगर मैं कहता हूँ कि एक एक है मर्सिडीज़ बेंज, एक है यार मारुति, एक है बीएमडब्ल्यू, ये सब क्या है? कलेक्टिवली हम इनको किस क्लास में डालते हैं, ठीक है, हम इसको कार क्लास में डालते हैं, राइट। तो moving on to the user defined data type. अब मान लो यार कि मेरे को ना 50 स्टूडेंट्स का डेटा स्टोर करना है, मेरे को 50 स्टूडेंट्स का डेटा स्टोर करना है। एक बार इधर आ जाते हैं, वापस से लिख देते हैं 50 स्टूडेंट्स। और जैसे कि मैंने बताया इनके कुछ डेटा है कि जैसे इन सब का यार मेरे को नेम स्टोर करना है, 50 नाम, मेरे को इन सब के रोल नंबर स्टोर करने हैं और मेरे को इन सब की परसेंटेजेस स्टोर करनी है, ठीक है। तो कैसे स्टोर करूँगा? अगर पूछा जाता कि सारे 50 बच्चों के आपको नाम स्टोर करने हैं, उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो एक स्ट्रिंग का एरे, ठीक है, एक स्ट्रिंग का स्ट्रिंग ए आर आर, ये I hope आपको पता होगा। अगर आपको रोल नंबर सबके स्टोर करने हैं तो अगेन इसके लिए भी आप एक 50 साइज़ का एरे ले सकते हो, इसका आप इंट एरे ले सकते हो क्योंकि रोल नंबर इंटीजर टाइप होता है, नेम स्ट्रिंग होता है। सिमिलरली अगर आपको परसेंटेज टाइप स्टोर करना है तो आप डबल एक और एरे बना सकते हो, इसके नाम भी आप चेंज कर दो। इनफैक्ट इस एरे का नाम हम रख देते हैं हाँ ए आर आर, इसका हम नाम रख देते हैं यार बी आर आर, और इस लास्ट वाले का नाम रख देते हैं हम सी आर आर। ये तीनों एरेज है, राइट। फिफ्टी साइज़ के हम ऐसे स्टोर कर सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी फिफ्टी, मतलब बना सकते हैं is equal to new int, right. But इसके लिए हमें यार ये तीन सेपरेट एरे बनाने पड़े और ये आपस में लिंक्ड नहीं है एक दूसरे से। हमें खुद देख के चलना पड़ेगा कि यार हाँ हमने एक नेम का एरे बना रखा है, हमने रोल नंबर का एरे बना रखा है, हमने परसेंटेज का एरे बना रखा है। ऐसे केसेस में हमारा क्लास काम आता है, जो oops की पहली हम चीज़ पढ़ने वाले हैं विच इज़ classes, ठीक है। तो आ जाते हैं यहाँ पे, क्रिएट करते हैं अपनी क्लास। अच्छे से समझाऊंगा वापस से कि classes को कैसे बनाएं। मतलब मैं यहाँ पे एक खुद का नया डेटा टाइप बनाने वाला हूँ और मैं उसका नाम कुछ भी रख सकता हूँ, जैसे इंट डबल कैर होता है ना, तो मैं एक नया डेटा टाइप बना लेता हूँ, फॉर एग्जांपल स्टूडेंट नाम का। तो मैं एक नया डेटा टाइप बनाऊंगा स्टूडेंट नाम का। मैं चाहता हूँ कि हर स्टूडेंट के पास तीन चीज़ें स्टोर्ड हो, उसका नाम, उसकी परसेंटेज और उसका रोल नंबर। तो मैं इसकी तीन attributes बना दूंगा, नाम, परसेंटेज, रोल नंबर। अब आप बोलोगे attributes क्या होती है? attributes को आप प्रॉपर्टीज़ कह सकते हो। एक बार आते हैं यार अपने कोड पे आते हैं और मैं आपको समझाता हूँ कि मैं कहना कैसे चाह रहा हूँ, सारी की सारी चीज़ें इसकी एक एक करके आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो आ जाते हैं यार अपने लैपटॉप स्क्रीन पे। सबसे पहले अपना इंटेलिजे आइडिया यार आप खोल के रखो यहाँ पे, राइट। इंटेलिजे आइडिया में एक नया फोल्डर बना लो आप, नया पैकेज जिसका हम नाम रख देते हैं oops in Java, ठीक है, डॉट नहीं सिर्फ इतना क्योंकि पैकेज बना रहे, Java की फाइल नहीं बना रहे, राइट। अब इसके अंदर हम एक नई फाइल बनाते हैं जिसका हम नाम रख देते हैं क्लासेस, यहाँ हम रख देते हैं स्टूडेंट क्लास, स्टूडेंट क्लास। अभी आपको समझाता हूँ, हो सकता है आपको एक बारी में ना समझ आ रहा हो, लेकिन एक एक करके आपको सब समझ आ जाएगा, ठीक है। I hope आपको अच्छे से विजिबल है। ये देखो हमने क्लास बना ली, इसके अंदर ऑफकोर्स हम लिखते हैं पी एस वी एम, ठीक है। एंड अगर मैं आपको प्रिंट भी करा के देखूँ सब कुछ चलने वाला है, जस्ट इन केस, ठीक है। एक बार रन करते हैं यार, हमेशा पहले इधर से रन किया करो, ठीक है, इधर से देखो हेलो आ गया, सारी चीज़ें सही चल रही है। अब एक नया डेटा टाइप बनाते हैं अपना, जिसके अंदर हमारी तीन प्रॉपर्टीज़ होने वाली है। तो उसकी हम क्रिएशन करते कैसे हैं, बड़े गौर से देखना यहाँ पे कि मैं क्या करके दिखाने वाला हूँ आपको, राइट। एक बार इसको हटाओ, आप इसको यहाँ लिखो, ये देखो जैसे यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक ये फंक्शन बनाया ना, फंक्शन आपको पता है क्या होता है, ये हमारा एक मेन फंक्शन है। इसी के साथ हम एक क्लास बना सकते हैं। क्लास मतलब अगर आपको खुद का एक डेटा टाइप बनाना है, इधर बनाओ, मतलब अपनी इस जो मेन हमारा फोल्डर है, हमारा स्टूडेंट क्लास वाली फाइल है, उसके अंदर यहाँ पे लिखो यार पब्लिक, ठीक है, यहाँ पे लिखो यार क्लास एंड अपनी क्लास का नाम दे दो। जैसे मैं कहता हूँ स्टूडेंट, अपने डेटा टाइप का नाम दे दो। आपको कोई भी हो सकता है एक नया डेटा टाइप बनाना है इंट और इन सब के अलावा, और फिर ऐसे इसको स्टार्ट करो, ठीक है। ये भी नहीं करते हम, सीधा ये करते हैं। अब ध्यान देना एक बात, हमने क्लास स्टूडेंट लिखा, कोई हम पैरेंथेसिस नहीं लगाए हमने, डायरेक्ट करली करली ब्रेसेस खोल दिए। जस्ट सेम एज अगर मैं इसको देखूं, पब्लिक क्लास स्टूडेंट क्लास, ये जो हमने फाइल का नेम बनाया है उसमें भी हम ऐसे ही लिखते हैं, ये भी एक क्लास ही होती है, लेकिन इसके बारे में हम थोड़ी बाद में बात करेंगे, ठीक है। इधर आ जाते हैं। अब यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, वो तीन चीज़ें, तीन attributes जो कि हमें चाहिए होती है। मैं कह रहा था कि मेरे पास एक नाम होना चाहिए, ठीक है, हर स्टूडेंट का। तो नाम हम स्ट्रिंग में स्टोर करा सकते हैं, तो लिख दो स्ट्रिंग नेम। फिर मैं कह रहा था एक रोल नंबर होना चाहिए, इंट रोल नंबर, ठीक है। फिर मैं कह रहा था एक परसेंटेज होनी चाहिए, तो डबल परसेंट, ठीक है। अब ये जो मैंने यहाँ पे काम किया है ना, ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है, मैंने अपने आप से एक नया डेटा टाइप बना दिया है, ठीक है। तो this is basically a data type, यहाँ पे लिख भी देते हैं creating a new data type with multiple attribute. जैसे इंट में क्या होता है, एक ही चीज़ स्टोर करके रखते हैं हम, फ्लोट में एक ही चीज़ स्टोर करके रखते हैं, स्ट्रिंग में भी एक ही नाम स्टोर करके रखते हैं या एक ही कोई स्ट्रिंग। यहाँ पे हम अलग अलग चीज़ें कर सकते हैं, तीन से ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं एक बार, हमने अपना खुद का डेटा टाइप बना दिया, सारी चीज़ें कर दी। अब देखना हम कैसे, ये अभी मैंने कोई डब्बा नहीं बनाया है, ठीक है। जैसे ही कंप्यूटर में मैंने ये चीज़ लिखी है तो ये कुछ नहीं है, अभी के लिए सिर्फ ये एक ब्लूप्रिंट है। मतलब जैसे मान लो अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पे इंट एक्स, is equal to five, तो इसको हम कहते हैं कि हाँ मैंने डब्बा बना दिया और इनिशियलाइज कर दिया। या अगर मैं सिर्फ ये भी लिख दूँ इंट एक्स, तो एक मेमोरी एलोकेट हो गई इंटीजर वैल्यूज़ को स्टोर करने के लिए। सिमिलरली अभी तक मैंने यही नहीं लिखा है, ये जो है ना अपना एक स्टूडेंट लिखा है। अब मान लो अगर मेरे को एक स्टूडेंट नाम का एक डब्बा बनाना है, जैसे ये तो एक क्लास स्टूडेंट्स है, मेरे को पचास स्टूडेंट्स या एक बार के लिए हम कह सकते हैं मेरे को दो स्टूडेंट्स का नाम, रोल नंबर और परसेंटेज स्टोर करनी है, तो वो कैसे करें? तो उसके लिए मेरे को दो स्टूडेंट्स वाले डब्बे बनाने पड़ेंगे। तो जैसे आप इंट लिखते हो यहाँ पे, तो आप लिखोगे स्टूडेंट, ये देखो स्टूडेंट, एग्जैक्टली यही लिखूंगा जो हमारे डेटा टाइप का नाम है, ध्यान रखना इस बात को। फिर आप इसका नाम दे देते हो, जैसे हम स्टूडेंट एक्स लिख सकते हैं, स्टूडेंट वाई लिख सकते हैं, ठीक है। दो स्टूडेंट बनाते हैं, एक एक्स और एक वाई से डिनोट करते हैं। इसको आप ऐसे इनिशियलाइज करते हो थोड़ा बहुत एरे की तरह कि student x is equal to, आप ऐसे लिखोगे न्यू स्टूडेंट, और भी तरीके होते हैं लेकिन अभी बस ये देखना, ये देखो जैसे ही मैंने ये काम किया, जैसे ही मैंने यहाँ पे ये काम कर दिया, एक छोटा सा यहाँ पे एरर आ रहा है, इसको ठीक करते हैं यार। ओके, तो यहाँ पे आपको लिखना है यार पब्लिक स्टैटिक लिखना होगा, ठीक है। इसके स्टैटिक के बारे में भी आपको बताऊंगा अभी, लेकिन अभी इधर आते हैं हम सबसे पहले, ठीक है। तो इसने हमने क्या बना दिया, एक नया स्टूडेंट का वेरिएबल बना लिया, जैसे कि हम इंट एक्स करते हैं। तो इसका मतलब है सिर्फ मैंने एक डब्बा क्रिएट किया अभी। अब मान लो मेरे को इसकी वैल्यूज़ को सेट करना है, तो वैल्यूज़ को सेट कैसे करूँ, डॉट ऑपरेटर का यूज़ करके। ये देखो, अब अगर मैं लिखूँ एक्स डॉट नेम, ठीक है, तो यहाँ पे मैं उसका नाम लिख सकता हूँ। जैसे मैं अपना नाम लिखता हूँ, अगर पहला स्टूडेंट का नाम है राघव, ये देखिए ऐसे होता है। सिमिलरली अगर मैं लिखूँ एक्स डॉट रोल नंबर, ठीक है, देखो आ गया आर सीधा आ गया रोल नंबर, मैं कहता हूँ रोल नंबर है सेवेंटी सिक्स। फिर मैं अगर लिखता हूँ एक्स डॉट परसेंट, तो मैं लिखता हूँ यार नाइन्टी टू, ठीक है, या फिर नाइन्टी टू पॉइंट कुछ लिख देते हैं ना, नाइन्टी टू पॉइंट फाइव, क्योंकि डबल में है। तो यार ये जो मैंने तीन चीज़ें की है, ये मैंने इनिशियलाइज कर दिया अपने इस ऑब्जेक्ट को। जैसे मैं इसका बेसिकली ये मीनिंग है, अगर मैं लिखूँ इंट क्यू और फिर मैं लिखूँ Q is equal to six, तो इसका क्या मीनिंग है, क्यू नाम का डब्बा बनाया, उसमें छः वैल्यू स्टोर करी। सिमिलरली इसका मीनिंग है मैंने एक्स नाम का एक डब्बा बनाया, एक बड़ा डब्बा जिसमें मैंने उसका नाम, उसका रोल नंबर, उसका परसेंट स्टोर कर दिया यूजिंग डॉट ऑपरेटर, ठीक है। तो ये डॉट ऑपरेटर इस काम का आता है। अब अगर मान लो मेरे को कुछ प्रिंट कराना है, मेरे को अपने स्टूडेंट्स की डिटेल प्रिंट करानी है, तो आप सोचोगे लिख दो सिस्टम डॉट आउट और यहाँ पे स्टूडेंट एक्स है, तो अगर मैं एक्स लिखूँ तो क्या होगा, कोई एरर आएगा? नहीं, एरर तो नहीं आ रहा, लेकिन आंसर देखना बड़ा गंदा सा आया, आंसर आएगा। तो आप देख सकते हो ये क्या आ गया, oops in Java dot student class, फिर ये अजीब सी चीज़ें आ गई। पहली बात तो ये देखो oops in Java हमारे पैकेज का नाम था, स्टूडेंट क्लास हमारी क्लास का नाम था, मतलब आ, हमारी फाइल का नाम था, ये देखो student class dot Java. And उसके बाद अजीब सी चीज़ें आ रही है, ऐसा क्यों है यार? मैं चाहता हूँ मैं अपना नाम प्रिंट करूँ, इस एक्स स्टूडेंट का नाम है राघव, तो आप इसको ऐसे ही लिखोगे एक्स डॉट नेम। अब अगर मैं लिखता हूँ, ये देखिए तो आ गया यार, ये देखो राघव प्रिंट हो गया, लगी, इसका मतलब बिल्कुल सही है। अब अगर यहाँ पे मैं लिखूँ एक्स डॉट रोल नंबर तो 76 प्रिंट हो जाएगा, ये देखिए। अगर मैं x dot roll number plus eight करता हूँ तो आप देखो 84 प्रिंट हो जाएगा, ये देखो, यानी कि सही है, 76 था मेरा रोल नंबर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारी यहाँ पे हो रही है। अगर मैं लिखूँ x dot percent plus eight तो one zero two point five answer आ जाएगा, ये देखो, सॉरी वन ज़ीरो टू नहीं, हंड्रेड पॉइंट फाइव आंसर आ जाएगा। कैसी मैथ्स लगा रहा हूँ मैं, राइट। तो ये सारी चीज़ें ऐसी होती है। अब एक बार इसका ड्राई रन करते हैं, आपको थोड़ा सा समझाता हूँ कि यार आ, चल क्या रहा है वो बताना ज़रूरी है, ठीक है। इधर आ जाते हैं यार, थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूँ कि इसका मीनिंग क्या हुआ। तो इधर आ जाइए, आपको समझाता हूँ हुआ क्या है। जैसे ही मैंने ये लिखा तो जो ये वाला पार्ट है पूरा, इसको हाईलाइट करते हैं, जो ये वाला पार्ट है, this is just to create a data type. आप ये समझो कि मैंने एक अपना खुद का डेटा टाइप क्रिएशन, ठीक है, अपना खुद का डेटा टाइप बना दिया, दैट्स इट. इसका मतलब कभी भी अगर मैं ये लिखता हूँ, पहली लाइन पे आते हैं student x is equal to new student, तो जैसे हम लिखते थे इंट एक्स, मैं कहता था एक्स नाम का एक डब्बा बना दिया हमने, ठीक है, मेमोरी में। तो student x is equal to new student का मतलब यार हमने एक कुछ ऐसा मेमोरी के अंदर एक्स नाम से यार एक बॉक्स बनाया है, जो कि क्या यार क्या क्या ट्रिपल बॉक्स है एक तरीके से। इस बॉक्स के अंदर, क्योंकि ये स्टूडेंट का बॉक्स है, ठीक है, स्टूडेंट डेटा टाइप का, तो स्टूडेंट डेटा टाइप में तीन प्रॉपर्टीज है, नेम, रोल नंबर, परसेंटेज। तो ये कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है। यहाँ पे यार इसका नेम स्टोर होगा, ठीक है, यहाँ पे इसका रोल नंबर और यहाँ पे इसका परसेंट, ठीक है, परसेंटेज स्टोर होगी, जो भी इसने हमने नाम लिखा है। अब जैसे ही मैं इस लाइन पे आता हूँ एक्स डॉट नेम, ये हमारा डॉट ऑपरेटर है, मैं लिखता हूँ x dot name is equal to Raghav, तो इसका मतलब एक्स के नाम के अंदर स्टोर कर दो यार आप राघव, ठीक है, एक स्ट्रिंग है राघव, ठीक है, ये एक स्ट्रिंग ही है। क्यों? क्योंकि एक्स का नेम एक स्ट्रिंग है, तो हम एक स्ट्रिंग को ही स्टोर करा सकते हैं, ध्यान रखना। दूसरा, एक्स के रोल नंबर में 76 डाल दो, तो यहाँ पे 76 डाल दिया, अन परसेंटेज पे 92.5 डाल दिया। जैसे ही मैंने ये और ये तीन लाइनें लिखी, इनसे इनिशियलाइज हो गई वैल्यूज, इस लाइन से सिर्फ डब्बा बना था। आई होप आपको समझ आया होगा। अब अगर मैं लिखता हूँ system dot out print dot L N x percent plus eight, तो एक्स डॉट परसेंट ये उठा के लाएगा, कितनी है 92.5, एक इंट है, इंटीजर को ऐड किया एक इंटीजर के साथ, तो 100.5 ये आ गया और ये चीज़ हमारी प्रिंट हो गई। आई होप यार आपको समझ आ गया होगा कैसे हम यूजर डिफाइंड डेटा टाइप लिख सकते हैं। अब यार ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि अगर मान लो मेरे को ऐसी 50 स्टूडेंट्स का डेटा स्टोर करना है, तो पहले मुझे क्या करना पड़ता था, तीन एरे बनाने पड़ते थे अलग अलग डेटा टाइप के। यहाँ पे आओ, हमें तीन एरे बनाने पड़ेंगे अलग अलग डेटा टाइप के। लेकिन अगर मेरे पास डेटा टाइप ही ऐसा आ गया स्टूडेंट नाम का, अगर मेरे पास डेटा टाइप ही ऐसा आ गया जो तीन चीज़ें अपने आप उस पर्टिकुलर इंसान की स्टोर कर सकता है, तो मैं इस नए डेटा टाइप का एरे बना दूंगा।
ठीक है, यानी कि इंट का एरे होता है, कैर का एरे होता है, कैरेक्टर एरे, स्ट्रिंग का एरे होता है, वैसे ही मैं इसका एरे बना दूंगा और चीज़ों को स्टोर कर दूंगा। तो कितना अच्छी तरीके से मैं स्टोर कर सकता हूँ ना डेटा, राइट। तो इसलिए हमारा ये जो क्लास है ये काम आता है। ये बस एक यूज़ बताया मैंने, वैसे तो बहुत काम आता है हमारा क्लास, राइट। तो ऐसे क्लास, अ, स्टोर होती है हमारी क्लास। अब जैसे मैंने यहाँ पे लिखा स्टूडेंट एक्स, इधर आ जाते हैं थोड़ा सा वापस। सिमिलरली अगर मान लो मैं करूँ कुछ ऐसा, मैं यहाँ पे लिखूँ स्टूडेंट, ठीक है, y is equal to, या फिर मैं लिखता हूँ स्टूडेंट एस, एक नया variable is equal to new student. ये देखो तरीका देखो, इससे हम क्या करते हैं, this is for making the डब्बा, this is declaration, this is declaration not initialization, and all of these three things are initializations you can say, ठीक है। अब मैंने एक नया स्टूडेंट बना दिया, मान लो मेरे को उसकी भी अलग अलग चीज़ें करनी है, जैसे एस डॉट नेम, इसका नाम मैं रख दूँ कुछ यहाँ पे, जैसे फॉर एग्जांपल अक्षित, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख दूँ S dot percent is equal to ninety seven point two, फिर मैं लिखूँ S dot roll number is equal to three, ठीक है। फिर ये एक नई चीज़ बन गई, समझ लो मैंने एक नई चीज़ डिक्लेयर कर दी, बस तीन बारी में मेरे को करनी पड़ी यहाँ पे चार लाइंस में, इसको एक लाइन में भी कर सकते हैं, बताऊंगा बाद में, ठीक है। तो ये एक नया वेरिएबल बन गया। तो ऐसे ही यार ये जो मैं बना रहा हूँ ना, ये जो x है, ये जो s है, ये क्या है, all of these things are objects. Objects हमेशा सेम क्लास के objects की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, अलग अलग classes के अलग अलग objects बन सकते हैं, बट यहाँ पे this is known as a class, लिखा भी है क्योंकि यहाँ तो एक तो, ठीक है, और ये हमारे objects हैं of the same class, student class. यहाँ क्या डिपिक्ट करते हुए बता रहे हैं हमें, ये क्या डिपिक्ट कर रहे हैं कि एक पर्टिकुलर क्लास है जिसकी प्रॉपर्टीज होती है और हम दोनों एक्स और एस, यहाँ पे एस और ये दोनों, हम दोनों इस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं और हम इसी कैटेगरी में लाई करते हैं, ठीक है। जैसे मैं लिखता हूँ इंट ए इंट बी, दोनों इंटीजर है, उसी कैटेगरी में लाई करते हैं, राइट। तो ये सब होते हैं, तो इनको हम बोलते हैं objects, कि एस हो गया, एक्स हो गया, या मैं इसके नाम अगर कुछ और दे दूँ, student S one, student S two, ठीक है, यहाँ पे लिख दो, देखो एस वन एरर आ रहा है अपने आप, एस टू, ठीक है, यहाँ पे लिख दो एस वन, यहाँ पे भी एरर आएगा क्योंकि डिक्लेयर नहीं हुआ, ठीक है। अब आप समझ गए होगे, मैं नाम चेंज कर दिया, बस एस वन और एस टू रख दिया। तो ये जो एस वन और एस टू है, these are objects of this student class. I hope आपको थोड़ा थोड़ा यार यहाँ पे समझ आ रहा होगा। थोड़ा सा और अगर objects के बारे में मैं आपको बताऊं, objects की क्रिएशन हमने देख ली है, डन कर दी है। मान लो जो भी हमारा, हम objects की क्रिएशन ऐसे होती है, ठीक है, कि हम अपने क्लास का नाम लिखते हैं, ठीक है, फिर यहाँ पे हम लिख देते हैं उस ऑब्जेक्ट का नेम स्पेस दे के, right, is equal to new, वापस से हम लिखेंगे क्लास का नाम, यही same class name, curly bracket और ऐसे, राइट। तो इससे हमारा ऑब्जेक्ट एक क्रिएट हो जाएगा, यानी कि एक डब्बा क्रिएट हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे लिखूं student S one is equal to new student, ठीक है, तो एक डब्बा क्रिएट हो गया मेमोरी में एस वन नाम का, जिसमें तीन चीज़ें या जो भी हमारा स्टूडेंट क्लास जो हमने ऊपर बना रखी थी, जो उसमें प्रॉपर्टीज़ है, उसके हिसाब से हमारा सारा यहाँ पे काम होता है। ठीक है, I hope आपको समझ आ रहा होगा कि objects भी क्या है। सिमिलरली अगर मैं कहता हूँ ऑल्टो, मैं कहता हूँ वैगन आर, अगर आपको ऐसे समझना है, मैं कहता हूँ स्विफ्ट, तो ये सब एक सेम क्लास में लाई करते हैं जो कि है मारुति कार्स। अगर मैं बोलूँ मारुति कार्स, इस नाम की मैं क्लास बनाऊँ तो ये तीनों इसके objects है। ठीक है, एक चीज़ यहाँ पे जो मैं छोटे से डेफिनेशन अगर मैं बताऊँ, objects, objects are, objects are real life, ये होता है हमारा एंटिटीज, ठीक है, जबकि जो classes होती है वो बस ब्लूप्रिंट होता है। Classes are blueprints, वो एग्जिस्ट नहीं करती, वो एक तरीका होता है बस कैटेगराइज करने का objects को अलग-अलग तरीके के। ठीक है, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और कुछ एक ट्रू फॉल्स क्वेश्चन करते हैं। पहला लिखा है object oriented programmer, programming refers to using objects in programming. Yes, true होता है। फिर लिखा है class is user defined blueprint. Yes, मैंने आपको बताया through which objects are created, true. ठीक है, पहले हमें एक ब्लूप्रिंट बनाना होता है। Objects of same class have different properties, wrong, false. एक ही क्लास के अगर objects है तो उनकी सेम प्रॉपर्टी होगी। अगर मैं स्टूडेंट क्लास कहता हूँ तो सबका नाम होगा, सबका रोल नंबर होगा, सबकी परसेंटेज होगी। ठीक है, objects are instance of class, yes, instance word होता है ये। ठीक है, जैसे क्लास सिर्फ एक ब्लूप्रिंट है और objects उनका इंस्टेंस है। ठीक है, एक्चुअल रियलिटी में जो चीज़ है वो है। अब आगे बढ़ते हैं और हम आ जाते हैं इस चीज़ पे which is array versus class. Array versus class मतलब हम कब एरे यूज़ करेंगे और कब क्लास को यूज़ करेंगे। तो बहुत ही सिंपल है यार, एरे हम तब यूज़ करते हैं जब हमें सिमिलर डेटा टाइप स्टोर करने हो, सिमिलर डेटा टाइप्स को स्टोर करना हो, store and multiple of them. ठीक है, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें हमें सिमिलर डेटा टाइप वाली स्टोर करनी है। जैसे आप कह सकते हो हमें यार इन दस, दस objects का प्राइस स्टोर करना है कहीं, राइट। जबकि अगर मैं बात करूँ यार यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे classes की, तो क्लास इससे काफ़ी डिफरेंट है। क्लास हमें तब यूज़ आता है जब एक ही चीज़ के एक ऐसा ऑब्जेक्ट क्रिएट करना हो, एक ऐसा ऑब्जेक्ट क्रिएट करना हो, क्रिएट करना हो, ठीक है, जिसमें मल्टीपल attributes, हम इनको attributes कहते हैं या फिर आप प्रॉपर्टीज कह सकते हो, मल्टीपल attributes हो। तो ये एक क्या होता है, यूजर डिफाइंड डेटा टाइप कह सकते हो आप इसको, क्या, यूजर डिफाइंड डेटा टाइप। अब ये हमेशा यार एक डेटा टाइप नहीं होता, जैसा कि आप जानते हो हमारी पूरी फाइल का नाम भी क्लास ही होता है, वो भी एक क्लास होती है, लेकिन अभी के लिए आप यही समझो कि ये एक यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप है, क्योंकि अभी हम उसी के ऊपर बात करने वाले कुछ देर तक तो, राइट। तो इट इज़ वेरी क्लियर कि एरे क्यों यूज़ होती है, क्लास क्यों होती है। आगे बढ़ते हैं, अगर आपको याद हो स्कैनर क्लास हम एक चीज़ लिखते थे, आ जाते हैं इधर यार कंप्यूटर में, थोड़ा सा भी अगर आपको याद हो, यहाँ पे मैं लिखता था यार import java dot util dot scanner, right, या फिर हम सीधा लिख देते थे import java dot util dot, अगर मैं लिखता हूँ स्टार तो सब कुछ ही इंपोर्ट हो जाता है, ठीक है। बट अगर मैं लिखता हूँ स्कैनर तो हम स्कैनर क्लास को इंपोर्ट करते थे। फिर हम क्या लिखते थे अपने वॉइड मेन के अंदर, अपने मेन फंक्शन के अंदर, अगर आपको याद हो, ये हम इनपुट लेने के लिए करते थे, भले ही वो किसी भी चीज़ का इनपुट हो। इनपुट के लिए हम ये लिखते थे स्कैनर, फिर हम स्कैनर का नाम लिखते थे S C is equal to new scanner, और यहाँ पे लिखते थे सिस्टम डॉट इन। अब थोड़ी सी मैं आपको सिमिलैरिटीज़ दिखाना चाहता हूँ इस लाइन में, थोड़ा अच्छे से देखते हैं। इस लाइन में लाइन नंबर ट्वेल्व हमारी, और इस लाइन में बहुत सेम से लग रहे होगे आपको। यहाँ पे मैंने क्लास का नाम लिखा है, यहाँ पे भी मैंने क्लास का नाम लिखा है। ये स्टूडेंट क्लास है जो हमने खुद बनाई है, ये स्कैनर क्लास है जो एक इनबिल्ट क्लास होती है। ये हमने एस सी क्या है, स्कैनर का नाम रखा है। इसका नाम हम कुछ भी रख सकते थे, हम इसका नाम एक्स भी रख सकते हैं, राइट, इसका नाम हम एक्स भी रख सकते हैं। फिर ये न्यू स्कैनर और अंदर मैंने लिखा है सिस्टम डॉट इन, ठीक है। अब इसके अंदर भी हम चीज़ें लिखेंगे थोड़ी देर बाद, बस वो भी, लेकिन आपको कुछ कुछ सेम लग रहा होगा ना, तो ये भी यार एक दिखाने का मैं आपको तरीका है कि स्कैनर भी एक क्लास होता है which is use to take input. अगर मैं यहाँ पे अब लिखूँ इंट एक्स, इंट कोई भी number, int z is equal to, अब मैं लिखूँगा एक्स डॉट नेक्स्ट इंट, ठीक है, नेक्स्ट बाइट नहीं, मैं लिखूँगा नेक्स्ट इंट। ऐसे हम इनपुट लेते थे अगर आपको याद हो, इसलिए इसका नाम हम एस सी रख देते थे, ठीक है। यहाँ पे भी हम फिर लिख देंगे एस सी, जो भी इसका नाम लिखेंगे वही हमें यहाँ पे लिखना होगा हमेशा। आप एस सी एन भी नाम लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो यहाँ पे नाम, ठीक है। तो ऐसे सारी चीज़ें होती थी, आपको अगर थोड़ा सा भी याद है, राइट। तो ये भी यार क्लासेस का ही एक छोटा सा एग्जाम्पल था। आगे बढ़ते हैं यार, अब हम देखते हैं कि class in different file, class in different file ये क्या होता है भला। बट उससे पहले हम कुछ ऐसी चीज़ें देखते हैं। आपने नोटिस किया होगा अभी तक ना हम अपनी इस क्लास को जो भी हम बना रहे हैं इसके बाहर बना रहे हैं, किसके मेन फंक्शन के बाहर बना रहे हैं, पर अपनी फाइल के अंदर बना रहे हैं, ठीक है भाई। अब क्या हम और भी ऐसे क्लासेस बना सकते हैं? डेफिनेटली। मान लो मुझे एक और अपना नया डेटा टाइप बनाना है तो मैं लिखूंगा पब्लिक स्टैटिक, ठीक है। ये क्यों लिख रहे हैं स्टैटिक और पब्लिक, इनके बारे में जब हम एक्सेस मॉडिफायर्स बताएंगे और उसी के रिलेटेड चीज़ें तब मैं आपको बताऊंगा स्टैटिक कीवर्ड के बारे में। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्लास एंड अगर मैं लिखूँ मान लो कार, ठीक है, तो इसके अंदर भी हम प्रॉपर्टीज़ दे सकते हैं क्या, कि भाई आप लिख सकते हो यहाँ पे क्या हो रहा है भाई ये, आप लिख सकते हो स्ट्रिंग नेम, कार का भी एक नाम होता है मेरा। फिर आप यहाँ पे लिख दोगे स्ट्रिंग टाइप, मतलब हैचबैक है, सेडान है, एसयूवी है, क्या है, ठीक है। फिर आप लिख सकते हो यहाँ पे कि int price, price of the car, कितने व्हील्स है, मतलब कार्स की तो बहुत सारी प्रॉपर्टीज हो सकती है। तो ये मैंने एक नया डेटा टाइप बना दिया। अब अगर मान लो मेरे को इसी के वो लिखने हैं, objects क्रिएट करने हैं, तो वो कैसे करूँगा, ये देखो आप लिखोगे कार, जो आपने काम नाम दिया है कार, कार का नाम लिख दो, कुछ भी लिख दो, car C one is equal to new car, देखो डन, बन गया एक ऑब्जेक्ट, राइट। ऑल्सो एक और चीज़ यार, हम वैसे इसका नाम ऐसे स्मॉल में भी रख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी स्मॉल कर सकते हैं हम, यहाँ पे भी स्मॉल, ये चीज़ चलेगी हमारी, ठीक है। जो हम अपने डेटा टाइप का नाम देना चाहते हैं, जैसे इंट भी तो स्मॉल में होता है, डबल भी स्मॉल में होता है, लेकिन usually this is a convention कि अगर मैं एक क्लास क्रिएट कर रहा हूँ तो यार इसको ना कैपिटल लेटर में बनाया करो, ठीक है। ये कन्वेंशन है, this is not a necessary thing, ठीक है, this is just a convention, करा करो ऐसा, this is a good habit. अब अगर मैं लिखूँ C one dot name is equal to let say मैं कहता हूँ ऑल्टो, ठीक है, ऑल्टो, एटलो तो नहीं लिखा मैंने, नहीं ऑल्टो लिखा है। फिर अगर मैं लिखूँ सी वन डॉट प्राइस, ठीक है, तो प्राइस अराउंड यार हमारा अब तो महंगा हो गया, वो तीन लाख की तो आती होगी, चार लाख की आती होगी इनफैक्ट, तो four thousand, forty thousand, four lakhs. And अगर मैं लिखूँ सी वन डॉट टाइप तो इट इज़ अ हैचबैक, और ये स्ट्रिंग है तो मैंने इसलिए ऐसे लिखा है, राइट। सिमिलरली यार आप और चीज़ें लिख सकते हो, कार सी टू बना सकते हो, उसका नाम आप रख सकते हो कुछ और, वैगन आर, समझ रहे हो यार। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ आ रही होगी। तो हम अलग अलग डेटा टाइप्स भी बना सकते हैं। एक बार के लिए मैं इसको हटा देता हूँ, ये बस मैंने आपको इसलिए समझाया ताकि आप कंफ्यूज ना हो। अब जो ये मैंने चीज़ बनाई है public static static class student, ये मैंने मेन के बाहर बनाया है। क्या मैं इसको कट करके मेन के अंदर लिख सकता हूँ क्या? बिल्कुल लिख सकता हूँ, बट यहाँ पे एक एरर आ रहा है। एक बार अगर मैं स्टैटिक को हटा दूँ, ठीक है, और इनफैक्ट अगर मैं इस पब्लिक को भी हटा दूँ तो क्या ये चीज़ काम करेगी? अब ध्यान से देखना मैंने क्या किया है, मैंने एक क्लास बना दी स्टूडेंट, थोड़ा सा इसका आपको सिंटैक्स अलग रख रहा होगा, मैंने पब्लिक स्टैटिक हटा दिया, बट क्योंकि ये इस पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन के अंदर है तो इसलिए अब मैंने यहाँ लिख दिया ये। अब एक बार रन करके देखते हैं क्या कोड में एरर आएगा कोई। देखो कुछ एरर नहीं आ रहा। इनफैक्ट अगर मैं प्रिंट करा के दिखाऊं, ठीक है, यहाँ पे लिखूँ साउट और मैं लिख देता हूँ एस वन डॉट नेम, ठीक है, तो एक बार देखते हैं, राघव प्रिंट होना चाहिए, तो हो रहा है क्या? हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। अच्छा देखो प्रिंट हो गया। तो हम ये जो क्लास है पूरी की पूरी हमारी क्लास है, इसको हम मेन फंक्शन के बाहर क्यों बना रहे थे फिर तब से?
मतलब इसके अंदर भी तो बन सकती है क्लास हमेशा। जैसे ये मैंने एक नया डेटा टाइप बना दिया अपने मेन फंक्शन के अंदर, it is not a problem, बिल्कुल बन सकता है। लेकिन इसमें एक छोटी सी आपकी प्रॉब्लम हो जाएगी। क्या? अब मान लीजिए कि आपको एक सेपरेट फंक्शन बनाना है और उसमें आपको वैल्यूज़ को अपडेट कराना है या फिर इस क्लास की चीज़ को आपको एक्सेस कराना है, तो आप वो नहीं कर पाओगे। कहने का मेरा क्या मतलब है, यहाँ देखिए यार, मैं अगर एक फंक्शन बनाऊँ यहाँ पे एक नया कोई भी, ठीक है, मैं लिख दूँ कुछ भी पब्लिक स्टैटिक इंट, और यहाँ पे मैं लिख दूँ इसका नाम फंक्शन, ठीक है। इसमें मैं एक, मैं एक पैरामीटर पास कर दूँ इंट एक्स, ठीक है, और मैं यहाँ पे सीधा लिख दूँ अगर कि भाई यहाँ पे सीधा लिख दूँ इंट रिटर्न हो रहा है ना, तो हाँ, तो रिटर्न एक्स या वॉइड लिख देता हूँ, डेटा टाइप को वॉइड बना देता हूँ, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ साउट एक्स, ठीक है। अब एक बात देखिए, ये सारी चीज़ें भूल जाओ, मैंने बस एक फंक्शन बनाया फन। अगर मैं अपने मेन फंक्शन के अंदर जाके सारी चीज़ें प्रिंटिंग हटा देता हूँ और एक बार इसको भी यार वो कर देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो, कमेंट आउट कर दिया सब मैंने। मैं अपने मेन फंक्शन के अंदर जाके अगर एक वेरिएबल लिखूं int x is equal to six, फिर अगर मैं एक काम करूं यहाँ पे बस कॉल लगाऊं फंक्शन और यहाँ पे अपनी x की वैल्यू दे दूं या x प्लस फाइव दे दूं, ठीक है, तो आपके हिसाब से आंसर क्या आएगा, फंक्शन को कॉल लगेगी और सिक्स प्लस फाइव इलेवन जाएगा, यहाँ पे इलेवन गया तो इलेवन प्रिंट हो गया। तो देखते हैं क्या काम हो रहा है। बिल्कुल यार देखो काम हो रहा है, इलेवन प्रिंट हो रहा है। इनफैक्ट अगर मैं लिखूं इसकी जगह मैं लिखूं string name is equal to Raghav, right, और मैं यहाँ पे अपना नेम पास कर दूं एक, तो यहाँ पे मैं स्ट्रिंग डेटा टाइप दे दूं, राइट, और मैं स्ट्रिंग को प्रिंट करा दूं, तो आपके हिसाब से सही आंसर आएगा। बिल्कुल ये देखो राघव प्रिंट हो गया, राइट। इसका मतलब हम किसी फंक्शन के अंदर स्ट्रिंग पास करा पा रहे हैं, इंट पास करा पा रहे हैं, ये सारी चीज़ें हो रही है। लेकिन अगर मैं चाहूँ इस चीज़ को, ये जो मैंने कमेंट आउट कर रखी है चीज़, इसको एक बारी के लिए मैं हटाऊँ, ठीक है, ये कमेंट नहीं करना था भाई, हाँ। अब इसको देखिए, ओहो इशू हो गया कुछ, एक सेकेंड, हम्म हाँ ये देखो। अब अगर मैं चाहूँ कि मैंने एक क्लास बनाई है स्टूडेंट नाम की जिसमें ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है, मैंने एक स्टूडेंट एस वन भी एक नया ऑब्जेक्ट बना दिया, बहुत बढ़िया, मैंने स्टूडेंट एस टू बना दिया, बहुत बढ़िया। मैं चाहता हूँ मैं इसकी स्टूडेंट का तीनों चीज़ें या कोई भी चीज़ प्रिंट करूँ, लेकिन डायरेक्टली साउट लिख के प्रिंट नहीं करूँ, यहाँ पे एस आउट नहीं लिखूँ मैं, यहाँ पे मैं प्रिंट करूँ फंक्शन के थ्रू, मतलब मैं एक फंक्शन कॉल लगाऊँ, यही जो मैंने फंक्शन बना रखा है वॉइड फंक, और ये एक रिसीव करे एक स्टूडेंट डेटा टाइप को, तो एक स्टूडेंट देखो एक स्टूडेंट डेटा टाइप को रिसीव करे, ये रहा। राइट अवे आप देख सकते हो एरर आ रहा है। पहली बात तो ये एक स्टूडेंट को रिसीव करे स्टूडेंट एक्स और उसके नाम प्रिंट करे, जैसे एक्स डॉट नेम, मैं ये चाहता हूँ ऐसा काम हो, नेम, ठीक है। और मैं क्या करूँ, यहाँ पे बस एक कॉल लगा दूँ अपना एक स्टूडेंट, मैंने एक ही स्टूडेंट बनाया, मान लो एक ऑब्जेक्ट है ये रहा, मैंने पूरे ऑब्जेक्ट बना दिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे लिख रहा हूँ फंक्शन और इसके अंदर पास कर रहा हूँ मैं अपने स्टूडेंट को, यानी कि एस वन को मैंने ये पास कर दिया। तो अपने पूरे स्टूडेंट की सारी डिटेल्स पास हो जाएगी फिर, जैसे आर एस को भी हम पास कर देते थे, राइट। यहाँ पे पास कर दिया, यहाँ पे आ गया यार मेरा, राइट। लेकिन एरर आ रहा है देखो अभी से ही, रेड रेड आगे दिख गया हो तो आपको। ये एरर क्यों नहीं है यार, समझ नहीं आ रहा, कैन नॉट फाइंड सिंबल, थोड़ा परेशानी टाइप से चीज़ हो रही है, ये क्यों हो रहा है ऐसा? मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्यों हो रहा है। क्योंकि ये जो हमने यूज़र, ये जो डेटा टाइप बनाया है यूज़र डिफाइंड क्लास, इसकी जो लिमिट है, इसका जो स्कोप है, इसकी जो औकात है आप कह सकते हो, वो इस मेन फंक्शन के अंदर ही है, यहीं तक है सीमित। मेन फंक्शन के बाहर, जैसे ये जो फंक्शन है फन, भाई इसको पता ही नहीं है कि ये स्टूडेंट कोई डेटा टाइप है भी या नहीं। इसे पता है कि इंट क्या होता है, स्ट्रिंग क्या होता है, एरे क्या होता है, इसे नहीं पता कि जो हमने अभी अभी मस्ती में एक डेटा टाइप बना दिया, इसको नहीं पता इसके बारे में। लेकिन अगर मैं इसकी जगह अगर मैं इसको हटा के बाहर बनाऊं मेन से, ये देखो अगर मैं यहीं की यहीं बनाऊं, जैसे यहाँ पे दो मेन फंक्शन बना रखे हैं, फंक्शन और एक मेन फंक्शन, यहीं अगर मैं अपनी क्लास बनाऊं, ठीक है, ये देखियो यहीं पे अगर मैं यहाँ पे अपनी क्लास बनाऊं और इसमें हम ये भी दे देते हैं ऑफ कोर्स यार अपना पब्लिक स्टैटिक करके, सबके मीनिंग समझाऊंगा। तो आप एक चीज़ देखना, अब जब भी मैं चीज़ें करूँगा तो कोई भी दिक्कत हमारी नहीं आने वाली है। इनफैक्ट एक चीज़ हमारी रह गई यार, ये इसको हटा देते हैं, राइट। और अब आप देखना कि क्या चीज़ होगी हमारी। हम्म, अब गौर से देखो, यहाँ पे मैंने क्लास को बाहर बना दिया है, काफ़ी सारे स्पेसेस आ रहे हैं। ये मैंने फंक्शन बना दिया है जिसमें अगर मैं किसी स्टूडेंट को पास करता हूँ, अब रेड नहीं आ रहा, अब एरर नहीं आ रहा, सेम काम किया है, कुछ नहीं, स्टूडेंट बनाया, फंक्शन में पास किया, अब रन करेगा और आंसर आएगा भी। ये देखो आंसर आ भी रहा है, राइट। तो इसलिए यार हम जब भी यूजुअली बनाते हैं अपनी कोई भी यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप यानी कि क्लास, उसको हम मेन फंक्शन के बाहर बनाना प्रेफर करते हैं, क्योंकि हो सकता है हम किसी फंक्शन में उसको पास करा रहे हो या किसी फंक्शन के थ्रू उसकी वैल्यू चेंज कर रहे हो या ऐसी ऐसी चीज़ें अगर हम कुछ कर रहे हो। अच्छा हाँ, एक और चीज़ यहाँ से एक नई स्लाइड बनाना मैं भूल गया थोड़ा, उसको देखते हैं। अब हम बात करते हैं कि पासिंग, ये हमने ट्राई नहीं किया, क्योंकि ये हमने यार ट्राई नहीं किया कि पासिंग क्लास, ठीक है, टू फंक्शंस, यानी कि खुद का यूज़र डेटा टाइप में अगर मैं फंक्शन में पास कराऊं, तो हमने एक बात देख ली कि सबसे पहली चीज़ तो यार we have to declare, we have to declare the class Outside the main, outside main, ठीक है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे ये देखो, क्या अगर मैं अपना कोई भी ऑब्जेक्ट पास करा दूं फंक्शन में, क्या उस फंक्शन से उसकी attributes को मैं चेंज करा सकता हूँ? चलिए देखते हैं, बहुत ही मस्त चीज़ आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इधर देखो, मैंने बनाया स्टूडेंट, उसका नाम सेट किया, उसका रोल नंबर सेट किया, उसकी परसेंट सेट की। अब एक चीज़ देखो, अगर मैं वापस से लिखूँ एस वन डॉट नेम और मैं नेम चेंज करके अगर मैं लिख दूँ यार यहाँ पे राहुल लेट्स से, ठीक है, और अगर अब मैं प्रिंट कराऊँ system dot out S one dot name, ये देखो तो क्या होगा। और अगर मैं वापस से इसको प्रिंट कराऊँ, ठीक है, यहाँ पे देखो कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी, एक बार यहाँ प्रिंट करा देते हैं पहले अपना नाम, फिर वापस प्रिंट कराते हैं, तो आपके हिसाब से आंसर क्या आएगा? दोनों बार चेंज होगा, यस। तो देखो पहले बार ये प्रिंट हुआ, दूसरी बार ये प्रिंट हुआ। तो यहाँ पे हुआ क्या, जब मैंने पहले प्रिंट कराया तो नेम के डब्बे में राघव स्टोर था, लेकिन इसको हम कहते हैं अपडेशन। जैसे हम अपने इंट को अपडेट करते हैं, बहुत ही नॉर्मल सी बातें बता रहा हूँ मैं यहाँ पे, ये मैंने अपडेट किया है यहाँ पे, राइट। अब अगर मैं चाहूँ कि मैं फंक्शन में जाके इस चीज़ को अपडेट करूँ, तो क्या वो अपडेट एक्चुअली में होगा? क्या पास बाय वैल्यू होगा या पास बाय रेफरेंस होगा? जैसे अगर मैं कभी भी इंट डेटा टाइप की बातें करूँ, ये तो हमने देख लिया, ये तो बहुत ऑब्वियस था, राइट। अगर मैं कभी भी यहाँ पे लिखूँ int x is equal to five, फिर अगर मैं एक फंक्शन बना दूँ यहाँ पे, यहाँ लिखते हैं यार एक फंक्शन बनाते हैं पब्लिक स्टैटिक, और यहाँ पे लिख देते हैं वॉइड चेंज, जो कि एक इंटीजर को रिसीव करेगा और उसकी वैल्यू को हम यहाँ से क्या कहते हैं चेंज करके देख सकते हैं, ठीक है, करके देखेंगे होगा या नहीं। अगर मैं लिखूँ x is equal to seven, बस ये चेंज, और फिर मैं लिख दूँ रिटर्न, राइट। यहाँ देखो मैंने x की वैल्यू फाइव दी है। पहले मैं इसको प्रिंट कराता हूँ सी आउट एक्स, फिर मैं क्या करता हूँ यहाँ पे अपना फंक्शन चेंज लगा देता हूँ, चेंज ऑफ एक्स, और अगर मैं वापस प्रिंट करता हूँ साउट एक्स, तो आपके हिसाब से दोनों बार आंसर क्या आएगा? मेरे हिसाब से फाइव आएगा। ये हम सब जानते हैं, फंक्शन में हमने देखा था, ये देखो, क्योंकि हुआ क्या है, जैसे ही मैंने इंटीजर को पास किया है चेंज एक्स में, तो ये एक नया इंटीजर यहाँ फॉर्म हुआ है, एक नया डब्बा है, वो उस वैल्यू को चेंज नहीं कर रहा। This is pass by value not reference. But अगर मैं एरे के साथ सेम काम करूँ तो उसमें अगर मैं फंक्शन में चेंज करूँगा तो यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा, एक्चुअल में चेंज आता है। तो अब देखते हैं कि क्या classes में चेंज आएगा या नहीं आएगा, ये थोड़ी इंटरेस्टिंग बात होगी, ठीक है। तो आप सबसे पहले तो यार गेस करो कि क्या classes में चेंज आएगा या नहीं आएगा। जैसे मैंने यहाँ स्टूडेंट एस वन बनाया, मैंने एक स्टूडेंट क्लास बना रखी है तब से, ठीक है। मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया एस वन, मैंने उसका नाम, रोल नंबर, परसेंट तीनों दे दिया। एक बार मैं उसका नाम प्रिंट कर रहा हूँ यहाँ पे सबसे पहले, फिर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक फंक्शन चेंज में अपना स्टूडेंट एस वन भेज रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम स्टूडेंट रिसीव करा देते हैं, स्टूडेंट, स्टूडेंट एस या कुछ भी हम रिसीव करा देते हैं। और अब एक काम करते हैं, हम हम नाम चेंज कर देते हैं, S dot name is equal to हम कर देते हैं रोहन लेट से। फिर हम फंक्शन, इसकी ज़रूरत नहीं थी इस लाइन की वैसे तो, ठीक है, मैंने चेंज कर दिया यार अपना नाम चेंज फंक्शन लगा के। अब एक काम करते हैं, यहाँ पे हम वापस से प्रिंट करते हैं एस वन डॉट नेम। आपके हिसाब से आंसर क्या आएगा? अगर पास बाय वैल्यू हुआ तो राघव ही आंसर आएगा, पास बाय रेफरेंस हुआ तो रोहन आंसर आ जाएगा। तो आप यहाँ कमाल देखना, रोहन आएगा, आ गया यार रोहन, राइट। तो यहाँ से हमें क्या पता लग रहा है यार कि इधर आइए, classes are passed by reference. जो आप खुद से क्लास बनाते हो यूज़र डिफाइंड, जो आप यूज़र डिफाइंड classes बना रहे हो यहाँ पे, यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप्स, ठीक है, तो अगर आप उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को, इस क्लास के ऑब्जेक्ट को पास कराते हो तो वो चेंज करके देगा, ठीक है। This is very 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 important. आगे बढ़ते हैं यार थोड़ा सा हम और इधर आ जाते हैं, क्लास इन डिफरेंट फाइल क्या होता है। अब यार जो हम तब से कर रहे हैं, हम बेसिकली फाइल्स क्रिएट करते हैं। जैसे इधर आ जाओ, हम अगर मैं मैंने आपको स्ट्रिंग्स जब पढ़ाया था तो आप देख सकते हो मैंने बहुत सारी फाइल बनाई थी। स्ट्रिंग बिल्डर जब पढ़ाया था, string equals, interning, palindrome, performance, print substrings, reverse word, string compression, बहुत सारे क्वेश्चन, टॉगल स्ट्रिंग और कॉन्सेप्ट जब मैं पढ़ा रहा था तो मैं अलग अलग फाइल बनाता हूँ, मैं अलग अलग फाइल बनाता हूँ, सबके नाम होते हैं। जैसे इस फाइल का नाम है student class dot Java, right, ये सब नाम है, ये फाइल्स है। तो हम क्या कोई दूसरी फाइल बना सकते हैं? हम क्या कोई दूसरी फाइल बना सकते हैं सेम पैकेज में जिसमें सिर्फ यही क्लास हो, क्लास स्टूडेंट? कहने का क्या मतलब है, यहाँ देखना थोड़ा सा। अभी मैं जाता हूँ यार यहाँ पे oops in Java में, एक यहाँ पे नया मैं क्लास बनाता हूँ, Java क्लास है, इसका नाम रख देता हूँ सिर्फ स्टूडेंट। ध्यान से देखना, मैं इसका नाम रखता हूँ स्टूडेंट डॉट Java, राइट। अब एक बार इधर आ जाता हूँ स्टूडेंट क्लास में, यहाँ से मैं इसको हटा देता हूँ परमानेंटली, हटा दिया, हटा दिया, ध्यान रखना क्या किया मैंने, यहाँ से हटा दी इस क्लास को। अब मैंने लिटरली किया क्या है, इधर देखना एक बार, मैं इधर वापस आ जाता हूँ यार, कमांड एक्स कर देते हैं, ठीक है। अब इधर आ जाते हैं एंड यहाँ पे हम इस चीज़ को करते हैं, ये देखो स्टैटिक हटा के।
अब यार ये जो हमने अलग से क्लास बनाई है एक अलग फाइल में, इसका फायदा पता है क्या होता है? अब मान लीजिए कि हम मेरे को इसी oops के फोल्डर में, क्योंकि आपको काफी चीजें सिखानी है oops के अंदर, काफी सारी classes बना दूं मैं यहाँ पे कुछ अलग अलग टॉपिक सिखाने के लिए oops के, सब में मैं चाहता हूं कि क्लास को यूज कर पाऊं अपनी स्टूडेंट क्लास को।
ठीक है, या फिर आपको मान लो आपका एक प्रोजेक्ट है और आपको जैसे दस काफी सारी फाइल्स बना रखी है यहाँ पे और सब में एक पर्टिकुलर डेटा टाइप जो आपने खुद से बना रखा है वो हर जगह यूज करना है, तो ऑफकोर्स आप बार बार हर फाइल में इसको कॉपी पेस्ट करके यहाँ तो नहीं लिखोगे, ठीक है, वो सही भी नहीं लगेगा इतना, सही तो लगेगा बट फिर भी जगह घेर रहा है फालतू की। तो इससे बेटर यही है कि आप इसको एक अलग फाइल में बना दो एंड बिल्कुल सही काम करता है, कोई एरर नहीं आ रहा, कोई एक्सेप्शंस नहीं आ रही, कोई प्रॉब्लम्स नहीं हो रही। जो होगी अभी हम डिस्कस करेंगे अगर ऐसा कुछ है तो, बट डेफिनेटली अब आप ऐसे भी कर सकते हो। और अब हम इसको ऐसे ही रखेंगे कि अलग से हमने स्टूडेंट क्लास यहाँ पे बना दी। बहुत बढ़िया, सारी चीजें बिल्कुल सही है। अच्छा, एक चीज यहाँ पे क्लासेस इन डिफरेंट फाइल तो हमने कर लिया कि बट देखो, बट एक चीज अगर आपको याद हो, बट सेम पैकेज में है, बट सेम पैकेज में बनाई है, ठीक है। अगर मान लो करके देखते हैं अभी डिफरेंट पैकेज में बनाई तो अगर डिफरेंट पैकेज में क्लास बनाई, क्लास बनाई तो, तो क्या होगा? या फिर अगर मैं ये बोलूं कि जैसे ये जो स्टूडेंट की क्लास है मेरी, ये मैंने oops in Java फोल्डर के अंदर बना रखी है। अगर मैं इस स्टूडेंट क्लास को यूज करना चाहूं अपने स्ट्रिंग्स के अंदर, जैसे मैं स्ट्रिंग्स में जाऊं और मैं स्ट्रिंग्स के अंदर एक नई फाइल बना लेता हूं यार, न्यू Java क्लास, हम कुछ भी नाम रख देते हैं, इस फाइल का हम नाम रख देते हैं टेस्टिंग डॉट Java, ठीक है। ये स्ट्रिंग्स पैकेज है। यहाँ पे अगर मैं लिखूं पी एस वी एम, यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूं ऐसे कि अगर मैं लिखना चाहूं स्टूडेंट, ये देखो ओ, जैसे ही मैंने एक चीज लिखी आप देखो हो तो गया, लेकिन अपने आप एक चीज आ गई बवाल सी, ये लाइन आ गई है। देखो वापस हटाता हूं एक बार। अगर मैं खुद से ट्राई करूं यहाँ पे, सिर्फ ये था अगर आपको याद हो, मैंने पैकेज बनाया। अब अगर मैं यहाँ पे खुद से ट्राई करूं और लिखूं स्टूडेंट, ठीक है, ये देखो स्टूडेंट, मैं एंटर दबाया, अपने आप एक स्टेटमेंट आ गई। एक बार स्टेटमेंट को हटाते हैं, मैं यहाँ पे लिखूं स्टूडेंट एस या स्टूडेंट क्यू या student S one is equal to new student, right. तो आप नोटिस करोगे वापस से लाइन आ गई अपने आप मैजिक से। क्यों? इसको हटाओ ना, इसकी अगर मैं इसको कमेंट आउट कर दूं तो यहाँ एरर आ रहा है, मतलब हम एक नया ऑब्जेक्ट किसी दूसरे पैकेज में नहीं बना सकते। जो स्टूडेंट क्लास नाम की फाइल है हमारी और जो स्टूडेंट की नाम की फाइल है जिसको हमने क्लास ही बना दिया, राइट। तो ये सेम पैकेजेस में तो यार कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ ऊपर हमें कुछ लिखने की जरूरत नहीं पड़ रही, बस पैकेज है और ये स्कैनर वाली चीज है, ये तो इसलिए क्योंकि हमने स्कैनर को यूज किया था, लेकिन इसको भी हटा देते हैं। ये काम कर रहा है, लेकिन जैसे ही हम एक दूसरे फोल्डर में मूव कर जाते हैं पैकेज में, स्ट्रिंग फोल्डर में, तो ये काम नहीं करेगी फाइल, ठीक है। इसके लिए हमें ये इंपोर्ट स्टेटमेंट लगानी पड़ेगी। अब ये इंपोर्ट स्टेटमेंट ने क्या किया, इसने बोला अरे यार oops in Java के फोल्डर में जाओ और स्टूडेंट क्लास को, स्टूडेंट डॉट Java को उठा के ले आओ। तो जैसे ही हमने यहाँ उठा के लिया है तो आपको एरर नहीं आ रहा, ठीक है। तो ये चीज आपको यार जरूर ध्यान रखनी है कि आप सेम पैकेज में ही वो क्लास बनाओ, डिफरेंट पैकेज में एक्सेस करने के लिए आपको इंपोर्ट स्टेटमेंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम आ जाते हैं यार इस चीज में जो कि है हमारे एक्सेस मॉडिफायर्स। लेकिन एक्सेस मॉडिफायर से पहले कुछ दो चार चीजों के बारे में बात करते हैं जो हमने अभी तक यार डिस्कस यहाँ पे नहीं की है, जो कि है हमारी यार डिफॉल्ट वैल्यूज, जिसको मैं कह सकता हूँ। ठीक है, आ जाते हैं यहाँ पे लिख देते हैं कि सम डिफॉल्ट वैल्यूज। इससे मैं कहना क्या चाहता हूँ अभी आपको समझाऊंगा। तो मान लीजिए यार आपने यहाँ पे बनाया है पब्लिक स्टैटिक या कुछ भी, आपने अपनी यहाँ पे क्लास बना रखी है पब्लिक क्लास दूसरी फाइल में और स्टूडेंट। ठीक है, यहाँ पे आपने उसके attributes दिए कि इंट रोल नंबर, ठीक है, आपने एट्रीब्यूट लिया स्ट्रिंग नेम, फिर आपने एट्रीब्यूट दिया था क्या था तीसरा, डबल परसेंटेज, जिसको आपने परसेंट नाम से किया था स्टोर। ठीक है, फिर हमने क्लास बंद कर दी थी। अब अगर मैं एक नया ऑब्जेक्ट क्रिएट करूं, कंप्यूटर पे ही आ जाते हैं ना सीधा, यार इधर आ जाते हैं, देखिए इस टेस्टिंग को हटा देते हैं आप, ये मैंने बना दिया अपनी वही क्लास। ठीक है, अब अगर मैं इधर आऊं और मैं एक अपना ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करूं, मैंने ये सारे ऑब्जेक्ट डिक्लेयर कर दिए, मान लीजिए कि मैंने ना ये नहीं दिया होता, ठीक है, मैंने अपना नाम नहीं दिया, राइट, ये चेंज फंक्शन भी एक बार के लिए अब इसको वो कर देते हैं, इसका कोई काम है नहीं तो ठीक है, इनको भी हटा देते हैं। मैंने बनाया बस सीधा अपना स्टूडेंट ऑब्जेक्ट, और मैं अगर सीधा यार ऐसे ही प्रिंट कर दूं एस वन डॉट नेम, तो क्या होगा, एरर आएगा? नहीं, एरर तो नहीं आ रहा कोई, लेकिन मैंने नाम तो दिया ही नहीं है अभी तक अपना राघव। तो चलो देखते हैं प्रिंट होके क्या आंसर आएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है। आंसर आ गया नल। अच्छा, अगर मैं S one dot roll number print करूं तो क्या आंसर आएगा? आंसर आ जाएगा जीरो, जीरो आ गया। अगर मैं एस वन डॉट यहाँ पे परसेंट प्रिंट करूं तो क्या आंसर आ जाएगा? आंसर आएगा जीरो पॉइंट जीरो। ठीक है, तो यार इन चीजों को हम डिफॉल्ट वैल्यूज कहते हैं। मतलब अगर हमने इनिशियलाइज ना किया हो, हमने इधर आ जाओ, सिर्फ हमने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया, मान लो क्रिएट हो गया ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो उस ऑब्जेक्ट की ऑटोमेटिकली जब यहाँ पे मैंने बोला था मैं एक डब्बा बनाता हूं एस वन, जिसके अंदर उसका नाम होगा, उसका यार रोल नंबर होगा, और क्या क्या चीजें होगी यार, उसका परसेंटेज होगी, परसेंट। ठीक है, इनिशियली जब ये खाली पड़ा रहता है, जब मैंने इनिशियलाइज नहीं की तीनों चीजें एस वन डॉट नेम, तो बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग की, क्योंकि डिफॉल्ट वैल्यू नल होती है स्ट्रिंग के केस में, ये इंटीजर है रोल नंबर, देखो रोल नंबर इंटीजर है तो जीरो होगा, डबल एक डबल है यानी कि फ्लोट है मतलब डेसिमल है, तो जीरो पॉइंट जीरो उसकी डिफॉल्ट वैल्यू होगी। तो यार यही तीनों हमारी प्रिंट होके यहाँ पे आ रही है। I hope आप यार ये चीजें समझ पा रहे होंगे। ठीक है,
तो अब देखते हैं यार एक्सेस मॉडिफायर्स के बारे में कि एक्सेस मॉडिफायर्स क्या होते हैं। अब नाम से क्लियर है, एक्सेस का मतलब एक्सेस देना किसी को, एक्सेस ग्रांटेड, परमिशन एक तरीके की। यहाँ पे तीन कीवर्ड्स लिखे हैं मैंने, पब्लिक, प्राइवेट, डिफ़ॉल्ट, ये है तीनों कीवर्ड्स, ठीक है। Java में और भी कीवर्ड्स होते हैं, राइट, जैसे कि न्यू हमने देखा था स्ट्रिंग में, थोड़ा इसके बारे में, ठीक है। अब इनके बारे में बात करते हैं, इधर आते हैं थोड़ा सा। पब्लिक यार आप ऑलरेडी यहाँ देख चुके हो। अगर मैं देखूँ हर जब जब भी आप फाइल बनाते हो कोई भी, तो पब्लिक क्लास फाइल नेम नाम से आपकी फाइल बनती है। और जब मेन फंक्शन लिखते हो तो भी पब्लिक स्टैटिक मेन लिखते हो, और अगर कोई फंक्शन लिखते हो तो भी पब्लिक स्टैटिक वॉइड या फिर जो भी आप फंक्शन बना रहे हो वो सब लिखते हो, राइट। यहाँ पे मैंने तीन चीज़ें लिखी है, ऑल पैकेजेस, प्राइवेट में same class, default same package. सबसे पहले हम बात करते हैं प्राइवेट के बारे में। अब प्राइवेट नाम से क्लियर है कि चीज़ों को प्राइवेट रखना मतलब रिस्ट्रिक्टेड रखना, ठीक है। इसमें प्राइवेट का मतलब होता है अगर मैं किसी attributes को, attributes या किसी भी चीज़ को जो क्लास के अंदर है उसमें अगर प्राइवेट लगा दूं कीवर्ड, ठीक है, तो वो कहीं और उस चीज़ को एक्सेस हम नहीं कर सकते। समझाने की कोशिश करता हूँ कोड के थ्रू। इधर देखिए, यहाँ पे हमने स्टूडेंट की क्लास इधर बनाई थी अलग से एक फाइल के अंदर। हम इसको यार सेम क्लास के अंदर भी अगेन बना सकते थे, यहाँ पे फिर भी हम बना रहे हैं। तो ये जो हमने स्टूडेंट की क्लास बना रखी है, अगर मैं स्ट्रिंग नेम के आगे या बेसिकली अगर मैं बोलूँ मैं इंट रोल नंबर के आगे, ठीक है, यहाँ पे लिख दूँ प्राइवेट, तो देखो ये कीवर्ड लिख दिया अब मैंने। अब एक बार स्टूडेंट क्लास में आते हैं, हम एक वापस से सारी की सारी चीज़ें करते हैं यहाँ पे, ठीक है। हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं वापस से अपना, जो कि होगा हमारा स्टूडेंट, ठीक है, एस वन नाम का कोई भी object is equal to new student, ठीक है। इसके अंदर हम चीज़ें सेट करके रख देते हैं कि एस वन का जो नाम है, मान लो उस नेम को मैं अपना नाम दे देता हूँ एक बारी के लिए। अब देखो अगर मैं लिखूँ एस वन डॉट परसेंट, तो मैं परसेंटेज भी सेट कर सकता हूँ नाइन्टी टू पॉइंट वन, ठीक है। अब देखना अगर मैं लिखूँ S one dot roll number, देखो रोल नंबर ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, पहली बात तो क्यों नहीं आ रहा है, ठीक है। रोल नंबर था तो यही तो था, ये देखो रोल नंबर ही तो था, ये देखो आर नंबर, तो ये हो क्यों नहीं पा रहा है जब मेरा प्राइवेट यहाँ पे नहीं था। अब देखो एक बार अगर मैं यहाँ पे अब आर लिखता हूँ तो अपने आप रोल नंबर का ऑप्शन आता भी है, मैं लिख भी सकता हूँ और मैं सेट भी कर सकता हूँ। जैसे मान लो मेरा रोल नंबर है सेवेंटी सिक्स, ठीक है, सेट हो गया। लेकिन जैसे ही मैं इसके आगे प्राइवेट लिख दूँ तो यहाँ पे देखो एरर आ गया और ये सेट ही नहीं हो पा रहा है, रेड कलर हो रहा है, राइट। यहाँ पर रन करोगे देखो एरर आ जाएगा एक, यहाँ देखो एरर आ गया, ठीक है। तो ये एरर यार क्यों आ रहे हैं हमारे, ये देखो roll number has private access in oops in Java. इसका मीनिंग होता है कि ये जो हमारी क्लास है, ये क्लास है ना जो हमने बनाई है user defined data type, private जैसे ही मैंने किसी चीज़ के आगे लिख दिया, जैसे इस रोल नंबर attributes के आगे प्राइवेट लिख दिया, तो ये इस क्लास के बाहर यानी कि इस करली ब्रैकेट और इस करली ब्रैकेट के बाहर कहीं पे भी हम इसको एक्सेस नहीं कर सकते। It is useless, class के बाहर इट इज़ यूजलेस, अभी के लिए ये समझो।
अब आप बोलोगे यार ये तो हमने अलग से फाइल बना रखी है। अच्छा अगर ये नहीं भी होती, एक बारी के लिए अगर ये नहीं भी होती, यहाँ पे मैं इसको लगा देता हूँ ये, ठीक है, और हम इसको एक बार कॉपी भी कर लेते हैं पहले तो यार, पहले इसको मैं कर लेता हूँ यार कॉपी और फिर एक बार इसको कमेंट आउट कर देते हैं। इधर आओ, ये देखो, अगर मैं यहीं की यहीं अपनी क्लास बनाऊँ, अगर मैं यहीं की यहीं अपनी क्लास बनाऊँ इसके अंदर, मतलब हमारी फाइल के अंदर, पब्लिक क्लास स्टूडेंट क्लास के अंदर, इनके साथ, मेन के साथ, इस फंक्शन के साथ, तो इधर देखना मैंने क्लास बनाई, कोई भी यार यहाँ पे एज सच हमारा एरर नहीं आया, लेकिन यस एरर आ रहा है क्योंकि स्टैटिक नहीं किया हमने इसको, तो क्योंकि बाकी चीज़ें भी हमारी स्टैटिक है यहाँ पे, अभी स्टैटिक के बारे में बात करेंगे हम, जैसे यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, तो हम यहाँ पे भी लिखेंगे इसको, राइट। अब इधर देखिए यार, इधर मैंने सारा काम कर दिया तो फिर भी क्या एरर आएगा, देखते हैं, चलो वापस रन करते हैं। अब हाँ हमारा यहाँ पे यार कोई भी एरर नहीं आ रहा है, आप नोटिस करो, जबकि मेरा जो ये है रोल नंबर तो प्राइवेट ही है, इनफैक्ट एरर आना चाहिए। चलिए एक बार देखते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है, एक बार हम प्रिंट करा के देखते हैं। काट देना है सारी चीज़ें, बस यहाँ तक जब मैंने बोला था ना, आ, समझ जाएगा क्यूसी वाला जो भी है, भयंकर क्यूसी होगी इस वीडियो की, ठीक है। तो प्राइवेट इन रोल नंबर तक, और ये चीज़ हमारी रन नहीं करेगी, एरर दे रहा था, ठीक है, ऑफ कोर्स कोई डाउट ही नहीं है इसमें। तो तो आपको समझ आ गया होगा कि यार प्राइवेट का क्या मीनिंग होता है। प्राइवेट का सिंपल मीनिंग होता है कि अगर मैं यहीं की यहीं कुछ इसका यूज़ लूँ, ठीक है, तो काम हो जाएगा, लेकिन क्लास के बाहर चाहे मैं अगर मान लो यहाँ पे बना रहा हूँ तो बाकी दोनों चीज़ें देखो चल रही है, बिल्कुल इनमें एरर्स नहीं आ रहे, लेकिन रोल नंबर में एरर आ जाएगा क्योंकि वो एक प्राइवेट attributes बन चुका है। अब बात करते हैं यार यहाँ पे डिफ़ॉल्ट की, प्राइवेट का थोड़ा हम वो भी देखेंगे कैसे हटाते हैं इस चीज़ को। अब प्राइवेट हमारी काम कब आती है यार, क्या होता है कि कभी-कभी कोई आप प्रोजेक्ट बना रहे हो इंडस्ट्री के अंदर या कोई भी ऐसी चीज़, आप चाहते हो एक पर्टिकुलर चीज़, एक पर्टिकुलर attributes कोई और आपका प्रोजेक्ट में यूज़ करके चेंज ना कर पाए, ठीक है, बाकी सारी चीज़ें मॉडिफाई हो सके, लेकिन कोई ऐसी यार मान लो कोई की है, कोई एक पर्टिकुलर चीज़ है जो आप चाहते हो हमेशा हमारा ना सॉर्टेड रहे, वो सॉर्टेड नहीं मतलब हमेशा फिक्स्ड रहे, ज़्यादा लोग उसको एक्सेस ना कर सके, ठीक है, मतलब किसी और इंसान को हमने दूसरी classes की एक्सेस दे दी है सेम प्रोजेक्ट के अंदर, लेकिन उस क्लास की एक्सेस नहीं दी क्योंकि आप चाहते नहीं हो कोई भी चेंज करे आपके अलावा, ठीक है, तो इसलिए हमारा प्राइवेट काम आता है। अब एक बार बात करते हैं डिफ़ॉल्ट। अब डिफ़ॉल्ट क्या होता है यार, अगर हम कुछ नहीं लिखते तो वो डिफ़ॉल्ट ही कंसिडर होता है। जैसे कि यहाँ देखो आप, जब मैंने यहाँ पे अपने क्लास में जाता हूँ, इसके आगे कुछ नहीं लिखा, यहाँ पे भी अगर मैं प्राइवेट को हटा दूँ, ठीक है, सिर्फ रोल नंबर है, तो ये जो रोल नंबर है, परसेंटेज है, नेम है, बाय डिफ़ॉल्ट ये डिफ़ॉल्ट में लाई करते हैं। अब डिफ़ॉल्ट से क्या होता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो सेम पैकेज के अंदर एक्सेस कर सकते हैं, Same package. Package is basically क्या, जो हम सब फोल्डर यूज़ करते हैं। इधर देखिए, इधर आओ, ये देखो, जैसे ये जो स्ट्रिंग्स है, यहाँ पे ये oops in Java है, ठीक है। यहाँ पे यार मेरा देखो क्या डेटा है, यहाँ स्ट्रिंग्स देखो, स्ट्रिंग्स की कितनी सारी मैंने फाइल्स बनाई थी जब स्ट्रिंग्स पढ़ाया था अभी। तो स्ट्रिंग एक पैकेज है, oops in Java एक पैकेज है, यहाँ ऊपर लिखा भी है पैकेज oops in Java. तो यहाँ आप देख सकते हो oops in Java के अंदर मैंने दो फाइल्स बनाई है, एक तो स्टूडेंट जो कि ये है मेरी क्लास मैंने जिसमें बनाया है, और एक है मेरा स्टूडेंट क्लास जो ये है जिसमें मैंने अपना मेन फंक्शन और बाकी सारी चीज़ें लिखी है, ठीक है। तो ये दोनों सेम पैकेज में लाया करते हैं। तो आप देख सकते हो कि क्योंकि ये सेम पैकेज में है तो मैं इन तीनों चीज़ों को यूज़ कर सकता हूँ यहाँ पे। अगर मैंने आगे कुछ नहीं लिखा प्राइवेट प्राइवेट, तो ये देखो इवन रोल नंबर भी अब यूज़ हो सकता है, डेफिनेटली रन भी होगी चीज़, कुछ प्रिंट नहीं होगा ऑफकोर्स, लेकिन कोई एरर नहीं आया। तो इसको हम डिफ़ॉल्ट कहते हैं। लेकिन अगर मैं मान लो अपना एक काम करते हैं, स्ट्रिंग्स फोल्डर के अंदर जाते हैं एंड इसके अंदर एक नई क्लास बनाते हैं, this is a different package. इस दूसरे पैकेज के अंदर मैं यहाँ पे अगर मैं एक क्लास बनाऊँ oops टेस्ट, ठीक है, oops डिफ़ॉल्ट टेस्ट, डिफ़ॉल्ट, ठीक है, डॉट Java. अब यहाँ पे देखो ये मैंने एक नई फाइल बना ली है oops डिफ़ॉल्ट नाम की, लेकिन दूसरा पैकेज में स्ट्रिंग्स पैकेज। आप इसको देखोगे oops in Java पैकेज का, इसको देखोगे oops in Java पैकेज का है, ठीक है। इधर आ जाते हैं oops डिफ़ॉल्ट के अंदर। अब अगर मैं यहाँ पे लिखूँ पी एस वी एम, एक नया मेन फंक्शन बनाऊँ, और इस फाइल के अंदर अगर मैं अपनी स्टूडेंट क्लास को यूज़ करने की कोशिश करूँ, यानी कि मैं यहाँ पे लिखूँ स्टूडेंट, तो आप देखोगे सबसे पहले तो एक काम अपने आप क्या हो गया, ये अपने आप ये लाइन आ गई, ये नहीं थी पहले। नोटिस करो, अगर मैं कमांड जेड दबाता हूँ, देखो नहीं है, सिर्फ ऊपर पैकेज लिखा है क्लास डिफ़ॉल्ट मेन। जैसे ही मैं यहाँ स्टूडेंट लिख के देखो एंटर दबाता हूँ ना, तो क्या हो गया, इंपोर्ट ये, मतलब इसने ऑटोमेटिकली दूसरे oops in Java नाम के पैकेज फोल्डर से इस स्टूडेंट वाली फाइल को, इस फाइल को इंपोर्ट कर दिया है, यहाँ पे इंपोर्ट हो गया है, ठीक है। एक बार लिखते हैं, यहाँ पे भी एक बनाते हैं student S is equal to new student, and हम कुछ attributes दे के देखते हैं। हमने क्लियरली देखा डब्बा तो बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही। अगर ये होता ना एरर आ जाएगा। देखो क्यों, क्योंकि ये जो स्टूडेंट है ये इस पैकेज में ऐसा कोई डेटा टाइप एग्जिस्ट ही नहीं करता स्ट्रिंग्स पैकेज में, लेकिन स्टूडेंट पैकेज में करता था, तो इसलिए हमने इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं ये लिखूँ ना एस वन डॉट, बहुत ध्यान से देखना, तो चीज़ें आई नहीं रही, क्यों नहीं आ रही, कमाल है। जबकि स्टूडेंट क्लास में मैं जाऊँ, मैं कुछ भी लिखने की कोशिश करूँ वापस से, अगर एस वन डॉट, तो सारी चीज़ें आ रही है, रोल नंबर, नेम, परसेंट, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें आ रही है। यहाँ पे क्यों नहीं आ रहा यार oops डिफ़ॉल्ट में, जबकि हमने इंपोर्ट भी कर लिया पैकेज को, ऑब्जेक्ट भी बन गया, कोई एरर नहीं आया। देखो अगर मैं ये नहीं लिखता कोई एरर नहीं आएगा। इसको रन करते हैं, ऊपर वो स्टूडेंट क्लास रन हो जाएगी वरना, ठीक है। ये देखो कोई एरर नहीं आया। यहाँ पे अगर मैं कुछ भी रैंडमली प्रिंट कर दूँ हेलो वर्ल्ड या कुछ भी, देखो प्रिंट हो जाएगा, राइट। और ये भी बन चुका है हमारा। तो मैं क्यों फिर अपनी attributes नहीं दे पा रहा, चलिए देखते हैं। मैं अगर मैं सेट करने की कोशिश करूँ एस डॉट, पहली बात तो चीज़ें आ ही नहीं रही, बट नेम, सिर्फ नेम देता हूँ, इज इक्वल टू मैं कहता हूँ राघव, यहाँ पे भी तो देखो एरर आ गया।
ठीक है, name is not public in oops in Java dot student, can not be accessed from outside of the package, error. ठीक है, अब इधर आओ और यहाँ देखो मैंने क्या बोला था, हम जब डिफ़ॉल्ट क्या होता है यार, प्राइवेट में तो ये है कि सेम क्लास में एक्सेस कर सकते हैं, ये तो बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड है। डिफ़ॉल्ट होता है कि बाय डिफ़ॉल्ट हम सेम पैकेज के अंदर ही अपना user defined data type, user defined data type यानी कि अपनी क्लास सिर्फ सेम पैकेज में यूज़ कर सकते हैं। दूसरे पैकेज में अगर हम इंपोर्ट कर भी दे, वो नया डब्बो भी बन गया हमारा, डब्बा भी बन गया। जब मैंने यहाँ पे लिखा स्टूडेंट एस स्ट्रिंग्स वाली पैकेज के अंदर एक नई फाइल के अंदर, तो वो भी हो रहा है, लेकिन मैं उसमें प्रॉपर्टी सेट नहीं कर पा रहा। ये लिख रहा हूँ एरर आ रहा है, मैं एस डॉट रोल नंबर लिखूंगा एरर आ जाएगा। ये सारी चीज़ें होती है डिफ़ॉल्ट कीवर्ड की, कीवर्ड नहीं है बट डिफ़ॉल्ट की वजह से, क्योंकि ये रिस्ट्रिक्ट करता है सेम पैकेज। अब अगर मैंने इस स्ट्रिंग्स की जगह, पैकेज स्ट्रिंग्स की जगह यही oops in Java अगर फोल्डर में जाता और यहाँ पे तीन चार नई फाइल्स बना लेता तो मैं आराम से यूज़ कर सकता हूँ विदाउट एनी इश्यूज। अब इस चीज़ को हम चेंज कैसे करते हैं, ठीक कैसे करते हैं, इसमें जाइए स्टूडेंट में, जैसे हमने नेम लिखा था अभी के लिए, मैं चाहता हूँ मैं नेम को पैकेज के बाहर भी एक्सेस कर पाऊँ, उसके लिए मैं यूज़ करता हूँ अपना तीसरी चीज़ जो कि है पब्लिक। ये देखिए अगर मैं आगे फोर्सफुली लिखूँ पब्लिक, अब देखना हट गया, देखो रेड से पर्पल हो गया कैसे एकदम से। ये देखो वापस दिखाता हूँ, अगर मैं ये पब्लिक की चीज़ को हटा दूँ, देखो रेड हो गया नेम, वापस यहाँ पे पब्लिक लिख दूँ तो ठीक हो गया। इवन अब ये प्रिंट भी होगा, रन भी होगा, देखिए देखो बिल्कुल रन हो रहा है, राइट। तो पब्लिक होता है हमारा हर जगह एक्सेस करने के लिए, ठीक है, all packages basically in in a project, एक प्रोजेक्ट के अंदर कितने मर्जी पैकेजेस हो सब में हम एक्सेस कर देंगे अगर मैं पब्लिक कीवर्ड को यूज़ कर पाऊँ तो। यूजुअली हम हर जगह पब्लिक कीवर्ड का यार यहाँ पे यूज़ करते हैं। बहुत ही बढ़िया यार, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और अब हम देखते हैं गेटर्स और सेटर्स के बारे में। Very important, these are basically functions, these are basically functions of a class. या हमने जो यूजर डिफाइंड डेटा टाइप बनाया वैसे, वैसे तो किसी भी क्लास का ये फंक्शंस होते हैं। अब ये किस काम के आते हैं, कभी-कभी हमने देखा कि हम चीज़ों को ना यार हम प्राइवेट कर देते हैं, ठीक है, या कई बार चीज़ें डिफ़ॉल्ट हो सकती है, बट यूजुअली मैं बोलूँगा चीज़ें यार कई बार ना प्राइवेट होती है। अब हम चाहते हैं इनको हम एटलीस्ट एक्सेस तो कर पाए, क्योंकि प्राइवेट की प्रॉब्लम पता है क्या है ना, तो हम उस attributes में कोई चेंजेस कर सकते हैं, ये तो बिल्कुल ही नहीं कर सकते। इवन प्राइवेट में हम एक्सेस भी नहीं कर सकते यार उस चीज़ को। जैसे हमने अगर नेम को प्राइवेट कर दिया तो हम प्रिंट भी नहीं करा सकते। मैंने आपको दिखाया ना कि सेट तो हम बिल्कुल नहीं करा सकते, हम प्रिंट भी नहीं करा सकते, तो ये एक प्रॉब्लम हो जाती है यार, ठीक है। हम उसको गेट नहीं कर सकते और हम उसको सेट नहीं कर सकते। उसके लिए हम नए फंक्शन इस्तेमाल करते हैं, गेटर्स एंड सेटर्स। अब यहाँ पे देखिए, मैंने आपको एक चीज़ बताई कि यूजुअली जब भी मैं ये फाइल ही बना रहा हूँ पूरी, अपनी पूरी मैंने फाइल नेम जब बनाया, ठीक है, तो आपने देखा होगा यूजुअली फाइल नेम भी एक क्लास होती है। Java की एक पैकेज, Java की एक फाइल भी अपने आप में एक क्लास होती है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसके अंदर हम फंक्शन बनाते हैं, this is a function, this is also a function, main function. तो जो हम अपने आप से classes फॉर्म करते हैं, जैसे कि ये, ये जो मैंने एक स्टूडेंट क्लास बनाई जो इसका मैं बाहर इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो बहुत ऑब्वियस सी बात है इसके अंदर भी हम फंक्शन लिख सकते हैं, इवन इसके अंदर हम पी एस वी एम भी लिख सकते हैं। यस, ठीक है, ये वैसे भी कर सकते थे, ऑल्दो अगर मैं इसमें आता और यहाँ पे अपनी क्लास बनाता, मेन के अंदर ही यहीं पे अपनी क्लास बनाता, तो आप वो जानते हो कि प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है, दो बार हम मेन फंक्शन ऐसे बनाएंगे नहीं, ठीक है। बट एनीवेज इधर आते हैं, यहाँ पे हम फंक्शंस भी लिख सकते हैं तीन attributes या वेरिएबल्स को छोड़ के। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे अब लिखूँ, देखना बड़े ध्यान से, मैं यहाँ पे लिखूँ पब्लिक, और मान लो कि जो मेरा नेम है यहाँ पे रोल नंबर को मैं प्राइवेट कर देता हूँ, रोल नंबर अब मेरा प्राइवेट है, तो मैं देखो प्रॉब्लम आ गई, मैं एक्सेस नहीं कर पाऊँगा उसको यहाँ पे। अब मैं चाहता हूँ इस रोल नंबर को मैं एक्सेस कर पाऊँ किसी तरीके से, कैसे किया जाए एक्सेस? यूजिंग गेटर्स या फिर सेटर्स। सबसे पहले एक्सेस करते हैं गेटर्स से देख के, तो एक फंक्शन बना लेते हैं पब्लिक, यहाँ पे देखना इंट गेट रोल नंबर, देखो अपने आप ही आ गया, वैसे मैंने लिखा नहीं था कुछ, लेकिन इसने अपने आप ही डिसाइड कर लिया कि क्या है। या फिर अगर मैं लिखता गेट परसेंट तो वो सारी चीज़ें भी आ सकती है। एनीवेज, बट अगर मैं लिखूँ गेट रोल नंबर, एक फंक्शन बना लिया जिसमें हम एक्सेप्ट क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम एक्सेप्ट क्या कर रहे हैं, अभी के लिए कुछ एक्सेप्ट नहीं कर रहे। इसमें आओ, इधर आ जाओ, खाली वो दे रहे हैं हम, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, मतलब कोई पैरामीटर नहीं दे रहे, हम कह रहे हैं return roll number, sorry roll number, तो कोई एरर नहीं आ रहा, जबकि रोल नंबर हमारा प्राइवेट है, मैं उसको यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, कर सकते हैं यूज़। सेम क्लास के अंदर हम प्राइवेट चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक अलग सी बेसिकली एक वो चीज़ बना रहा हूँ कि यहाँ पे मैंने एक फंक्शन बना दिया, जो फंक्शन क्या कर रहा है, इस रोल नंबर को लाके दे रहा है, क्योंकि यूजुअली हम डॉट ऑपरेटर से इसको यूज़ नहीं कर सकते अब, क्योंकि ये प्राइवेट है, प्राइवेट की चीज़ डॉट ऑपरेटर से यूज़ नहीं की जा सकती, लेकिन सेम क्लास में तो लिख ही सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं सेम क्लास में यहाँ पे। अब एक काम करना, ये एक फंक्शन है ना, इसको भी हम डॉट से यूज़ कर सकते हैं। कैसे, इधर देखिए, ये पहली बात तो इंट रिटर्न करना है, यानी कि इस फंक्शन की अपने आप में वैल्यू है रोल नंबर। हम इधर आते हैं, अब देखो अगर मैं ये लिखूं, बड़े ध्यान से इस चीज़ को देखना, प्रिंट कराना है मेरे को मान लो अपना रोल नंबर, तो मैं लिखूंगा एस आउट। अब ये तो मैं नहीं लिखूंगा S one dot roll number, आ ही नहीं रहा, ऑप्शन ही नहीं है, बट ये आ रहा है S one dot get roll number, मतलब अच्छा तो मैं अपने attributes को भी डॉट ऑपरेटर से एक्सेस कर सकता हूँ और एक फंक्शन को भी कर सकता हूँ।
देखो ना यार, गेट रोल नंबर तो एक फंक्शन है, यस एक्सेस कर सकता हूँ और कोई एरर नहीं आ रहा। अब अगर मैं इसको रन करूँ तो आपके हिसाब से आंसर क्या आएगा? मेरे हिसाब से 76 आएगा। ठीक है, इसको रन करना है, I am so sorry, मैं उस डिफॉल्ट को रन कर रहा हूँ। ये देखो तो हमारा आंसर आ गया यार यहाँ पे जीरो, सेवेंटी सिक्स नहीं आएगा यार, जीरो आएगा, क्या बोल रहा हूँ मैं भी। बट ये ऐसा क्यों आया, सबसे पहले इसको देखते हैं, और एरर क्यों नहीं आया वो देखते हैं। अब ये देखिए, जब मैंने S one dot get roll number किया तो इसने क्या किया, इसका जो attributes है ये भी एक तरीके से ये तीन attributes है ना, ये भी attributes ही है, फंक्शन है बट attributes ही है क्लास का। ठीक है, तो गेट रोल नंबर ने उठाया, इसने रिटर्न रोल नंबर कर दिया, और क्योंकि यहाँ पे देखो हमने कुछ कर नहीं रखा था तो मैंने आपको बेसिक वैल्यू सबकी बताई थी, डिफॉल्ट वैल्यूज। इंट में हमें जीरो मिलता है यार, डबल में जीरो पॉइंट जीरो मिलता है और स्ट्रिंग में नल मिलता है हमें। ठीक है, तो ऐसे हम यार इन चीज़ों को, इसको हम कहते हैं यार एक, दिस इज़ अ गेटर, इसको हम गेटर बोलते हैं कि हमने कोई चीज़ बस गेट करी यहाँ से, कुछ चीज़ चेंज नहीं की है। अब हम देखते हैं सेटर क्या होता है यहाँ पे। ये देखिए, अब हम बना लेते हैं यार एक सेटक, सेटर सॉरी, मैं लिखता हूँ पब्लिक इंट, एक्चुअली वॉइड लिखते हैं क्योंकि मेरे को चेंज करनी है कोई भी चीज़, तो अगर मैं लिखूँ पब्लिक वॉइड सेट, देखो तीनों चीज़ें आ गई अपने आप। ये थोड़ा इंटेलिजे आइडिया की वजह से हो रहा है, मतलब अब मेरे को रिकमेंडेड नाम दे रहा है ये, but anyway set roll number, ठीक है, सेट रोल नंबर करना है हमें जिस भी चीज़ का, वो आएगा। और अब यहाँ पे सेट रोल नंबर का क्या मतलब होता है कि जो मेरा स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट मैंने क्रिएट किया है, मान लो यहाँ पे मैंने इधर आ जाते हैं एस वन क्रिएट किया है, मैं चाहता हूँ मैं एस वन के रोल नंबर को जैसे यहाँ पे लिखा है ना is equal to seventy six, ऐसा कुछ करूँ। इसको एक बार वो कर देते हैं। मैं चाहता हूँ कि ऐसा कुछ S one dot roll number कुछ फंक्शंस के थ्रू हो पाए, तो क्या फंक्शंस के थ्रू एस वन का रोल नंबर सेट हो सकता है? चलिए देखते हैं, बिल्कुल सेटर है तो हो ही सकता होगा। ठीक है, इधर आ जाते हैं हम स्टूडेंट Java के अंदर। तो सेट रोल नंबर के केस में, क्योंकि मैंने आपको बताया था यहाँ पे रोल नंबर हमारा जो है वो एक्सेस हो सकता है, यहाँ पे जो हमारा रोल नंबर है वो एक्सेस बिल्कुल हो सकता है। तो इधर देखिए, यहाँ पे हम ये लिख सकते हैं कि रोल नंबर, ठीक है, is equal to, in fact यहाँ पे हमें सेट करना है ना, तो हम एक वैल्यू ले लेंगे int roll, roll number is equal to roll. अब देखो कोई एरर नहीं आ रहा। अब इसका मैं आपको मीनिंग समझाता हूँ। पहले तो इसको हम लिख देते हैं सेटर, ठीक है, इधर आ जाते हैं। मैं यहाँ पे अगर लिखूँ S one dot set roll number, तो इसके अंदर एक पैरामीटर डालना है मेरे को 76। अब डिफरेंसेस देखना, इसको हटाते हैं एक बार। इसमें इस लाइन में S one dot roll number is equal to seventy six हमने सेट किया वैल्यू, लेकिन ये अलाउड नहीं है क्योंकि प्राइवेट है। यहाँ पे मैंने लिखा S one dot set roll number seventy six, function call लगाई, सेट रोल नंबर उसमें सेवेंटी सिक्स डाल दिया। यहाँ पे हमने सेवेंटी सिक्स डाला तो इस रोल का वैल्यू सेवेंटी सिक्स है। फिर हमने क्या किया, इस रोल नंबर में जो प्राइवेट थी उसके अंदर हमने वो वैल्यू ज़बरदस्ती डाल दी। ठीक है, तो टेक्निकली स्पीकिंग अब ये चीज़ हमारी टेक्निकली स्पीकिंग रोल नंबर में भी हम प्राइवेट अगर है फिर भी हम सेट कर पा रहे हैं वैल्यू। ठीक है, यूजिंग दिस सेटर फंक्शन।
तो यार ये इन चीज़ों के लिए काम आते हैं, गेटर फंक्शन, सेटर फंक्शन। कभी-कभी क्या होगा प्रोग्रामिंग में ही आपको क्या होगा कि आप चाहते तो हो कि प्राइवेट रखो अपने इस attributes को, बट आप चाहते हो कि यार चलो एक्सेस करने के लिए हम दे देते हैं, लेकिन हम ये नहीं चाहते कि यार इधर आते हैं, हम ये नहीं चाहते कि यार कोई सेट कर पाए, तो आप ये कर सकते हो सिंपल, ऐसा कोई फंक्शन ही नहीं बनाओ, ठीक है, सिर्फ गेटर फंक्शन रख लो, ठीक है। तो ये होते हैं यार हमारे getters and setters. I hope आपको समझ आ रहा होगा। एक बार फिर से समझना ढंग से कि मैं कर क्या रहा हूँ। कभी भी हम सेट करना चाहते हैं कुछ भी, तो हम ऑफकोर्स वो नंबर देना चाहेंगे, तो हम कुछ ना कुछ इसमें पास करेंगे वैल्यू, ठीक है। एंड ऑफकोर्स जब पास करेंगे हम उस attributes में उस वैल्यू को डाल देंगे। और जब हम गेट करना चाहते हैं तो कुछ नहीं, बस हमने क्या किया, रिटर्न वो वैल्यू जो भी डिफ़ॉल्ट है यहाँ पे इंट कर दिया। बहुत ही बढ़िया, ठीक है, मज़ा आ रहा है ना यार, बहुत ही बढ़िया। अब ये होते हैं हमारे गेटर्स एंड सेटर्स। आगे बढ़ते हैं यार हम, they are basically access modifiers के दुश्मन हो गए यार ये तो, ठीक है। अब हम देखते हैं यार इस बारे में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दिस कीवर्ड, दिस कीवर्ड, ये दिस कीवर्ड किस काम का आता है मैं आपको अभी समझाता हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार चीज़ है यहाँ पे। अच्छा अब इधर देखो, सबसे पहले ये क्यों काम आता है उसके बारे में देखते हैं कि पंगा कहाँ आता है। यहाँ पे ना जब मैंने गेटर फंक्शन बनाया था, सेटर फंक्शन सॉरी, तो सेट रोल नंबर मैंने बनाया था, तो यहाँ पे मैंने इंट रोल डाला, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप बोलोगे अगर इंट एक्स डालता तो भी एक ही काम करता, हाँ बिल्कुल यार, मैं इंट वाई डालता तो भी कोई दिक्कत नहीं यार, ये तो ये बेसिकली वो इंटीजर है ना जो फंक्शन ऊपर अपने आप ले रहा है, ये पास बाय रेफरेंस तो हो नहीं रहा है, ये बस एक वैल्यू जा रही है। जैसे यहाँ पे जब 76 गया तो बस क्या किया, एक नया डब्बा बना वाई जिसने 76 लिया और फिर रोल नंबर के अंदर हमने उस वाई को डाल दिया, सिंपल। लेकिन अगर मैं गलती से ये जो तीन वेरिएबल नेम्स है, नेम, रोल नंबर, परसेंट, अब मान लो यहाँ पे मैं रोल नंबर ही लिख दूँ तो आप देखोगे यार एरर तो नहीं आया कोई, लेकिन अजीब सी चीज़ हो रही है, एरर नहीं आया, कोड रन करेगा, ठीक है। सेट करके दिखाता हूँ मैं आपको, इधर आते हैं, अगर मैं रन करता हूँ इसको तो कोई एरर नहीं आएगा, तो कोई एरर नहीं आया। तो आप बोलोगे यार चीज़ें सही तो यार, क्या दिक्कत है फिर इसमें, क्योंकि ये जो मेरा रोल नंबर है इंट रोल नंबर, और जो ये roll number is equal to roll number जो मैंने लिखा है, आपके हिसाब से ये दोनों चीज़ें अलग है ना। ये जो आर नंबर है ये तो ये था, attributes थी, यानी कि जो मैंने स्टूडेंट का एक डब्बा बनाया है उसका एक प्रॉपर्टी, उसका एक सेमी डब्बा, सब डब्बा कह सकते हो आप। और जी जो ये रोल नंबर है ये एक डिफरेंट डब्बा है, इसमें तो वैल्यू को कैच किया हमने पहले, फिर इसमें डाला है, राइट। लेकिन ये गलत हो जाएगा, क्यों? अब इधर देखिए, इधर आ जाते हैं स्टूडेंट क्लास में। सबसे पहले हम एक काम करते हैं, हम सबसे पहले स्टूडेंट को देखो हमने सेट रोल नंबर कर दिया 76, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, आपको लगेगा कि सेट हो चुका है। अब एक काम करते हैं, फिर हम रोल नंबर को प्रिंट करा के देख लेते हैं। प्रिंट कैसे करते हैं, सिर्फ ऐसे प्रिंट नहीं कर सकते हम, S one dot roll number, ये गलत हो जाएगा, हमें गेट रोल नंबर करना पड़ेगा। गेट रोल नंबर से हम प्रिंट करते थे, ठीक है। रन करके देखते हैं, 76 आना चाहिए आंसर।
ज़ीरो आ रहा है यार आंसर, क्यों भाई? अच्छा, जबकि मैं यहाँ पे कोई भी नंबर दे दूँ, 87 दे दूँ, रन करते हैं, ज़ीरो आ रहा है आंसर, क्यों? चलो एक बार स्टूडेंट क्लास में जाते हैं वापस। अगर इसकी जगह कुछ भी मैं अगर एक्स दे देता वापस से, ठीक है, अब देखो आपको लगेगा स्टूडेंट क्लास को ही रन कर रहा हूँ मैं, अब तो 87 आया है। तो क्या परेशानी हो रही है यहाँ पे जब मैं इसमें आर नंबर दे रहा हूँ? देखो प्रॉब्लम क्या हो रही है यार, कंप्यूटर ना अपने आप से समझ नहीं पा रहा। जैसे कि आप देख सकते हो कलर्स चेंज हो गए। जब मैंने दोनों में एक्स दिया था, देखो यहाँ पे एक्स दिया है तो ये पर्पल है अभी, ठीक है। और यूजुअली आप देखोगे पर्पल क्या है, जो attributes का कलर है वही पर्पल है सिर्फ कलर में देखो। लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे हरकतें करता हूँ, इसको भी आर नंबर लिख देता हूँ ना, तो प्रॉब्लम यार ये होती है कि कंप्यूटर अब नहीं पहचान पा रहा। कंप्यूटर के लिए एक प्रॉब्लम हो गई है, कौन सा रोल नंबर कौन सा है, ठीक है, क्या ये attributes है या क्या सीन है ये, ठीक है। इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं दिस कीवर्ड का। अब अगर मैं इससे पहले यहाँ पे लिखूँ this dot roll number is equal to roll number, अब ये देखो पर्पल हो गया ये, अब कोई एरर नहीं देगा। वापस इधर जाए 87 ही आएगा आंसर। तो ये छोटा सा कीवर्ड जो मैंने लगाया है दिस, ये इस काम का आता है, ठीक है। अब इस this roll number is equal to roll number का क्लियर मीनिंग हमारा ये हो चुका है। इधर आता है, यहाँ पे आपको समझाता हूँ इस गेटर को लेके। यहाँ पे हम लिखते हैं पब्लिक और यहाँ पे लिखते हैं वॉइड, यहाँ पे लिख देते हैं हम अपना, सॉरी सेटर को देख के, सेट रोल नंबर, और अगर मैं अंदर ही लिख दूँ इंट रोल नंबर और यहाँ पे लिखूँ this dot roll number is equal to roll number, ठीक है। अगर मैं इस फंक्शन की बात करूँ, और यहाँ पे मैंने इस पूरी क्लास में पहले से क्या बना रखा था यार, अपना ये बना रखा था कि भाई private int private int roll number, यानी कि रोल नंबर एक attributes था। तो ये जो दिस है ना, ये जो दिस है, ये मेक श्योर करता है, दिस का मीनिंग है इस क्लास का जो attributes रोल नंबर है हम उसकी बात कर रहे हैं। और ये जो नॉर्मल रोल नंबर है ये क्या है, ये सिर्फ ये है हमारा, जो कि हमने एज एन यहाँ पे आर्ग्यूमेंट दे रखा था इस फंक्शन को। जब मैं दिस नहीं लिखता तो होता क्या है, ये रोल नंबर और ये रोल नंबर सेम होते हैं और वो इसकी बात हो रही होती है, इसकी बात ही नहीं हो रही होती, ठीक है। तो इसलिए हमारा ये दिस काम आता है। I hope ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। अब ऑब्वियसली यार दिस की एज सच ज़रूरत नहीं है, मतलब आप ऑफकोर्स यहाँ पे वेरिएबल ही चेंज कर लो ताकि ये पंगा ही ना हो कभी, बट जस्ट इन केस यार कभी कभी ऐसे यूजुअली आप ये काम करोगे क्योंकि, तो this is a good practice using this keyword, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यार, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे हम आ चुके हैं हम यहाँ पे। What is a constructor, मतलब बनाना किसी चीज़ को, कंस्ट्रक्ट करना, डिस्ट्रक्टर भी होता है। कंस्ट्रक्टर क्या होता है यार? यार आपने देखा होगा कि अगर मैं अपनी यहाँ पे क्लास मैंने स्टूडेंट बनाई है, ठीक है, मैंने अपनी स्टूडेंट क्लास बनाई है और इसके अंदर मैंने तीन प्रॉपर्टी दे दी थी कि यार नेम है, यार यहाँ पे रोल नंबर है एंड यहाँ पे परसेंटेज है। ये मैंने जानबूझ के क्या किया था यार, तीनों को अलग अलग डेटा टाइप्स में रखा था ताकि आपको क्लास का मीनिंग समझ आए, यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप का। लेकिन जैसे ही इसके लिए मान लो मेरे को कोई भी एक स्टूडेंट बनाना है यहाँ पे, कोई भी स्टूडेंट, और उसकी तीनों चीज़ें मेरे को यार सेट करनी है, तो मेरे को सब चार लाइनें लिखनी पड़ती थी। पहली लाइन में मैं लिखूंगा student S one is equal to new student, अगली लाइन में मैं लिखूंगा एस वन डॉट नेम, अगली लाइन में लिखूंगा S one dot roll number, फिर लिखूंगा एस वन डॉट परसेंट। मज़ा नहीं आ रहा, मज़ा नहीं आ रहा। एक लाइन में क्या ये हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। मैं डायरेक्टली अगर ऐसे लिख दूं कि मैं ऐसे इनिशियलाइज कर लूँ, मान लो student S one is equal to new student, आपको याद हो यहाँ पे मैं पैरेंथेसिस लिखता था, ठीक है, कंस्ट्रक्टर एक तरीके से एक फंक्शन होता है, मैं यहाँ पे पैरेंथेसिस लिखता था। अगर मैं यहीं पे ऐसा कुछ लिखूं यार, राघव, ठीक है, comma seventy six comma ninety two point one, तो क्या मज़ा नहीं आ जाएगा? और फिर ये एक लाइन अपने आप में अगर उन चार लाइंस का काम करे, मेरे को नीचे में स्पेसिफिकली ये ना लिखना पड़े S one dot name is equal to Raghav, S one dot roll number is equal to seventy six, या एस वन डॉट ये ये ये, है ना यार, ये परेशानी देती थी ना हमें ये चार लाइनें। हम ऐसे भी लिख सकते हैं सीधा कि तीन चीज़ें यहाँ पे पास कर दी, एक तरीके से फंक्शन कॉल लगा दी हमने, ठीक है। फंक्शन कॉल में ऐसा करते हैं ना कि कभी हमें मल्टीपल चीज़ें भी पास करनी हो तो कॉमा दे के वो तीन चीज़ें ऊपर हम कर सकते हैं पास, राइट। तो कंस्ट्रक्टर का एक काम हमारा ये होता है, थोड़ा सा हमारी मेहनत बचाना और वहीं की वहीं कंस्ट्रक्ट कर देना, मतलब attributes को वैल्यू सेट कर देना। अब इधर आते हैं यार, कंस्ट्रक्टर की बात करते हैं, बट उससे पहले ये सारी चीज़ें प्राइवेट हटा देते हैं हम यार हर जगह से, पब्लिक भी हटा ही देते हैं, या पब्लिक हमें हटाएंगे तो यहाँ एरर आ जाएगा एक, तो एक काम करते हैं इसको भी ये दे देते हैं, राइट। तो ठीक है, यहाँ पे आते हैं। सबसे पहले हमने क्लास लिख दी अपनी ये रही, हमने एक गेटर सेटर भी बना रखे हैं आपके लिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं क्या कह रहा था, हमें कंस्ट्रक्टर बनाना है, तो ऐसे डायरेक्टली नहीं हो जाता कि जैसे मैंने देखो ये लिख दिया स्टूडेंट एस वन, अगर मैं लिख दूँ वापस से student student S one is equal to new student, ये अगर मैं इसके अंदर चीज़ें देने की कोशिश करूं, जैसे मैंने बोला कि मैं चाहता हूं मेरे किस ऑर्डर में है, सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा हमें, ऑर्डर तो हम खुद बना सकते हैं चलो, बट चलो name roll number percentage, right, वो तो मैटर नहीं करता। तो यहाँ पे अगर मैं लिखूँ राघव, फिर कॉमा, यहाँ पे लिखूँ सेवेंटी सिक्स, फिर कॉमा नाइन्टी टू पॉइंट वन, तो यार यहाँ पे अभी के लिए तो एरर आ रहा है एक, इस एरर को कैसे हटाएं, हमें एक कंस्ट्रक्टर बनाना होगा। कंस्ट्रक्टर एक तरीके का फंक्शन है जो कि हम क्लास में जाके बनाएंगे। क्लास में जाते हैं, पब्लिक क्लास स्टूडेंट, यहाँ पे जैसे मैंने ये दोनों गेटर सेटर फंक्शन बनाया ना, वैसे ही मैं एक कंस्ट्रक्टर बनाने वाला हूँ। अब कंस्ट्रक्टर कैसे बनाते हैं यार वो देखना, यहाँ पे वही सेम लिखो यार पब्लिक, सीधा अपनी क्लास का नाम दे दो, ठीक है। ये देखो मैं लिखूंगा स्टूडेंट, एज it is. तो अगर मैं ये बनाता हूँ ना, इधर देखिए ज़रा, ये क्या है, this is known as a constructor. तो ये फंक्शन ही है एक तरीके का फंक्शन जिसका नाम क्या है, वही जो क्लास का नाम है। आप नोटिस करोगे एक अलग सा येलो आ गया यार इस पर, ठीक है, जो डिफाइन कर रहा है इसको इंटेलिजे आइडिया का, अच्छी बात है, ठीक है। तो ये एक कंस्ट्रक्टर है यहाँ पे, ये बेसिकली एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर है जो मैंने बना रखा है, इसी नाम से बनता है, पर यहाँ आगे क्लास मत लिख देना आप, ठीक है। इसी नाम का एक फंक्शन जिसमें आप देखोगे कोई भी डेटा टाइप नहीं लगा रखा है यार मैंने, इंट नहीं है, वॉइड नहीं है, क्यों भाई? क्योंकि यार यही एक डेटा टाइप ही तो हो गया स्टूडेंट, ठीक है, और इसका कोई नाम नहीं होता। अब यार क्योंकि मैंने यहाँ पे इस कंस्ट्रक्टर के अंदर मैंने तीन attributes डाल रखे हैं, नेम, रोल नंबर और परसेंटेज। तो मैं चाहूँगा कि यहाँ पे भी जो ये फंक्शन बन रहा है एक तरीके का, यहाँ पे मैं लिखूँगा यार नेम, तो स्ट्रिंग में नेम जाएगा, फिर इंट में हमारा रोल नंबर जाएगा, फिर हमारा डबल में जाएगा यार परसेंटेज, नेम में हम लिख देते हैं यार नाम। तीन अलग अलग वेरिएबल बना दिए। क्यों? अब देखना, यहाँ पे अगर मैं ये लिखूँ नेम इज इक्वल टू नाम, फिर मैं लिखूँ यार अपना roll number is equal to roll, फिर मैं लिखूँ यहाँ पे percent, percent is equal to पर, तो अब देखोगे ये सब कुछ सही चल रहा है बिल्कुल। हाँ, अब एक बार इधर आ जाते हैं, एरर हट जाएगा, हट गया। देखो नाम रोल पर, ठीक है। एंड अगर यहाँ के बाद अब मैं प्रिंट भी कराना चाहूँ तो सारी चीज़ें बिल्कुल डन हो जाएगी। मान लो मैं चाहता हूँ एस वन डॉट नेम, ठीक है, प्लस यहाँ पे सारी चीज़ें प्रिंट हो जाए हमारी, एस वन डॉट नेम हो, इसको एक बार कॉपी पेस्ट कर देते हैं यार, एस वन डॉट यहाँ पे आर नंबर हो और एस वन डॉट हमारा परसेंटेज, सारी चीज़ें प्रिंट हो जाएगी। अब देखना रन करता हूँ तो आप देख सकते हो तीनों चीज़ें आ गई मेरी, ठीक है। तो एक ही लाइन ने चार लाइन का काम कर दिया, हमें ये तीन चीज़ सेट नहीं करनी पड़ी, नेम रोल नंबर परसेंट यहाँ पे सेट हो गई अपने आप ही कंस्ट्रक्टर की मदद से। तो मैंने अगेन क्या दिया, कंस्ट्रक्टर क्या होता है यार, उसी नाम का एक तरीके का फंक्शन होता है, मेथड होता है, किस नाम का, क्लास के नाम का। इसको हम ऐसे लिखते हैं, इसका सिंटैक्स कुछ ऐसा होता है, स्टूडेंट मैं लिख दूंगा, आगे पब्लिक। ये तीन प्रॉपर्टीज मैं यहाँ पे क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि मैं ये देखो इसी ऑर्डर में ध्यान रखना, पहले मैं नेम दे रहा हूँ, फिर रोल नंबर इंट दे रहा हूँ, फिर डबल दे रहा हूँ। तो यहाँ पे भी मैंने नेम, स्ट्रिंग, इंट और डबल के नाम पे तीन नए डब्बे बना दिए, नाम, रोल, पर, या एक्स वाई जेड आप कुछ भी दे सकते थे। फिर इस नाम ने क्या रिसीव किया, इधर देखो, नाम ने राघव रिसीव किया, रोल, रोल ने 76 और पर ने 92.1, ठीक है। तो इसलिए इन तीन चीज़ों में ये रिसीव हुआ। एंड फिर इस डब्बे के जो स्टूडेंट एस वन मैंने बनाया है उसके ये तीन attributes भी बने होंगे, नेम, रोल नंबर, परसेंट, उनके अंदर ये तीन चीज़ें मेरी सेट हो गई, ठीक है। तो ये अब क्या करेगा, with the help of these this function, मैं चाहे तो अब अगर कोई नया स्टूडेंट बनाना चाहूँ, मैं अगर कोई यहाँ पे ये देखिए, मैं अगर कोई नया स्टूडेंट बनाना चाहूँ तो मैं लिखूंगा स्टूडेंट, स्ट्रिंग नहीं, स्टूडेंट मान लो S two is equal to new स्टूडेंट, तो यहाँ पे भी मैं अपनी वो तीनों चीज़ें डायरेक्टली दे सकता हूँ। मान लो यहाँ पे मैं लिख दूँ राहुल, फिर मैं यहाँ पे लिख दूँ यार 67, फिर मैं यहाँ पे लिख दूँ यार 96.3, ठीक है। तो ये भी बन गया एक नया ऑब्जेक्ट इतनी जल्दी, विद द हेल्प ऑफ अगर मैं एक बार ये वाली मेहनत कर दूँ इस कंस्ट्रक्टर को लिखने की, राइट। तो ये सारी चीज़ें यार हमारी कंस्ट्रक्टर में काम आती है। अब यार ज़रूरी नहीं है, पहली बात तो ये कि अगर हमारे पास तीन attributes हो तो कंस्ट्रक्टर के अंदर हम तीनों की तीनों चीज़ें डालें, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। पॉइंट नंबर वन, मान लो कि मैंने सिर्फ डाल रखे होते यहाँ पे अपना ये डबल परसेंटेज नहीं डाल रखा मैंने कंस्ट्रक्टर के अंदर, ठीक है, इसको हटा देते और मैंने सिर्फ ये दो चीज़ें डाली यहाँ पे, और इधर आ जाते हैं, अगर ये डाला है तो यहाँ से भी हटाना पड़ेगा मेरे को, उतनी ही चीज़ें देनी पड़ेगी, ठीक है, आपको एरर नहीं आएगा। तो अब इस चीज़ को देखना है एक बार, मैं रन करता हूँ, कोई एरर नहीं आएगा, ये दोनों चीज़ें मेरी प्रिंट भी हो जाएगी, नेम और रोल नंबर यहाँ पे, राइट। तो मैं ये भी कर सकता हूँ कि जब मैं कंस्ट्रक्टर बना रहा हूँ अपना, तो मैं सारे attributes नहीं, कुछ ही attributes वहीं की वहीं डिक्लेयर कर दूँ। अब अगर मेरे को यहाँ पे परसेंटेज भी डिक्लेयर करना होता तो मैं इसको अलग से कर दूंगा, ये देखो S one dot percent is equal to seventy six point four या कुछ भी नाइन्टी सिक्स पॉइंट फोर, कोई भी कुछ भी ले लो यार, राइट। तो हम ये भी कर सकते हैं। एडिशनली हम अगर मान लो हम वापस से अगर ये लिखते हैं एस वन डॉट नेम, तो yes we can still change this thing, right. इससे बार बार वापस से हम सेट कर सकते हैं, कोई भी यहाँ पे यार हमारी दिक्कत नहीं होने वाली, राइट। लेकिन ये एक बारी के लिए हमारी ये चीज़ बन गई, तो हम दो भी दे सकते हैं, तीन भी दे सकते हैं, ये चीज़ें आपने डेफिनेटली यहाँ पे देख ली, राइट। एक भी दे सकते हैं और ज़ीरो भी दे सकते हैं, ज़ीरो चीज़ भी दे सकते हैं, जो कि एक डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर होता है जिसके अंदर कुछ नहीं होता, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ये बनाऊँ, मैं यहाँ पे लिखूँ पब्लिक स्टूडेंट, सिर्फ ये, ठीक है। तो देखो कोई एरर नहीं दे रहा मेरे को, कोई एरर नहीं दे रहा है। मैं रन करूँगा कुछ नहीं होगा। This is known as a, this is known as a default constructor, ठीक है, this is a default constructor. अगर हमने कुछ भी नहीं लिखा होता, जैसे अगर हमने ये चीज़ कभी लिखी ही नहीं होती, तो ये ना देखो अपने आप ही बन जाता है। देखो अब ये येलो भी हो गया, राइट। लेकिन जैसे ही अगर मैं ये लाता हूँ तो देखो अब इसकी एज सच कोई यहाँ पे वैल्यू नहीं दिख रही है हमें, राइट, इसकी हमें कोई वैल्यू नहीं दिख रही है। अच्छा एक और चीज़, एक बार इसको हटाते हैं हम। ये जो मेरा कंस्ट्रक्टर है इसमें मेरी दो attributes हैं। अगर मैं यहाँ पे दो attributes दे दूँ, या फिर अगर मैं यहाँ पे तीनों attributes यहाँ पे दे दूँ, अगर मान लो डबल परसेंट का पर लगा दिया मैंने और percent is equal to पर, ठीक है, मैं प्रॉपर कंस्ट्रक्टर बना रहा हूँ, यहाँ पे तीन चीज़ें दे रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे भी हम लिख देते हैं कुछ भी, ठीक है, बन गया हमारा। अगर मैंने तीनों चीज़ें यहाँ पे दे रखी है तो यार एक चीज़ एक और है कि हम ना नॉर्मली हम इनिशियलाइज नहीं कर सकते इस ऑब्जेक्ट को, डिक्लेरेशन नहीं दे सकते मेरा मतलब। ये देखिए अगर मैं ये अब यहाँ पे लिखने की कोशिश करूँ ना, इसको हटा दूँ, ये देखिए कुछ ना दूँ तो एरर आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। इसमें कुछ ना दूँ और अगर मैं ऐसे एक्सप्लिसिटली दूँ अलग से कि S one dot percent is equal to something something, ठीक है, ये दे दूँ अगर मैं, और फिर अगर मैं दे दूँ S one dot name is equal to Raghav, फिर मैं अगर दे दूँ S one dot roll number is equal to seventy six, देखिए इन तीन लाइनों में कोई एरर नहीं है। आप सोचोगे ये तीन चीज़ें प्रिंट हो जाएगी, राइट। इसको एक बार के लिए हटा देते हैं, ये है, लेकिन यहाँ पे एरर आ रहा है। देखो मैं रन करूँगा, देखो एरर आ गया, ठीक है। इन्होंने इसने क्या बोला, हमें आर्ग्यूमेंट्स नहीं मिले कंस्ट्रक्टर के अंदर, ठीक है, क्योंकि मैंने ये बनाया है कंस्ट्रक्टर जिसमें तीन आर्ग्यूमेंट्स है। अगर मैं इसको ये कर दूं, कंस्ट्रक्टर बनाऊं ही ना कभी भी, और मैं आ जाऊं इधर, ठीक है, प्रॉब्लम्स कहाँ दे रहा है यार, वन रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है यार, ठीक है, अच्छा अब तो हट ही गया ना वो फिर, हाँ। अब यहाँ पे देखिए, अगर मैं कभी बनाऊं ही ना इस चीज़ को, कंस्ट्रक्टर को यहाँ पे, और फिर ये चीज़ रन करूँ, देखो यहाँ पे वो एरर हट गया, फिर मैं रन करूँगा तो देखो मस्त बिल्कुल आएगा, तीनों चीज़ें आ गई मेरी, ठीक है, जो मैंने तीनों चीज़ें यहाँ पे दी। तो I hope आप समझ गए होंगे कि अगर मैंने कंस्ट्रक्टर बना दिया है, अगर मैंने कंस्ट्रक्टर बना दिया है ये वाला जो खुद से बनाता हूँ, तो इसके होने से मेरा जो डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर है वो एक तरीके से हट जाता है, या वो ओवरराइड आप कह सकते हो, ओवरराइड तो गलत वर्ड है, लेकिन वो हट जाता है यहाँ पे, ठीक है। अब इधर आते हैं, अब अगर मेरे को इसको इम्प्रूव करना हो, वापस से एरर आ गया, और अगर मैं एक काम करूँ अपना ये भी बना दूँ साथ ही साथ, नॉर्मल कंस्ट्रक्टर डिफ़ॉल्ट जिसके अंदर कुछ नहीं है, एम्प्टी है, अब देखो एरर हट जाएगा, हट गया। अरे अब मैं अगर रन करता हूँ, देखो हो रहा है, सब कुछ सही चल रहा है। कैसे? तो देखिए अब आप देखोगे यहाँ पे ये येलो भी आ गया मार्क, ठीक है, यहाँ पे ये फेड हो गया, जबकि अगर मैं एक बारी के लिए इस स्टूडेंट को थोड़ा ऐसे करूँ, राइट, और इसको भी थोड़ा सा एक बारी के लिए मैं ऐसा करूँ, और ये सेकंड वाला स्टूडेंट मैं बना दूँ, अब देखो ये तीन attributes वाला बनाया, अब इधर देखो येलो इस पर आ गया होगा, ठीक है, आ जाएगा, मतलब ऑफकोर्स अगर मैं रन करूँगा तो। तो मैंने रन किया, कोई वो नहीं आई, आना तो चाहिए था यार वैसे, एक सेकंड, एस टू की सारी चीज़ें प्रिंट हो जाएंगी यहाँ पे, ठीक है भाई, बढ़िया है बिल्कुल। इधर आ जाते हैं, देखो कलर चेंज हो गया, कह रहा था ना मैं होगा ही होगा यार। ये येलो इस पर क्यों आ गया यार अभी के लिए, जैसे ही मैंने इस कोड को रन किया ना यार, तो ये कंस्ट्रक्टर चल गया, ये तीन आर्ग्यूमेंट्स वाला कंस्ट्रक्टर चल गया, ठीक है यार, ये वाला हमारा फेड हो गया, राइट। तो अगर आप दोनों चीज़ें बना देते हो ना साथ में, तो इसका बेनिफिट क्या रहता है, जब आपने अपना खुद से कंस्ट्रक्टर बनाया, अपना डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर ना हमारा उड़ जाता है अगर मैं ये बना देता हूँ, इसलिए उसको भी बना दिया करो, जैसे मैंने अपने आप से बना दिया, ताकि हम दोनों चीज़ों को कर पाए। अब जैसे अगर मैं ये भी चीज़ यहाँ पे रखूँ वापस, तो आप देखना ये सारी चीज़ें आ गई हमारी, राइट। तो एक बारी के लिए मैं अगर रन करूँगा तो देखो ये वाला भी चल रहा है कंस्ट्रक्टर और ये वाला भी मेरा चल रहा है, दोनों चीज़ें सारी प्रिंट हो जाएगी हमारी, छः चीज़ें, ये देखो कोई भी दिक्कत नहीं आया, राइट। एंड लास्ट में ये येलो इसलिए हुआ है क्योंकि इसी के ऊपर आ गया हमारा कंस्ट्रक्टर, ठीक है, बीच में वो हुआ होगा।
एनीवेज आई होप यार आपको कंस्ट्रक्टर के बारे में समझ आया होगा। अब कंस्ट्रक्टर में हम बात करते हैं यार दिस कीवर्ड की, ठीक है। यहाँ पे नोटिस कीजिए मैंने आपको जो दिस समझाया था क्यों समझाया था। अब मैंने जब ये तीनों attributes दिए जो कि हमारा नेम, रोल नंबर और परसेंट था, तो मैंने नाम बदल दिए इसके, मैंने यहाँ नाम लिख दिया। तो मैं चाहता हूँ मैं यहाँ पे भी अगर नेम लिखूँ, यहाँ पे रोल नंबर लिखूँ, ताकि बंदे को समझ आए कि किसकी बात हो रही है। यहाँ पे भी मैं वही सेम परसेंट लिखूँ जो मैंने इधर तीन लगा रखे हैं अपने मेन यहाँ पे। तो आप देखोगे एरर्स आ रहे हैं। इन एरर्स को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, हम ये लिख देंगे this dot name is equal to name, ठीक है, this dot roll number is equal to roll number, फिर मैं लिखूंगा this dot percent is equal to percent, right. तो कोई दिक्कत नहीं आएगी और ये हमारा दिस का काम करता है। सेम टू सेम जो मैंने सेट में आपको करके दिखाया था वो यहाँ पे भी काम करेगा। वापस जाते हैं एक बार यहाँ पे रन करते हैं, सारी चीज़ें हमारी चल जाएगी। देखो बिल्कुल चल गई। तो हमने क्या सीखा यार, हमने कंस्ट्रक्टर का मतलब सीखा। अगर हमें एक ही लाइन में सारी चीज़ें डिक्लेयर करनी है एक तरीके से इस काम में आ सकता है हमारा कंस्ट्रक्टर। हमें अगर कोई दो चीज़ें देनी हो इसके थ्रू हम वो भी दे सकते हैं। कोई एक चीज़ देनी हो, मान लो सिर्फ नाम देना हो कंस्ट्रक्टर के थ्रू, तो हम वो भी दे सकते हैं। फिर हमने देखा कि डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर हमारा क्या होता है यार। अगर हमने कोई कंस्ट्रक्टर नहीं बनाया तो डिफ़ॉल्ट अपने आप बन जाता है। अगर हमने कोई कंस्ट्रक्टर बना दिया तो डिफ़ॉल्ट उड़ जाएगा। तो वो उस एरर को बचाने के लिए आप ये बना दो, एक दो लाइंस और लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है आपकी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा यार, हमने ये सारी चीज़ें तो देख ली। अब हम बात करते हैं यार what is final, final keyword क्या होता है, ठीक है। नाम से ही थोड़ा सा लग रहा है कि फाइनल क्या चीज़ होगी मेरी। फाइनल का मतलब है कि मान लो हमारे पास कोई भी attribute है, एक ऐसा कॉमन attributes जो मैं चाहता हूं अगर मैं उस क्लास के बहुत सारे objects भी बना दूं तो वो वाला attributes ना उसका कोई छेड़े ना और वो हमेशा फाइनल रहे, ठीक है। चेंज नहीं कर सकते हम इस चीज़ को, ये बिल्कुल इम्यूटेबल चीज़ बन जाए एक तरीके से, जैसे स्ट्रिंग्स में नहीं पढ़ा था हमने, तो फाइनल यार इस चीज़ के काम आता है। जैसे मान लो अब हम जैसे ये जो क्लास बना रहे हैं, हम बना रहे हैं एक स्टूडेंट क्लास, ठीक है, तो ये रहा। अब मैं चाहता हूँ मैं इसमें मान लो एक और अगर मैं यहाँ पे attributes दे दूँ, एक और मैं attributes दे दूँ जिसका हम नाम लिख देते हैं लेट से कोई एक ऐसी चीज़ कि स्टूडेंट में कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं यार वो इसी स्कूल के हैं, आप ये समझ लो कि इनमें एक चीज़ तो यार यहाँ पे क्या कहते हैं कॉमन है ही, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इस एक नया लिख देता हूँ स्ट्रिंग, या कोई दूसरा वो बनाते हैं हम, क्या बोलते हैं स्ट्रिंग, हाँ स्ट्रिंग एज, स्ट्रिंग एज नहीं इंट एज। मैं एक नया इसमें वेरिएबल बना रहा हूँ इंट एज, मतलब स्टूडेंट का नाम भी स्टोर हो, स्टूडेंट का रोल नंबर भी स्टोर हो, और स्टूडेंट की परसेंटेज भी स्टोर हो, और स्टूडेंट की एज भी स्टोर हो, ठीक है। अब एज, एज इंट में नहीं रखते, हम एक काम करते हैं, हम ये चाहते हैं कि जो स्टूडेंट है, एक बारी के लिए मैं अजम्पशन आपको बता रहा हूँ, वो हमेशा हमारा यार कितना 18 साल से छोटा होगा, ये मैं मान के चल रहा हूँ। स्कूल का अगर स्टूडेंट है 18 साल से छोटा होगा, तो यहाँ पे मैं एक बूलियन एक्सप्रेशन, मतलब मैं ऐसा एक्सप्रेशन बनाना चाहता हूँ कि वो चीज़ हमेशा सेम रहे। या अठारह साल से छोटा सोचो, मैं कुछ और करता हूँ। स्कूल का नाम मान लो यार हर बच्चे का सेम है, जैसे सबका नाम अलग है, सबका रोल नंबर अलग है, सबकी परसेंटेज अलग है, लेकिन उस स्कूल के सारे बच्चों का जो स्कूल का नेम है वो सेम है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं यार स्ट्रिंग, मेरे में एकदम से दिमाग में आ नहीं रहा एग्जाम्पल, तो मैं चलो कुछ ऐसा सा ही नहीं देता हूँ। स्ट्रिंग स्कूल नेम अगर मैंने ये बना दिया यहाँ पे, ठीक है, जैसे यहाँ पे स्ट्रिंग नेम है, मैंने एक और यहाँ पे अपना attributes बना दिया। अगर मैं इसके आगे लिख दूँ final string school name is equal to let's say मेरे स्कूल का नाम था B B P S Dwarka, ठीक है, तो मैं लिख देता हूँ बी बी पी एस। अब होगा क्या, इस चीज़ को हम कभी भी चेंज नहीं कर सकते। और अगर मैं आ जाऊँ अपने इधर स्टूडेंट क्लास में, मैंने दोनों चीज़ें बना रखी है अपनी, ठीक है, इसको एक बार के लिए हटा देते हैं यार, और इसके भी प्रिंट कराना हटा देते हैं इस चीज़ को। तो देखो मैंने पहले तो ऐसे बना के दिखाया, फिर ऐसे बना के दिखाया अपना दूसरा स्टूडेंट ऑब्जेक्ट। अब मान लो कि मैं प्रिंट कराना चाहता हूँ, या सबसे पहले तो प्रिंट कराते थे साउट एस वन डॉट, यहाँ पे अगर मैं लिखूँ स्कूल नेम, तो देखो हमेशा क्या प्रिंट होगा देखना एक बार, वो B B P S ही प्रिंट होगा। ये देखो, क्योंकि फाइनलाइज कर दिया मैंने। लेकिन अगर मैं इससे पहले मैं ये लिखना चाहूँ S one dot school name, इसकी वैल्यू अगर मैं चेंज करना चाहता हूँ, मैं डी पी एस कर रहा हूँ, ठीक है, तो अब देखो कि यार एरर आ गया, ठीक है, यहाँ पे आ भी जाएगा कि भाई ये फाइनल है। देखो can not assign a value to a final variable, school name एक फाइनल वेरिएबल हो गया था, ठीक है, तो हम इसको कुछ और असाइन नहीं कर सकते। ये प्राइवेट की तरह नहीं है, मतलब टेक्निकली स्पीकिंग फाइनल का, क्योंकि प्राइवेट को तो हम गेटर सेटर से एक्सेस भी कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन फाइनल में अगर एक बार हमने फाइनल लिख दिया तो कोई सेटर या कोई गेटर, कोई सेटर, कोई भी फंक्शन इसको बदल नहीं सकता इस वैल्यू को। यहाँ पे देखो हम बदल नहीं सकते, हालांकि हम यूज़ ज़रूर कर सकते हैं, प्रिंट ज़रूर करा सकते हैं। अगर सेम चीज़ हम ले ले यार यहाँ पे कंट्रोल सी करके, यहाँ पे देखो कमांड we करके, दूसरे का स्टूडेंट टू का स्कूल नेम प्रिंट कराया, वो भी वही आएगा, ये देखो वो भी बी बी पी एस ही आ गया, राइट। तो ये होता है यार हमारा फाइनल कीवर्ड, ज़्यादा काम नहीं आएगा आपके आगे, बस फिर भी यार मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और नए टॉपिक पे आते हैं, जो कि है हमारा स्टैटिक कीवर्ड क्या होता है। हमने दिस कीवर्ड देख लिया, फाइनल देख लिया, ठीक है, हमने प्राइवेट, डिफ़ॉल्ट, पब्लिक, ये सारे कीवर्ड्स हम देख चुके हैं, सबके मीनिंग्स भी। स्टैटिक क्या होता है? स्टैटिक को यार मैं एक एग्जांपल से आपको समझाता हूँ। जैसे कि अगर मैंने क्लास स्टूडेंट बना रखी है यहाँ पे, ठीक है, मैंने बना रखी है यार अपनी क्लास स्टूडेंट, और इसके अंदर मल्टीपल attributes थे। हमने देखा यार इंट रोल नंबर था, यहाँ पे स्ट्रिंग का हमारा नेम था, ठीक है, प्राइवेट पब्लिक सब देख लिया। फिर हमने डबल परसेंटेज भी देख ली, ठीक है। अब मान लेते हैं कि हमें ना नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो अगर मैं यहीं की यहीं इंट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स नाम का वेरिएबल बना दूं, ठीक है, और हर समय मैं एक काम करूंगा, जैसे ही मैं एक ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करूंगा, यानी कि एक स्टूडेंट नया बनाऊंगा, अपने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को प्लस प्लस कर दूंगा। तो एक बार देखते हैं कि कोड में यार हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आने वाली है। और यहाँ से मैं आपको स्टैटिक का मीनिंग समझाता हूँ थोड़ा सा। अगर आप ऑलरेडी सी प्लस प्लस कहीं ना कहीं से पढ़ चुके हो तो फिर ग्लोबल वेरिएबल जैसा कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, कुछ कुछ नहीं पढ़ रखा कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। इधर आ जाते हैं, वापस आते हैं। ये देखिए, ये हमारी स्टूडेंट क्लास है जिसमें हमने नेम, रोल नंबर, परसेंटेज और ये स्कूल नेम भी हमने देख लिया था फाइनल करके, ठीक है। इसको हम पढ़े रहने देते हैं, इससे हमें कोई अभी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। फिर हमने यार ये गेटर सेटर देख लिए थे यार यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे एक ही लाइन में कर दिया इसने, बट इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है यार। ये देखिए इन्होंने एक ही लाइन में कर दिया इस चीज़ को, अपने आप कर देता है इंटेलिजे आइडिया। गेटर सेटर देख लिए थे। एक काम करते हैं, एक नया हम यहाँ पे attributes देते हैं इस क्लास के अंदर, जिसका हम नाम रख देते हैं इंट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है। और हम कैलकुलेट करना चाहते हैं कि जैसे ही मैं एक नया ऑब्जेक्ट इनिशियलाइज करूं, इधर देखिए, मैं जैसे ही एक नया ऑब्जेक्ट बनाऊं, इसको लिख के मैंने एक नया ऑब्जेक्ट बना दिया, इसको लिख के मैंने एक नया ऑब्जेक्ट बना दिया, ठीक है। कंस्ट्रक्टर हमने सब देख लिया अभी, राइट। तो फिर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मेरे बढ़ते रहे, तो वो कैसे देखेंगे? हम एक काम कर सकते हैं कि मैं जैसे ही कोई भी ऑब्जेक्ट को क्रिएट करता हूँ, अब ऑब्जेक्ट क्रिएशन में भी दो चीज़ें थी कि अगर मैं तो या तो ऐसे कंस्ट्रक्टर वाइज करूँ तीन पैरामीटर देके, या मैं बिना खाली इसके कर दूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक काम करते हैं, हम एक काम ये करते हैं कि जैसे ही मैं कंस्ट्रक्टर का क्या मतलब है, उस समय ऑब्जेक्ट बन रहा है, ये सारी चीज़ें उसमें आ रही है, राइट। हम उसी समय एक काम करेंगे, number of students plus plus कर देंगे, यानी कि एक नंबर ऑफ स्टूडेंट बढ़ा देंगे। अब इनिशियली अगर मैं सिर्फ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखता हूँ, इसको अगर मैं एक बार के लिए कमेंट आउट कर दूँ, ये मैंने attributes बना रखा है इंट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, बस मैं इधर जाता हूँ और अगर मैं कोशिश करूँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को प्रिंट करने की, जैसे अगर मैं यहाँ पे इसको मैंने लिखा है अपना स्टूडेंट एस वन बना दिया, ठीक है, एस वन डॉट अगर मैं नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखूँ तो आपके हिसाब से आंसर क्या आएगा? मेरे हिसाब से ज़ीरो आएगा। ये देखिए क्यों, क्योंकि इंटीजर की डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो ज़ीरो, राइट। इसको भी एक बार हम हटा देते हैं स्कूल नेम वाले को, ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की। तो जैसे ही अगर मैं कंस्ट्रक्टर में ही उसको प्लस प्लस करूं तो आपके हिसाब से ये हो जाना चाहिए ना कि यार मतलब जैसे ही मेरा कंस्ट्रक्टर ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बढ़ के वन हो गया, फिर नया ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, राइट। एक बार देखते हैं कि इसमें हमारी प्रॉब्लम क्या आएगी, बट उससे पहले एक काम करते हैं, स्टूडेंट एस वन को भी ऐसे ही इनिशियलाइज कर देते हैं हम, ऐसे देके कुछ, ठीक है, कि यार हम अपना रोल नंबर सेवेंटी सिक्स ऐसे दे देते हैं और एटी एट पॉइंट सिक्स ऐसे दे देते हैं, राइट। इसको हटा देते हैं ताकि लाइंस बच जाए।
और इसको भी हटा देते हैं, इसको भी हटा देते हैं। ये देखिए अभी तक मैंने किया क्या है, मैं दो objects बना दिए मैंने यहाँ पे, राइट। हम एक काम करते हैं, जैसे ही हमने objects बनाए हैं, अब हम चाहते हैं कि जैसे ही मैंने ऑब्जेक्ट बनाया एक बार देख लेते हैं कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हुए मेरे, राइट। तो एक बार प्रिंट करा के देख लेते हैं, sout S one dot number of students, क्योंकि उसी का एक attributes है वो, राइट। चलिए करके देखते हैं, और एक बार पहले इसको करते हैं सिर्फ, तो आप बोलोगे वन आ जाएगा आंसर, ठीक है सही आ गया। वन क्यों हो गया यार, number of students initially zero था, ठीक है। फिर जैसे ही ये चीज़ मेरी क्रिएट हो गई तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मेरा वन बन चुका है। यहाँ पे क्या बन चुका है यार, वन बन चुका है। लेकिन अब अगर मैं यहाँ पे सेम चीज़ लिखूँ, ठीक है, control C control V, S two dot number of students अगर मैं लिख दूँ तो आपके हिसाब से आंसर क्या टू आएगा, क्योंकि एक और बार प्लस प्लस हो रहा है, नहीं, आंसर आ गया फिर भी वन। समझ रहे हो ये करना क्या चाह रहा हूँ मैं यहाँ पे, सोचो थोड़ा कि ये मैं क्या करना चाह रहा हूँ। सिमिलरली अगर मैं एक और यहाँ पे ऑब्जेक्ट अपना क्रिएट कर दूँ एस थ्री नाम का, ठीक है यार, इसका नाम मैं दे दूँ रोहन नाम दे दूँ, रोल नंबर मैं दे दूँ यहाँ पे यार 99 और परसेंटेज दे दूँ 98.3 91.3, ठीक है। फिर मैं इसका भी प्रिंट करा दूँ ये, तो तीनों समय वन ही आएगा आंसर। अब यार ऐसा क्यों हो रहा है, ये वन क्यों हो रहा है, एक बार इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। इधर आ जाते हैं, ये देखिए ये मेरी क्लास स्टूडेंट्स है, ऑलमोस्ट ऐसा सा ही कुछ है, ठीक है। अब जैसे ही मैंने मेन फंक्शन के अंदर सबसे पहले एक बना दिया student S one, student S one is equal to new student and constructor में पूरा बनाया, तो मेमोरी के अंदर क्या हुआ यार, एक डब्बा बन गया यार एस वन नाम का, जैसे कि मैंने आपको बताया था, जिसमें तीन भाग हो गए मेरे, तीन नहीं एक्चुअली ये चार पैरामीटर्स है, तो इसमें चार भाग हो चुके हैं। तो एस वन के पास चार चीज़ें हैं, एक इंटीजर वाला ब्लॉक भी है जिसमें रोल नंबर स्टोर करेगा वो, फिर उसके बाद एक स्ट्रिंग वाला ब्लॉक भी है जहाँ पे अपना नेम स्टोर कर सकता है, फिर एक क्या कहते हैं यहाँ पे परसेंट डबल का ब्लॉक भी है, साथ ही साथ यार उसके पास लास्ट ये भी है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, ये वाला जो ब्लॉक है उसका। अब सिमिलरली जैसे ही मैं स्टूडेंट एस टू बनाऊँ, जैसे ही मैं यहाँ पे एस टू बना रहा हूँ, फिर मैं यहाँ पे एस थ्री बना रहा हूँ, तो एडिशनल यार बॉक्सेस क्रिएट हो रहे हैं यार मेरे, समझो इस बात को, एडिशनल मेरे बॉक्सेस क्रिएट हो रहे हैं। ये एस टू का ये क्रिएट हो गया यार मेरा एस थ्री का, जिनके पास तीनों के पास अपने सेपरेट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। आप बोलोगे ऑब्वियसली यार ये तो है ही, क्योंकि उनके पास अपना सेपरेट रोल नंबर है, तो सेपरेट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आ गए मेरे यहाँ पे, ठीक है। सबके पास अपना खुद का नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है जिनकी इनिशियली वैल्यू सबकी इनिशियली जीरो होती है, पर जैसे ही मैं ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देता हूँ ना यार, तो क्रिएट होने के साथ उसको क्या मिलता है, जैसे मैंने स्टूडेंट एस टू लिखा, अगर मैंने कंस्ट्रक्टर के साथ ना भी लिखा होता, मतलब वो तीनों चीज़ें ना भी डाली होती और number of students plus plus डाल रखा होता बस, तो डलते ही यहाँ पे वन आ जाएगा। जैसे ही एस टू क्रिएट हो गया यहाँ वन आ गया, और जो भी हमने तीनों चीज़ें दी थी वो भी आ गई। जैसे ही एस थ्री क्रिएट हुआ ये तीन चीज़ें तो आ गई जो हमने पैरामीटर में दी थी, और यहाँ पे भी अपने आप वन आ गया, जीरो से वन हुआ है वो। अब मैं ये नहीं चाहता कि इंडिविजुअली सबके लिए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का ब्लॉक बने, कोई एक सिंगल ब्लॉक बन जाए जो अपने आप अपडेट होते रहे जैसे ही एक एक ऑब्जेक्ट क्रिएट हो, ठीक है। मतलब जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है वो क्लास डिपेंडेंट हो, ऑब्जेक्ट डिपेंडेंट ना हो। यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिपेंडेंट है, ठीक है। मैं चाहता हूँ क्लास डिपेंडेंट हो, वो क्लास का एक प्रॉपर्टी रहे हमेशा, राइट। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं स्टैटिक कीवर्ड को। अब इधर देखिए, अगर मैं आ जाऊँ और यहाँ पे बस एक चेंज कर दूँ, यहाँ पे लिख दूँ स्टैटिक, ठीक है, बस ज़्यादा कुछ नहीं। अब एक चीज़ देखना, जैसे ही मैंने स्टैटिक लिखा, फिर मैं सेम कोड को रन करूँगा तो आंसर वन टू थ्री आ जाएगा मेरा। ये देखो वन टू थ्री, ठीक है। अब ये वन टू थ्री आंसर क्यों आया यार? जैसे ही मैंने स्टैटिक इंट लिख दिया ना यहाँ पे, स्टैटिक इंट, तो ये अलग-अलग ऑब्जेक्ट के तीनों ऑब्जेक्ट्स के तीन डब्बे नहीं क्रिएट होंगे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के, एक ही डब्बा क्रिएट होगा जो तीनों के, तीनों एक्सेस कर सकते हैं जिस चीज़ को, राइट। तो कुछ ऐसा सीन हो रहा होगा। एक बार आते हैं और इसको आपके सामने मैं ड्राई रन करके दिखाता हूँ थोड़ा सा ना, काफ़ी टाइम से हमने ड्राई रन जैसी चीज़ें की नहीं है। इधर देखिए यार, ये तो मैंने सारी चीज़ें मेन के अंदर प्रिंट की है एंड मैंने क्लास में ये लिख दिया था, क्या एक सेकेंड यार, मैंने क्लास में लिख दिया था static int number of students, ठीक है, वो नंबर लिखा है, बात एक ही समझ लेना यार आप, ठीक है। तो इससे हुआ क्या, जैसे ही मेरे तीनों ऑब्जेक्ट्स क्रिएट हुए, ठीक है, एक ये एस वन के लिए हुआ है, थोड़ा अच्छा बना देता तो बेटर रहता यार, फिर एक यार ये यहाँ पर हमारा एस टू के लिए हुआ है, फिर हमारा एस थ्री के लिए क्रिएट हुआ है। तो इस बार इन तीनों के पास यार तीन ही अपने attributes है, इन तीनों के पास तीन ही attributes है। ये एस वन है मान लो, ये एस टू का ब्लॉक है, ये एस थ्री का है, जिसमें यार रोल नंबर है हमारा, नेम है और परसेंट है, ठीक है, roll number again, name, percent, ठीक है, roll number, name, percent. And हमारे पास एक अलग से नंबर ऑफ स्टूडेंट्स नाम का एक डब्बा क्रिएट हो गया है जो कि क्लास का है, ठीक है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स नाम का एक अलग डब्बा क्रिएट हो गया है, ठीक है। जैसे ही मैंने क्लास बनाई तो ये अपने आप ही पहले बन गया, आप ये समझो। एंड इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू थी यहाँ पे ज़ीरो। एंड अब जैसे ही मैंने ये बनाया, ये लाइन लिखी student S one equal to new student, constructor लगा दिया सीधा का सीधा, तो यहाँ तीनों चीज़ें हमारी फिल हो गई यार कि रोल नंबर 76 है, परसेंटेज 88.6 है और नेम हमारा यहाँ पे राघव है। सिमिलरली जैसे ही मैंने फिर अब ये किया, सेकेंड लाइन पे आया, प्रिंट कर दिया S one dot number of students, तो इसने क्या किया, ये जो attributes है नंबर ऑफ स्टूडेंट ये शेयर्ड है तीनों के बीच, तो एस वन का नंबर ऑफ स्टूडेंट भी यही है। तो उसने ये देखा कि यार चलो ये प्रिंट कर देते हैं, लेकिन जीरो प्रिंट नहीं होगा, ध्यान देना। जैसे ही पहली लाइन चली ये तीन चीज़ें तो सेट हो गई, साथ ही साथ एक बार इधर आओ कंप्यूटर में, मैंने जब कंस्ट्रक्टर लिखा था तो कंस्ट्रक्टर में ये तीन चीज़ें तो हो ही रही थी, वो तीन चीज़ें लिख के पैरामीटर लिख के, चौथी लाइन भी हो रही थी number of student plus plus. तो जो शेयर्ड प्रॉपर्टी थी इधर यहाँ पे आफ्टर दिस लाइन, जैसी मेरी ये लाइन कंप्लीट हुई तो एक तो ये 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 भर गया और ये हमारा अपडेट होके यार, ये अपडेट होके ये भी हमारा वन हो गया। तो जैसे ही मैंने ये चीज़ की तो वन प्रिंट हो गया मेरा। मान लो यहाँ पे हमारा आउटपुट है तो पहली लाइन में हमारा वन प्रिंट हो गया, ठीक है। फिर हमारी ये लाइन चल गई, फिर ये वाली लाइन चलेगी, student S two is equal to new student. तो यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे राहुल भर गया, ठीक है, यहाँ पे सिक्सटी सेवन हो गया, यहाँ पे नाइन्टी एट पॉइंट थ्री हो गया। अब जैसे ये काम हुआ तो क्योंकि कंस्ट्रक्टर में ये चीज़ चली है तो number of students plus plus, यानी कि ये बढ़ के हो गया टू। फिर अगली लाइन चली ये system dot out S two dot number of students, तो टू प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। अगर इसकी जगह अभी एस टू की जगह S one dot number of students भी लिखा होता तो भी टू ही प्रिंट होता, शेयर्ड प्रॉपर्टी है इनकी, वो प्रिंट हो जाती। सिमिलरली आप समझ गए हो यार, अगली लाइन चली तो यहाँ पे यार ninety nine, ninety one point three और रोहन सेट हो गया और साथ ही साथ ये बढ़ के थ्री भी हो गया, ठीक है। फिर आप में लास्ट में यहाँ पे थ्री प्रिंट हो गया, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब अगर मैंने ये नहीं किया होता, इधर आ जाते हैं, ये जो तीनों प्रिंट की स्टेटमेंट्स है, मैं तीनों की तीनों अगर मैं लास्ट में लिखता यहाँ पे, ठीक है, ये भी अगर मैं कट करके यहाँ पे, ठीक है, पहले तीनों objects बना दिए, फिर ये, तो तीनों में थ्री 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 लिखा आएगा, तीनों में थ्री थ्री थ्री, ठीक है। ये देखो, क्योंकि इस समय तक जैसे ही मैंने ये बना दिया तो वो शेयर्ड प्रॉपर्टी थ्री हो गई, फिर चाहे उसका कोई भी उसको प्रिंट करे, ठीक है। तो स्टैटिक ही हमारी ये चीज़ रहने वाली है। तो यार ये हमारा स्टैटिक वेरिएबल होता है, इसको आप काइंड ऑफ एक ग्लोबल वेरिएबल भी कह सकते हो, कभी कभी काम आता है as a global variable, questions में करेंगे हम वो, ठीक है। ठीक है भाई, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, स्टैटिक तो हमने देख लिया और इधर आ जाते हैं, स्टैटिक फंक्शंस है अगला हमारा टॉपिक। स्टैटिक फंक्शंस क्या होते हैं? अब यार इससे पहले मैंने आपको बताया कि स्टैटिक वेरिएबल शेयर्ड है और वो स्टूडेंट objects का नहीं है, वो उस क्लास का वेरिएबल है एक तरीके से। तो हम ना अगर मान लीजिए मैंने इससे पहले ही इधर आ जाते हैं, यहाँ पे क्या मैं ये प्रिंट करा सकता हूँ कैपिटल स्टूडेंट, ये देखो ये क्या है, ये डेटा टाइप अगर, और ये क्लास भी है एक हमारी ये वाली, अगर मैं यहीं पे लिख दूँ स्टूडेंट डॉट, देखो एक चीज़ आ गई नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये एक चीज़ है, ये एक चीज़ है भाई साहब। तो इसको एक काम करते हैं यार, हटा के एक बार अगर मैं इस चीज़ को प्रिंट करना चाहूँ कि भाई student dot number of students, देखो कोई एरर नहीं आ रहा, इनफैक्ट ये प्रिंट भी हो जाएगा अगर मैं एक बारी के लिए इसको सबको हटा दूँ। इसको देखो रन किया, देखो ज़ीरो आंसर आ गया। अरे जबकि मैंने कोई ऑब्जेक्ट तो इनिशियलाइज किया ही नहीं, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे ना ये जो चीज़ थी हमारी, ये एक शेयर्ड प्रॉपर्टी है, ये स्टूडेंट की भी है इन, इनकी तरह, ठीक है। तो हम ऐसे भी इसको प्रिंट करा सकते हैं। अच्छा, अगर मैंने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की जगह स्टूडेंट डॉट लिखा तो देखो और चीज़ें नहीं आ रही। यहाँ पे अगर मैं जैसे मैं नेम लिखने की कोशिश करूँ तो देखो एरर आ गया, ठीक है, एरर आ गया। ये देखो non static variable can not be referenced from a static context, ठीक है। ये नॉन स्टैटिक वेरिएबल है, ये जो नेम है, रोल नंबर है, परसेंट है, ये इवन स्कूल नेम है, ये सारे नॉन स्टैटिक है। ये स्टैटिक है हमारा, राइट। तो स्टैटिक ही क्लास का होता है। ये जो नॉन स्टैटिक चीज़ें है ये तब तक नहीं आएगी, ये सिर्फ ब्लूप्रिंट है, जैसे कि मैंने आपको बताया। ये अभी तक क्रिएट नहीं हुआ है किसी का भी नेम, मैंने अभी तक कोई ऑब्जेक्ट बनाया नहीं है। अगर खाली ऑब्जेक्ट भी बना दूँ ना तो भी नल आ जाता अगर मैं नेम को प्रिंट कराता, लेकिन मैंने कुछ बनाया ही नहीं है। लेकिन ये डब्बा बन जाएगा क्लास के क्रिएट होते ही, ठीक है। तो यहाँ यार ये सारी चीज़ें होती है हमारी। अब आप यही सोचोगे यार फिर तो मान लो ये चीज़ तो यार हो रही है हमारी, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आ रहा है, प्रिंट हो रहा है, ज़ीरो प्रिंट हो रहा है। और अगर इसका तो ये मतलब मैं छेड़ा छाड़ी भी कर सकता हूँ इसके साथ थोड़ी सी। ये देखो मैं लिखूँ student dot number of students, अभी के लिए इसकी वैल्यू ज़ीरो है जैसे कि हमने प्रिंट में देखा। अगर मैं इसमें सौ दे दूँ तो कोई एरर नहीं आ रहा। अरे अब मैं रन करूँ तो सौ आ जाएगा आंसर। ये देखिए यार, ओके। तो इससे तो एक प्रॉब्लम भी क्रिएट हो रही है कि अगर मैं इन सबको अब एक बारी के लिए मान लो हटा दूँ वापस से, तो इनके नंबर ऑफ स्टूडेंट्स में क्या प्रिंट होगा, 101, 102, 103, ये देखो सॉरी 103, 103, 103, क्योंकि लास्ट में तीनों, राइट। तो ये इससे कैसे बचे हम कि ये 100 हमारा ना हो पाए। तो आप सब जानते हो अगर आपको इस प्रॉपर्टी को यूज़ करने नहीं देना है किसी और को क्लास से बाहर, तो हम प्राइवेट कीवर्ड का यूज़ करते हैं, ठीक है। इधर आ जाते हैं, इसके आगे हम एक और चीज़ लगा देते हैं प्राइवेट स्टैटिक, ठीक है। तो आप ये भी कर सकते हो। अब जैसे ही प्राइवेट लिखा तो हम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को इस क्लास के बाहर कहीं यूज़ नहीं कर सकते, तो इस इसमें भी यूज़ नहीं कर सकते, एरर आ गया देखो, हम यूज़ ही नहीं कर सकते, ठीक है, कहीं नहीं कर सकते। और पर आप अगर बोलोगे हमें सिर्फ गेट करना है इस प्रॉपर्टी को, तो हम गेट तो कर ही सकते हैं ना। हाँ, एक गेटर बना दो बस, कि मतलब कोई चेंज ना कर पाए आपकी वैल्यू, बस कभी भी गेट ज़रूर कर पाए, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक गेटर बना देते हैं यार, ठीक है, हम एक गेटर बना देते हैं पब्लिक, और क्योंकि हम गेट कर रहे हैं तो ऑफकोर्स उसको रिटर्न टाइप इंट रख देते हैं। तो देखो int get number of students, देखो अपने आप आ जाता है, सजेशन है एक, ठीक है। गेट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, इसमें हम कुछ पास ऑफकोर्स देंगे नहीं, हम बस रिटर्न कर देंगे क्या यार, नंबर ऑफ स्टूडेंट। लेकिन यहाँ एक छोटा सा इशू आएगा, ठीक है आपका, यहाँ पे ये कह भी रहा है एक चीज़, लेकिन स्टैटिक के लिए कह रहा होगा वो, बट एनीवेज ठीक है। हमने कर दिया क्या, रिटर्न नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, हमारे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इधर है, ठीक है, ये रहा। अब एक काम करते हैं, सिर्फ इस फंक्शन का यूज़ लेते हैं गेटर से, हम ऐसे फिर सेट कर ही नहीं सकते, ठीक है। और अगर हमें सिर्फ प्रिंट कराना हुआ तो हम प्रिंट ज़रूर करा सकते हैं। कैसे, ये देखिए S one dot get roll number of students, ठीक है, गेटर से कर सकते हैं, ठीक है, गेट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, Get number of students, और यहाँ पे भी हम लिख देंगे गेट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। हो पा रहा है? क्यों नहीं आ पा रहा? गेट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, मतलब सिर्फ ऑब्जेक्ट के थ्रू क्यों ये फंक्शन एक्सेस हो पा रहा है? कमाल की बात है ना यार, ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? एरर आ रहा है। ये देखो, एक बार के लिए इसको हटाता हूँ फिर आपको समझाता हूँ। ये सारी चीज़ें तो देखो चलेगी, अब बिल्कुल चलेगी। हम ये कर सकते हैं थ्री थ्री थ्री, सब कुछ सही आ रहा है। और हम अपने आप से सेट, सेट तो बिल्कुल नहीं कर सकते, मतलब हम ये नहीं लिख सकते कि student dot set roll number, क्योंकि हमने ऐसा कुछ नहीं बनाया। और हम ये तो बिल्कुल नहीं लिख सकते स्टूडेंट डॉट ये कुछ आ नहीं रहा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, क्यों हम प्राइवेट बना चुके हैं उसको। लेकिन यार हम ना नॉर्मली गेट भी नहीं कर पा रहे, मतलब ऑब्जेक्ट बना के तो गेट कर सकते हैं हम। एस वन एक ऑब्जेक्ट है, स्टूडेंट है, क्लास नहीं है। लेकिन मैं सिर्फ क्लास से गेट क्यों नहीं कर पा रहा, मतलब student dot get number of students क्यों नहीं कर पा रहा हूँ मैं यार? कमाल नहीं है यार ये बिल्कुल यार। ऐसा हमने क्या कर दिया, क्योंकि जब तक प्राइवेट नहीं था, सिर्फ स्टैटिक था, इधर देखिए सब कुछ सही है, फिर तो ये अपने आप सजेशन भी देगा, ये लो यार कहाँ गया, एक सेकंड यार, देखो static in in number of students आ गया हमारा यहाँ पे, राइट। इधर आते हैं, एरर किधर आ रहा है हमारा, हम्म अच्छा गेट नहीं, सीधा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स प्रिंट करना ना। ये देखो यहाँ पे तो सब कुछ ठीक था। तो पॉइंट बीइंग कि जब मैंने इसको प्राइवेट बनाया तो जो गेटर है, गेटर सिर्फ ऑब्जेक्ट्स के साथ काम क्यों कर रहा है? The problem is getter objects के साथ क्यों काम कर रहा है हमारा? ये जो गेटर्स है, सेटर्स है, ये हमारे सीधा स्टूडेंट क्लास लिख के क्यों नहीं आ रहा कि student dot number of students, ठीक है। इसमें प्रॉब्लम आ जाती है यही स्टैटिक की, कि हमारा जो ये गेटर था, गेटर क्या है, एक फंक्शन है। इधर देखिए, अब ये जो फंक्शन है ना, ये स्टैटिक फंक्शन नहीं है। मैंने यहाँ पे पब्लिक स्टैटिक इंट नहीं लिखा, जैसे यहाँ पे देखो public static void main, public static, ये यहाँ पे मैंने पब्लिक स्टैटिक नहीं लिखा। तो this is not a static function, जो हमारा ये टॉपिक है, ये एक स्टैटिक फंक्शन नहीं है। और जबकि मैं रिटर्न कर रहा हूँ एक स्टैटिक चीज़ यहाँ पे, राइट। तो अगर मैं इसको बना दूँ पब्लिक स्टैटिक इंट, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे, अब अगर मैं इसमें आऊँ और गेट नंबर ऑफ करूँ तो आ जाएगा, ये देखो आ गया, ठीक है। अगर मैं सिंपल यहाँ जाके वापस से स्टैटिक को हटाऊँ तो देखो एरर आ जाएगा, एरर आ गया, ठीक है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आप ये जो स्टैटिक फंक्शन है, स्टैटिक अगर फंक्शन बनाते हो तो आप सीधा क्लास से भी उस फंक्शन को एक्सेस कर सकते हो, गेटर या सेटर। अब हमारे जो क्लास है एक पूरी क्लास के अंदर attributes है, क्लास के अंदर कंस्ट्रक्टर देखा हमने, क्लास के अंदर गेटर सेटर वाले हमने फंक्शन देखे, लेकिन गेटर सेटर वाले फंक्शन ऑब्जेक्ट के थ्रू डॉट ऑपरेटर के साथ यूज़ कर सकते हो आप। क्लास से अगर आपको करना है तो मेक श्योर कि स्टैटिक कीवर्ड आप उसको यूज़ करो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे भी हम स्टैटिक यूज़ कर रहे थे ना यार, जब हम क्लास के थ्रू ही सिर्फ नंबर ऑफ स्टूडेंट इस्तेमाल करने वाले थे, वैसे नहीं हो पा रहा था। तो ये बिल्कुल ऐसे ही काम करता है। आई होप आपको ये समझ आ रहा होगा। तो बस यहाँ पे आप लिख सकते हो स्टैटिक फंक्शन भाई क्यों यूज़ करते हैं हम, ज़्यादा कुछ खास नहीं, ठीक है, used if we want to, ठीक है, if we want to access, ठीक है, सेट गेट जो भी हो, एक्सेस अ फंक्शन, ठीक है, in the class through just class, ठीक है, थ्रू जस्ट क्लास नेम, फिर डॉट यहाँ पे जो भी हमारा वो चीज़ है फंक्शन नेम, ठीक है, विदाउट क्रिएटिंग ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो उसलिए स्टैटिक फंक्शन हम यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, हम लेटर ऑन डिस्कस करेंगे, अभी इतना काम का नहीं है। अब आ जाते हैं यार अपने क्वेश्चंस पे, एक दो क्वेश्चंस करते हैं फिर रैप अप करते हैं आज की क्लास को। तो हमें करना है, क्या क्वेश्चन दे रखा है, मेक फ्रैक्शन क्लास। अब यार आप सब जानते हो फ्रैक्शंस क्या होते हैं, three by seven, seven by ten, ठीक है, इनको हम फ्रैक्शन कहते हैं। अगर इनको मेरे को ऐड करना हुआ तो मैं इसको टेन बाय वो तो लिखूंगा नहीं, मान लो सेवन बाय थ्री है, ठीक है, तो मैं इसको टेन बाय टेन तो नहीं लिखूंगा, है ना। सबको पता है एलसीएम लेके कैसे ऐड किया जाता है फ्रैक्शंस को, right, three into three plus seven into seven upon seven into three, right, ऐसे करके जो भी मेरा आंसर आएगा। तो मेरे को फ्रैक्शन क्लास बनानी है जिसमें कुछ ऐसा मेरा रहेगा, क्लास फ्रैक्शन, ठीक है, यहाँ पे दो चीज़ें रहने वाली है सिर्फ, इंट न्यूमरेटर और इंट डिनोमिनेटर, ठीक है, ये दो चीज़ें रहने वाली है हमारी। और इस क्लास के अंदर काफ़ी सारे फंक्शंस हम रख देंगे, कंस्ट्रक्टर बना देंगे, सारी की सारी चीज़ें करनी है, जिसमें हम फंक्शंस क्या रखना चाहेंगे। मैं चाहता हूँ क्लास के अंदर फंक्शंस हो ऐड टू फ्रैक्शंस का, कि मतलब फ्रैक्शन वन फ्रैक्शन टू दो चीज़ें जाए और ऐड होके आ जाए उनका किसी एक तीसरे फ्रैक्शन के अंदर, ठीक है। मान लो F three is equal to add of this, addition मिल जाए। फिर मैं चाहूँगा कि भाई सब्ट्रैक्ट मिल जाए यार मेरे को, वो भी सेम ही बात है वैसे तो है, बाय फ्रैक्शन टू। फिर मैं चाहूँगा कि मेरे को मल्टीप्लिकेशन मिल जाए दोनों फ्रैक्शंस की, ठीक है। और मैं चाहूँगा एक सिंप्लीफाई करके मैं एक फंक्शन बना दूँ, जिससे क्या हो जाएगी, अगर मान लो मेरा फ्रैक्शन है टू बाय फोर, तो आ, क्या कहते हैं इसको, लोएस्ट फॉर्म में आके वो वन बाय टू बन जाए, ठीक है। तो ये करके देखेंगे। चलिए करते हैं यार, इस फ्रैक्शन क्लास को जल्दी से बनाते हैं। अपना एक नया फाइल बना लेंगे यहाँ पे, जिसका हम नाम रख देंगे फ्रैक्शन, ठीक है, डॉट Java. और एक काम करते हैं यार, इस बार जो ये क्लास है इसको इधर की इधर बना देंगे पी एस वी एम के साथ साथ ही, ठीक है। अपनी क्लास यहीं लिख देते हैं पब्लिक, यहाँ पे स्टैटिक करेंगे हम इसको, क्लास फ्रैक्शन। ध्यान रखना जब अलग फाइल बनाऊंगा तो स्टैटिक नहीं करूँगा, ठीक है। वैसे भी आपको एरर मिल जाएगा इंटेलिजे आइडिया के थ्रू। यहाँ पे हम दो चीज़ें रख देते हैं, इंट न्यूमरेटर फिर इंट डिनोमिनेटर। तो सबसे पहले तो हम कुछ बना के देखते हैं अपने फ्रैक्शंस नॉर्मली, ठीक है। क्लास तो बन गई हमारी। अब इधर आ जाते हैं, हम सबसे पहले लिख देते हैं यार fraction F one is equal to new, ये हम जानते हैं कैसे लिखते हैं फ्रैक्शन। तो एक फ्रैक्शन मेरा बन गया। इसकी मान लो आपको वैल्यू सेट करनी है तो दो तरीके से की जा सकती है कि F one dot numerator is equal to three, F one dot denominator is equal to seven, बन गया आपका थ्री बाई सेवन एक फ्रैक्शन। सिमिलरली आप दूसरा फ्रैक्शन भी बना सकते हो। एक काम करते हैं, कंस्ट्रक्टर की हेल्प लेते हैं अब यहाँ पे कि मेरा कुछ ऐसा सीन हो, अगर मैं ऐसे लिखूँ थ्री कॉमा सेवन तो मेरा फ्रैक्शन बन जाए थ्री बाई सेवन, ठीक है। कितना सिंपल लगेगा ये, राइट। याद रखना फ्रैक्शन में हमेशा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर कभी डेसिमल में नहीं रखूंगा, एज ए नेचुरल नंबर ही रखूंगा मैं, या इवन नेगेटिव नंबर भी रख सकता हूँ, तो इंटीजर्स होंगे दोनों के दोनों, ठीक है। तो यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं, कंस्ट्रक्टर यहीं बनता है अंदर। और कंस्ट्रक्टर कैसे बनता है यार हमारा, कंस्ट्रक्टर एक फंक्शन होता है जो कि इस नाम से ही होता है हमारा, क्या कहते हैं, फ्रैक्शन नाम से ही होता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। डायरेक्ट पब्लिक लिख के, लेकिन हम यहाँ पे क्या लिखेंगे ये देखना, पब्लिक अगर मैं लिखता हूँ फ्रैक्शन तो यार ये बन गया हमारा कंस्ट्रक्टर। और इसमें हम दो वैल्यूज़ लिख लेते हैं यार, इंट न्यूमरेटर फिर इंट डिनोमिनेटर, एंड यहाँ पे हम दिस कीवर्ड का यूज़ करेंगे क्योंकि सेम हम इन दोनों को यूज़ कर रहे हैं। तो हम लिखेंगे यार this numerator is equal to numerator और this denominator is equal to denominator. तो अगर हमने ये लाइन लिखी तो हमारा फ्रैक्शन क्रिएट हो चुका है, ठीक है। हम चाहे तो प्रिंट भी करा के देख सकते हैं दोनों चीज़ों को। अगर हम ऐसे लिखेंगे सिस्टम डॉट आउट, फिर हम लिखेंगे एफ वन डॉट न्यूमरेटर, फिर प्लस ऐसे आ जाए हमारा प्रिंट, ऐसे करके ही आए, ठीक है, एफ वन डॉट डिनोमिनेटर। तो एक बार ये चला के दिखाता हूँ मैं आपको, इसी को रन करेंगे एक बार यार, तो देखो थ्री बाई सेवन आ गया, ठीक है। ऐसे ही मैं दूसरा फ्रैक्शन भी बना सकता हूँ यार, यहाँ पे बहुत ही सिंपल है। इसी को मान लो एक दूसरा फ्रैक्शन बना लेते हैं हम यार एफ टू, और इसमें हम दे देते हैं मान लो सेवन बाई थ्री, कुछ भी दे सकते हो यार आप, राइट। एंड फिर हम इसको प्रिंट करा देते हैं यार, ये लो, तो ये देखो ऐसे प्रिंट होके आ जाएगा three by seven, seven by three बन गए हमारे फ्रैक्शंस। काफ़ी सिंपल था, कोई मेहनत नहीं की हमने, सिर्फ न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, एक छोटा सा कंस्ट्रक्टर, ज़्यादा कुछ अभी गेटर सेटर हमने बनाया नहीं है। अब मैं चाहता हूँ कि यार मैं एक फंक्शन बनाऊँ, ठीक है। एक फंक्शन क्या बनाऊँ, सबसे पहले फंक्शन हम बना लेते हैं या तो सिंप्लीफाई, ठीक है, सिंप्लीफाई फंक्शन बनाते हैं कि अगर मान लो मेरे को फ्रैक्शन मैंने दे रखा होता ये कुछ, कि मैं लिखता कि seven by twenty one, this is basically one by three, cut के वन बाई थ्री आ जाएगा। अब मैं चाहता हूँ कि मेरा fraction F one one by three बन जाए, तो ये देखो अगर मैं नॉर्मली प्रिंट करूँ तो देखो seven by twenty one print आ गया। अब मैं चाहता हूँ कि एक तो सेवन बाई ट्वेंटी वन तो मैं ऐसे प्रिंट करूँ इसको, बट इसके बाद एक बार इस फ्रैक्शन एफ टू को कमेंट कर देते हैं, इसी की ध्यान देते हैं। नॉर्मली प्रिंट करूँ सेवन बाई ट्वेंटी वन, फिर मैं एक फंक्शन लगा दूँ, फॉर एग्जाम्पल एफ वन को मैं सिंप्लीफाई कर दूँ, एफ वन को बस मैं सिंप्लीफाई कर दूँ, ऐसा एक फंक्शन चल जाए जिसके बाद अगर मैं इसको प्रिंट करूँ सेम चीज़ को तो आंसर मेरा वन बाय थ्री आए। तो इसको कैसे करेंगे, एक फंक्शन बनाना पड़ेगा। ये देखो, ये हमें खुद से बोलता भी है। देखो अगर मैं यहाँ पे जाऊँगा ना, create method simplify in fraction in fraction, तो अब देखना, देखो अपने आप बन गया। <laughs> ठीक है, ये वैसे इंटेलिजे आइडिया का फीचर है, इसको एक बार हटाते हैं, खुद बना के देखेंगे हम। तो हम आ जाते हैं यार अपनी क्लास के अंदर। हमारी क्लास ये है पब्लिक क्लास फ्रैक्शन। ठीक है, यहाँ पे हमने कंस्ट्रक्टर बना रखा है। अब एक काम करते हैं, इस फंक्शन को बनाते हैं जिसका हम नाम लिखते हैं पब्लिक, फिर यहाँ पे हम लिख देते हैं सिंप्लीफाई। ठीक है, सिंपल। ये क्या रिसीव करेगा यार, ये कुछ रिसीव नहीं करेगा क्योंकि मैं इस ऑब्जेक्ट का फंक्शन कॉल हो रहा है ना या फिर यहाँ पे ये, तो ये कुछ रिसीव नहीं करेगा। यहाँ पे बस हम क्या करेंगे यार कि अगर सिंप्लीफाई देखो कब होगा कोई भी फ्रैक्शन, इधर देखो, अगर मान लो मेरा एक फ्रैक्शन है सेवन बाय ट्वेंटी वन जो कि इक्विवेलेंट है वन बाई थ्री के, ये सिर्फ तब कट हो पाएगा जब मेरा जो न्यूमरेटर है या मान लो जो डिनोमिनेटर है, एक बारी के लिए तो ये मान लेते हैं कि मेरा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है, ठीक है, वैसे इस बड़ा भी हो सकता है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, लेकिन अगर कुछ भी ऐसा सीन हो रहा है तो जब ये आपस में डिविजिबल होंगे, जब डिनोमिनेटर, ठीक है, मॉड्यूलस न्यूमरेटर, ठीक है, is equal to equal to zero, ये हम तब कंसिडर करेंगे जब मेरा न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर से। तो मैं क्या करूंगा, इससे इसको डिवाइड कर दूंगा, अगर ये डिविजिबल होंगे तो ठीक है। तो यहाँ पे देखना दो चीज़ें, हम यहाँ पे दो वो रख लेते हैं, अगर मेरा जो न्यूमरेटर है, और ऑफ कोर्स ये जो न्यूमरेटर है ये उस ऑब्जेक्ट के न्यूमरेटर की ही बात हो रही होगी, अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है तो उस केस में हम क्या करेंगे, पहले तो चेक करेंगे कि भाई क्या मेरा डिनोमिनेटर को अगर मैं डिवाइड कर दूं न्यूमरेटर से मॉड्यूलस से, तो क्या ज़ीरो के बराबर आ रहा है, मतलब जैसे ट्वेंटी वन को मैं सेवन से डिवाइड कर दूं तो ज़ीरो आ रहा है, हाँ। अगर ऐसा भी हो रहा है मेरा तो सिंपल आप एक इसमें क्या काम कर सकते हो, ध्यान रखना, अब ज़रूरी नहीं है ये सिंप्लीफाई फंक्शन हमेशा काम करे, मैं आपको समझाऊंगा ये थोड़ी सी गलत काम करेगा, पर पहले गलत काम देखते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या काम करेंगे, हम उसके न्यूमरेटर को तो वन सेट कर देंगे और डिनोमिनेटर को हम सेट कर देंगे, ये बाद में करेंगे, I am so sorry. सबसे पहले डिनोमिनेटर को हम सेट कर देंगे क्या, डिनोमिनेटर डिवाइडेड बाय न्यूमरेटर, और फिर न्यूमरेटर को हम वन सेट कर देंगे। हल्की सी मैथ्स लग रही है, ज़्यादा कुछ नहीं हो रहा, ठीक है। एक बार के लिए यही देखते हैं, एक बार रन करके देखते हैं यार। तो ये देखो invalid method declaration return type required. अच्छा ठीक है भाई, हमने कुछ एक तो वो नहीं दिया यार, टाइप ही नहीं दिया, वॉइड, ये लो भाई, ठीक है, अब सही चल जाएगा। देखो seven by twenty one, one by three, इन दोनों दोनों चीज़ों को ही प्रिंट किया है, तो हो गया सिंप्लीफाई। लेकिन ये सिंप्लीफाई हर बार काम नहीं करेगा हमारा। पहली बात तो हमने अभी सिर्फ न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से छोटा करके देखा है, और दूसरी बात, अब मान लीजिए कि हमारे पास कुछ ऐसी चीज़ें आ रही हैं, ठीक है, हमने अजीबो-गरीब केसेस तो देखे ही नहीं यार यहाँ पे, राइट। मान लीजिए हमारे पास आ रहा है यहाँ पे फोर्टीन ठीक है, टू इंटू मैंने सेवन कर दिया और three into seven twenty one, ठीक है, ये आ रहा है मेरा। अब देखो फोर्टीन बाई ट्वेंटी वन को भी तो मैं लिखूंगा यार, सेवन से डिवाइड अगर करता हूँ तो टू बाई थ्री बनता है, ये लोएस्ट फॉर्म इसकी ये है। लेकिन इस केस के हिसाब से तो मैं चेक कर रहा हूँ क्या डिनोमिनेटर बाय न्यूमरेटर जीरो के बराबर आ रहा है, नहीं भाई नहीं आ रहा, बट सिंप्लीफाई तो मुझे करना है इस फ्रैक्शन को, सिंप्लीफाई तो करना है। सिंप्लीफाई हम हमेशा कैसे करते हैं फ्रैक्शन को, थोड़ी सी यहाँ पे बेसिक मैथ्स आपको बता रहा हूँ। इन दोनों नंबर्स का जो भी एच सी एफ आता है ना यार, उससे डिवाइड कर दो दोनों को, हमेशा सिंप्लीफाइड मिल जाएगा, हमेशा सिंप्लीफाइड मिल जाएगा। कभी भी कोई फ्रैक्शन ए बाय बी है तो जो H C F of A B है, न्यूमरेटर को भी इससे डिवाइड कर दो, डिनोमिनेटर को भी इससे कर दो, आपको अपना सिंप्लीफाइड फ्रैक्शन हमेशा मिल जाएगा। जैसे कि 21 और 14 का एच सी एफ मेरा यहाँ पे 7 है, ठीक है। तो ऐसे करे, करोगे आप तो हमेशा आपका आंसर आ जाएगा। और इसमें आपको ये भी ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है कि मान लो आपका 35 बाई ट्वेंटी एट दे रखा है तो ये भी सिंप्लीफाई होके बन जाएगा मेरा फाइव बाई फोर। इसमें आपको ये देखने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा है या नहीं, सिंपल बस आपको क्या काम करना है, दोनों को अपने एच सी एफ से डिवाइड करना है। अगर आपके पास फ्रैक्शन पहले से ही ये है जिनका कोई एच सी एफ है ही नहीं, एच सी एफ वन है, तो कोई बात नहीं, दोनों का एच सी एफ वन आएगा, वन से वन को डिवाइड होगा तो सेम ही रहेगा, राइट। तो बड़ी सिंपल सी बात है। आप एक और काम कर सकते हो, इनफैक्ट जैसे ही आप फ्रैक्शन क्रिएट करते हो कंस्ट्रक्टर के अंदर ही सिंप्लीफाई कर दो। सारी चीज़ें दिखाते हैं, कुछ ज़्यादा हो सकता है आपको लग रहा हो अभी, ठीक है। तो सिंपल इसको हटाओ, सिंप्लीफाई में आपको सिंपल एक काम करना है और कुछ भी नहीं, कि सबसे पहले आपको यार एच सी एफ निकालना है दोनों चीज़ों का, उसको निकाल के रख लो। यहाँ पे लिख लो int H C F is equal to H C F या जी सी डी, हम एक फंक्शन बना देते हैं जी सी डी ऑफ हमारा ये न्यूमरेटर कॉमा डिनोमिनेटर, ठीक है। इन दोनों का जी, जी सी डी निकल जाएगा। और फिर सिंपल आप एक काम करोगे, न्यूमरेटर को भी डिवाइड कर दोगे अपने जी सी डी से और डिनोमिनेटर को भी डिवाइड कर दोगे, denominator is equal to denominator divided by G C D. देखो वेरी वेरी सिंपल। जैसे ये काम हो गया, हमारा फंक्शन सिंप्लीफाई हो चुका है। अब इस जी सी डी फंक्शन को भी यार हमें बनाना पड़ेगा कि यार ये जी सी डी क्या है यार। तो एक काम करते हैं, हम जी सी डी को तो बाहर बना लेते हैं, यहाँ पे बना लेते हैं, ठीक है, फ्रैक्शन क्लास में कि पब्लिक स्टैटिक इंट, क्योंकि एक इंटीजर मिलेगा मेरे को जी सी डी, और जो दो चीज़ों को वो लेगा मेरा इंट, यहाँ पे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, ठीक है। यहाँ पे दिस विस लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ ही अलग है। दो इनपुट्स ले रहा है और दोनों के मेरे को एच सी एफ निकाल के दे रहा है। अब यार एच सी एफ निकालने के वैसे तो काफ़ी सारे तरीके होते हैं, अगर आपने अभी तक पढ़ रखा हो। रिकर्स, रिकर्जन से भी हम वो चीज़ कर सकते हैं, सिंपल फॉर लूप से भी कर सकते हैं कि यार जो भी इनमें से छोटा नंबर है उससे डिवाइड डिवाइड करके बार बार देखते रहो, ठीक है। जैसे आप ये लिख सकते हो int min is equal to math डॉट मिन ऑफ, ठीक है, नम और डिनोमिनेटर। एंड फिर आप एक काम कर सकते हो, फॉर लूप उल्टा लगाना शुरू कर सकते हो, for int I is equal to min, फिर I greater than equal to one, फिर आई माइनस माइनस। और आप सिंपल एक काम कर सकते हो कि यहाँ पे लिख सकते हो कि अगर मेरा क्या कहते हैं दोनों चीज़ें numerator modulus minimum equal to equal to zero and and denominator modulus minimum नहीं I, denominator modulus I equal to equal to zero, तो आप सीधा रिटर्न कर सकते हो आई को, आई मेरा एच सी एफ रहेगा, ठीक है। और वन तो ऑब्वियसली हमेशा डिविजिबल होगा ही। एंड यहाँ पे भी एक बार लिख देते हैं हम रिटर्न मिन लिख देते हैं एट the end, ऑल्दो ये हमेशा हमेशा रिटर्न होने वाला है क्योंकि वन हमेशा डिविजिबल मेरा रहेगा, ठीक है। इसका कोई लेना देना नहीं है, यहाँ से बस लिखना था हमें, तो देखो आ गया। एंड, uh, अच्छा यहाँ पे एच सी एफ लिखूंगा ना यार मैं, ये वेरिएबल मैंने क्रिएट किया है, राइट। सिंपल यार, पहले मैंने इसको कैलकुलेट कर दिया ताकि वैल्यूज चेंज ना हो, ध्यान रखना, ठीक है। एक वेरिएबल में रखा, देखो सिंप्लीफाई भी हो गया। अब एक बार करते हैं, रन करते हैं, ये देखो तो ये तो आएगा ही सेवन बाई ट्वेंटी वन। अब मान लो मैंने यहाँ दे रखा होता यार थर्टी फाइव, फिफ्टी थ्री भी नहीं, थर्टी फाइव बाई ट्वेंटी वन, तो सेवन से डिवाइड करोगे तो फाइव बाई थ्री आंसर आना चाहिए। तो अब देखना thirty five by twenty one और फाइव बाई थ्री, पहले तो यही एज इट इज प्रिंट हो गया, फिर जब सिंप्लीफाई किया तो बिल्कुल सही प्रिंट हो रहा है। एच सी एफ का ये इतना अच्छा तरीका नहीं था वैसे तो, आप लॉग इन कॉम्प्लेक्सिटी में भी कर सकते हो, उसको खुद करना, बार बार डिवाइड करना यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम से, ठीक है, उससे भी आप एच सी एफ निकाल सकते हो हमेशा। एनीवेज यार आपने देख लिया सिंप्लीफाई कैसे करना है। अब हम क्या चाहते हैं कि जैसे ही मैं फ्रैक्शन एफ वन को क्रिएट करूँ उसी समय वो सिंप्लीफाई भी हो जाए, ठीक है, without doing this F one dot simplify every single time. मैं नहीं चाहता है बार बार करूँ। तो आप सिंपल एक काम करो ना यार, आप सिंपल एक काम करो, यहीं की यहीं आप लिख दो यहाँ पे क्या कि सिंप्लीफाई भी हमेशा चल जाए, मतलब जैसे ही मेरा कंस्ट्रक्टर चले, कंस्ट्रक्टर चलने का ही मतलब है कि हमारा फ्रैक्शन बन गया, उसी समय वो सिंप्लीफाई हो जाए। अब देखना, अब अगर मैं सिंप्लीफाई ना भी करूं, ठीक है, तो भी दोनों बार सिंप्लीफाइड आंसर आएगा। ये देखो five by three, five by three, क्यों? क्योंकि जैसे ही मैंने thirty five by twenty one बनाया, कंस्ट्रक्टर में वो यहाँ पे गया, देखो न्यूमरेटर में तो थर्टी फाइव ट्वेंटी वन ही आया, लेकिन फिर वो वहीं की वहीं सिंप्लीफाई हर समय हो गया, ठीक है। बहुत ही बढ़िया यार, ये सारी चीज़ें हमने मस्त मस्त देख लिया। अब एक बार देखते हैं कि दो फ्रैक्शंस को मुझे ऐड करना है और एक तीसरे फ्रैक्शन में स्टोर करना है, तो कैसे किया जाएगा, चलिए उसकी तरफ देखते हैं, ठीक है। मान लो कि एक फ्रैक्शन तो मेरा यही बन गया, इनको एक बार हटा देते हैं, थर्टी फाइव बाई ट्वेंटी वन, और अगर मान लो अब मेरा दूसरा फ्रैक्शन बनता है ये, ठीक है, मेरा दूसरा फ्रैक्शन बनता है कुछ ऐसा जिसको मैं ले रहा हूँ सेवन बाई थ्री, हमें कोई दोनों ऐड करने हैं, आता होगा कुछ भी आंसर। अब एक तो मेरे को वो दोनों ऐड भी करने हैं और वो फिर एक नए फ्रैक्शन के अंदर मुझे स्टोर करना है, ठीक है, एक नए फ्रैक्शन में, ये दोनों तो ऐसे ही रहे, एक नए एफ थ्री फ्रैक्शन में स्टोर हो। तो मैं कुछ ऐसा लिख सकता हूँ, fraction F three is equal to add addition, एक फंक्शन बना दूंगा, ठीक है, ऐड ऑफ क्या, एफ वन और एफ टू। बट ये मेरे को एक नया यहाँ पे फंक्शन बनाना पड़ेगा, उसको कैसे करेंगे यार, add F one F two कैसे हो जाएगा, चलिए इस बात को देखते हैं। एक नया हमें फंक्शन बनाना पड़ेगा ना जो कि सारी चीज़ें हमारी रिसीव कर सके, ठीक है। तो एक नया फंक्शन बना लेते हैं। वैसे तो यार आप यहाँ भी बना सकते थे, लेकिन हम बनाएंगे बाहर, ठीक है, क्लास के बाहर, इस क्लास के बाहर। तो हम लिख लेते हैं यार पब्लिक स्टैटिक, फिर इंट नहीं, रिटर्न टाइप क्या होगा ध्यान रखना, क्योंकि फ्रैक्शन में स्टोर कर रहा हूँ इस पूरे फंक्शन को, तो मेरा रिटर्न टाइप भी फ्रैक्शन होगा। तो यहाँ लिखना फ्रैक्शन, देखो हो सकता है रिटर्न टाइप बिल्कुल फ्रैक्शन, एंड इसका नाम रख देते हैं ऐड, ठीक है। ये रिसीव करेगा दो फ्रैक्शंस को, मान लेते हैं एफ वन और एफ टू को रिसीव किया, एंड फिर इन दोनों को हमारे इस फ्रैक्शन में ऐड करके नया फ्रैक्शन बन जाएगा। तो कैसे किया जाएगा यार ये सब, इधर आ जाते हैं देखते हैं। मान लो आपके पास दो फ्रैक्शन है, सेवन बाई थ्री और थ्री बाई सेवन। ये है मेरा फ्रैक्शन वन, ये है मेरा फ्रैक्शन टू, मेरे को इसका आंसर फ्रैक्शन थ्री में स्टोर करना है। तो एक बात बताओ, फ्रैक्शन थ्री का सबसे पहले तो डिनोमिनेटर क्या होगा? अगर यूजुअली मेरे को एक तो एलसीएम वेलसीएम ले सकता हूँ, बट अगर मेरे को नॉर्मली ऐड करने हैं कोई भी दो फ्रैक्शन, तो आप सिंपल एक काम कर सकते हो, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है, इन दोनों के डिनोमिनेटर्स को मल्टीप्लाई कर सकते हो, और ऊपर जाएगा क्या, दूसरे वाले का डिनोमिनेटर इंटू पहले वाले का न्यूमरेटर प्लस पहले दूसरे वाले पहले वाले का डिनोमिनेटर इंटू दूसरे वाले का न्यूमरेटर, फिर ये बन जाएगा हमारा जो भी आंसर आएगा फ्रैक्शन। लास्ट में आप इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, राइट। तो क्या चीज़ होगी हमारे यहाँ पे, देखो एफ थ्री का यहाँ ध्यान देना, जो हमारा फ्रैक्शन बनेगा, एक काम करते हैं यहाँ पे एक नया, यहाँ भी एक फ्रैक्शन बना लेते हैं, ठीक है, फ्रैक्शन, इसका नाम भी देते हैं F three is equal to new fraction, ठीक है। अभी इसको खाली छोड़ देते हैं, इसके अंदर हम कुछ नहीं दे रहे, ठीक है, क्योंकि हम देना चाह नहीं रहे। यहाँ पे एक नए हम वेरिएबल बनाएंगे, इनफैक्ट हम एक काम करेंगे, इसको बाद में बना देते हैं। वैसे तो आप नया नया कंस्ट्रक्टर दे सकते हो, ठीक है। सीधा सीधा एक काम करते हैं, सबसे पहले एक वेरिएबल बनाते हैं इंट न्यूमरेटर, ठीक है, numerator of the new fraction that we want. Numerator क्या होता था यार हमारा, पहले वाले का न्यूमरेटर इंटू दूसरे वाले का डिनोमिनेटर, तो यानी कि F one dot numerator into F two dot denominator, right, simple, plus F one dot denominator into F two dot numerator, right. और हम एक नया वेरिएबल बना देते हैं int denominator is equal to, ये बड़ा सिंपल होता है, दोनों के डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि F one dot denominator into F two dot denominator, simple बन गया। एंड जैसे ही मेरे पास ये दोनों नंबर्स ही आ गए उसको यहाँ पे डाल दो यार, F three is equal to new fraction numerator comma denominator, and ये अपने आप सिंप्लीफाई हो जाएगा क्योंकि अब मैं इसको कंस्ट्रक्टर के थ्रू बना रहा हूँ। एट द एंड जैसे ही मैंने बनाया लास्ट में इसी को रिटर्न कर दो, ठीक है, लास्ट में इसी को रिटर्न कर दो, रिटर्न एफ थ्री, हो गया हमारा काम, राइट। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ यार, यहाँ पे रन करते हैं। पहले तो ये दोनों फ्रैक्शंस है मेरे, ठीक है, इन दोनों को हम प्रिंट भी करा देते हैं यार। साउट, अच्छा पूरा लिखना पड़ेगा मेरे को यार, चलो कोई नहीं यार। F one dot numerator plus plus F one dot denominator, ठीक है, कंट्रोल सी कंट्रोल we और अपना लास्ट में भी कंट्रोल कर देते हैं, तीसरा फ्रैक्शन प्रिंट कर देते हैं। बहुत बढ़िया, रन करते हैं। तो ये देखो पहले मैंने लिखा फाइव बाई थ्री, फिर मैंने लिखा सेवन बाई थ्री, दोनों को ऐड करूंगा तो आंसर आ जाएगा ट्वेल्व बाई थ्री, लेकिन ट्वेल्व बाई थ्री को मैं अगर काट दूंगा तो फोर बाई वन आंसर आएगा, ठीक है। तो सीधा उसने फोर बाई वन इसमें आंसर दे दिया। तो हम देखो ऐसे ऐड कर सकते हैं यार। अब ऐसे ही यार आप दो फ्रैक्शंस को मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, सिंपल, बहुत सेम टू सेम जो ये ऐड वाला फंक्शन बनाया था इसको कॉपी करो, यहाँ पेस्ट करो, ऐड की जगह लिख दो मल, ठीक है, मल्टीप्लाई या कुछ भी, मल्टीप्लाई पूरा ही लिख दो यार। दो फ्रैक्शंस मिलेंगे मेरे को। अब हमारा मल्टीप्लिकेशन जब होती है तो क्या होता है, दोनों का मल्टीप्लिकेशन ऊपर, दोनों का मल्टीप्लिकेशन नीचे, बहुत ही सिंपल सी बात। तो मेरा डिनोमिनेटर तो यही रहेगा, अब मेरा जो न्यूमरेटर है वो क्या रहेगा, F one dot numerator into F two dot numerator, that's it. इसको हटाओ, सिंपल मल्टीप्लिकेशन ऐसे होती है। फिर हम नया फ्रैक्शन बना देंगे, इसमें ये सब डाल देंगे और इसको रिटर्न कर देंगे, ठीक है। चाहे तो आपको करके दिखाता हूँ। अब मान लो मेरे को इसकी मल्टीप्लिकेशन चाहिए थी, तो देखो मल्टीप्लाई एफ वन एफ टू, तो five by three into seven by three मेरे को आंसर कितना दे देगा यार, five into seven thirty five by nine. Run करते हैं, लो भाई आ गया, ठीक है। ऐसे ही आप यार माइनस भी कर सकते हो। इसका आप खुद अभी इसको एज ए होमवर्क रखो कि आपको डिवाइड वाली चीज़ें और क्या कहते हैं सब्ट्रैक्ट वाली जो चीज़ें हैं उनके भी आपको फंक्शन बनाने हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने ऐड और मल्टीप्लाई वाले फंक्शन बना रखे हैं। काफ़ी सिंपल है फ्रैक्शन क्लास, कुछ है नहीं इसमें। आई होप यार ये सारी चीज़ें आप समझ रहे होंगे, ठीक है। अब अच्छा, अगर मान लो एक आपके लिए यार मैं चैलेंज रखता हूँ यहाँ पे कि आपको दो फ्रैक्शन दे रखे हैं, एक तो फ्रैक्शन एफ वन दे रखा है एक ऑब्जेक्ट जिसके अंदर अपना न्यूमरेटर डिनोमिनेटर है, एक आपको एफ टू दे रखा है। अब आपको एक फंक्शन बनाना है दूसरा, ऐड टू नाम का फंक्शन बना दो, जिसमें मैं एफ वन पास करूँगा, एफ टू पास करूँगा। इस फंक्शन से होगा क्या, इस फंक्शन एक वॉइड टाइप का फंक्शन होगा, इस फंक्शन से एफ वन के अंदर रिजल्ट स्टोर हो जाएगा। मतलब अगर मेरा F one seven by three था, F two three by five, दोनों को जब मैंने ऐड वैड किया था तो आंसर जो भी मेरा आया था, राइट, ये वाला, ये एफ थ्री में स्टोर ना हो, ये एफ वन के अंदर ही स्टोर हो जाए। ये थोड़ा सा चैलेंजिंग है, हल्का सा, इसको आप खुद ट्राई करना, ठीक है, मज़ा आ जाएगा आपको, राइट। आगे बढ़ते हैं यार, आज का थोड़ा सा एक लास्ट टॉपिक देखते हैं, इसको भी मैं आपको बोलूँगा कि खुद ही ट्राई करना है इस चीज़ को, बट करते हैं इसको। अब देखो यहाँ पे ना यार, आज के lecture में अगर आपको थोड़ा सा वो हो, ठीक है, thank you slide से पहले, ये तो हम करेंगे ही, खुद की एरे लिस्ट बनाएंगे। कुछ कुछ यार हमारे टॉपिक्स है, जैसे कि आप सोच रहे होगे कि यार फोर पिलर्स ऑफ OOPS कहाँ है, ठीक है भाई, पॉलीमॉर्फिज्म, एनकैप्सुलेशन, एब्स्ट्रैक्शन, ठीक है, एक और होता था इनहेरिटेंस, ये सब कहाँ है। फिर हमारा exceptional handling, exception handling sorry, फिर हो गया हमारा इंटरफेसेस, राइट। तो ये सारी की सारी चीज़ें यार आपका एक नया OOPS का lecture होगा, OOPS टू, जो कि अभी नहीं आएगा। इस OOPS के lecture के बाद लिंक लिस्ट शुरू होगा, फिर स्टैक्स, क्यूज। अब ये जो थ्योरेटिकल पार्ट है ना, ये आपके कोडिंग राउंड में काम का नहीं आता, बिल्कुल नहीं, लेकिन इंटरव्यूज़ में आपसे ज़रूर इनकी थ्योरी पूछी जाती है और हमेशा पूछी जाएगी ऑलमोस्ट इंटरव्यूज़ के अंदर, राइट। तो ये हम आपको डीपी और ग्राफ के भी बाद कराएंगे। वजह मैं आपको साफ साफ समझा देता हूँ। अगर मैं अभी आपको ये थ्योरी करा दूँ, तीन महीने में आप वैसे ही भूल जाओगे, कोई फ़ायदा नहीं है, और वापस से आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, ये नहीं है कि थोड़ा सा रिवाइज कर लिया, ठीक है। तो इसको आप हमेशा इंटरव्यू से पहले पढ़ो, हमेशा, this is very very important. तो उससे जस्ट पहले पढ़ो, क्योंकि थ्योरेटिकल चीज़ है और क्योंकि इसका लेना देना नहीं है लिंक लिस्ट के साथ, पर जो आज मैं पढ़ा रहा हूँ उसका लेना देना ज़रूर है, क्लास बना के सारी चीज़ें करके, ठीक है। तो करते हैं यार आज अपना लास्ट क्वेश्चन, फिर ख़त्म कर देंगे इस lecture को। Make your own array list. Array list क्या होता था? जैसे सी प्लस प्लस में वेक्टर होता है, यहाँ पे एरे लिस्ट क्या होता था? डायनामिक एरे बोलते थे हम इसको, ठीक है, डायनामिक एरे मतलब कि जो ग्रो होता है मेरा एरे। अब एरे में क्या प्रॉब्लम होती थी, एक एरे का साइज यार फिक्स रहता था, लेकिन एरे लिस्ट में क्या होता था कि हम बार बार और ऐड करते रहते थे, ए डॉट गेट, ये सारे फंक्शंस को यूज़ करते थे हम, राइट। एक बार आते हैं एरे लिस्ट के ऊपर, इंटरनल एरे लिस्ट जो हमारी बनी हुई है, एरे लिस्ट डॉट Java, ठीक है, एक नई फाइल बना ली हमने। इधर देखिए, मान लो हमें एक नई एरे लिस्ट बनानी होती थी तो हम क्या करते थे, पी एस वी एम कर लिया, बड़ा सिंपल, हम लिखते थे ऐसे एरे लिस्ट आपको आई होप याद हो यार ये कैपिटल में ऐसे। फिर यहाँ पे मैं कंप्लीट इंटीजर लिखूंगा A R R is equal to new array list, ठीक है, हो गया भाई। और एक इंपोर्ट स्टेटमेंट भी अपने आप आ गई, क्योंकि अपने आप से ये करता नहीं है कुछ काम, ठीक है। इनफैक्ट आप इसको हटा के यार ये लो, सब कुछ इंपोर्ट हो जाएगा, राइट। तो एक एरे लिस्ट बन गई मेरी। अब अगर मैं इसमें साइज़ ना भी दूं पहले से कोई, तो मैं बार बार इसमें एरे ए डॉट मतलब ऐड कर सकता था बार बार, ठीक है। अगर मैं करूँ A R R dot add function, यहाँ पे अलग अलग फंक्शन होते थे, स्क्वायर ब्रैकेट से हम नहीं रिट्रीव कर सकते थे वैल्यू को, फेच नहीं कर सकते थे। जैसे मैं करूँ वन, फिर अगर मैं इसी को टेपते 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 बार बार ये करते रहूँ, ठीक है, मैं यहाँ डाल दूँ टू, मैं यहाँ डाल दूँ नाइन, मैं यहाँ डाल दूँ थ्री, ठीक है, तो एक एरे लिस्ट बन गई पूरी की पूरी। और अगर मैं इसको ऐसे ही प्रिंट कराना है तो मैं डायरेक्टली भी आई थिंक प्रिंट करा सकता हूँ। यस, Java में है ये फंक्शनैलिटी, ये देखो, देखो पूरी एरे लिस्ट मेरी प्रिंट भी हो गई। अब ये ग्रो करते जा रही है, चाहे मैं इसमें स्टार्टिंग में चार साइज़ दे दूँ, कुछ भी दे दूँ, तो बाद में भी मैं ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर मैंने चार साइज़ दे दिया इसको, देखो लिखा आ गया इनिशियल कैपेसिटी, फिर मैंने ये चार चीज़ें दे दी ऑफकोर्स, लेकिन अगर मैं इसके अलावा भी लिखूँ A R R dot add two, तो कोई एरर नहीं आएगा। और देखो पांचों चीज़ें प्रिंट हो जाएगी, ये देखो पाँच। एंड इसके बाद चाहे तो अगर मैं ये प्रिंट करा के देखूँ पहले कि system dot out A R R dot size, देखो ये भी ऑप्शन आ जाएगा, सेट नहीं, तो देखो सारी चीज़ें आ गई। अब साइज़ पाँच हो जाएगा, ये देखो फाइव। तो एरे लिस्ट ग्रो कर सकती थी। अब ये ग्रो करती क्या थी, इसको हम थोड़ा सा इंटरनली खुद से कोई एरे लिस्ट बना सकते हैं using arrays and using our concept of new data type class. Definitely हम ये काम कर सकते हैं। कैसे? सबसे पहले तो कुछ स्टेप्स देख लेते हैं कि हम क्या करेंगे। देखो कंप्यूटर्स में एरे लिस्ट कैसे काम करती है मैं आपको ये समझाता हूँ। मान लो आपने इनिशियल कैपेसिटी एरे लिस्ट की चार दे दिया साइज, ठीक है, या आपने साइज दे दिया एक बार के लिए दस, तो ये करता क्या है, जैसे ही हमारा साइज फुल हो जाता है ये अपना साइज डबल कर लेता है, ठीक है। एक बार के लिए चार ही ले लेते हैं, मान लो साइज चार है, अब मैंने अपने एरे में भर दिया, वैल्यूज डाल दिए मैंने टू फोर वन थ्री कुछ भी, जैसे ही चारों भर दिए मैंने अपना फोर्थ स्पॉट भी भर दिया, मतलब इंडेक्स थ्री, तो अपने आप एरे लिस्ट क्या करेगा, इनिशियली साइज चार का मतलब ये था कि इतने चार साइज का एक एरे बन गया था, इंटरनली एरे ही होता है। जैसे ही ये भर गया पूरा, तो ये क्या करेगा कि सबसे पहले तो हमने ये एलिमेंट्स जब डाले तो कुछ ऐसा हुआ, पर जब ये भरा तो भरते ही ये क्या करेगा, एक नया एरे बनाएगा इससे डबल साइज का, आठ साइज का, अगर चार है तो आठ, ठीक है, आठ साइज का एक नया एरे बनाएगा और कॉपी पेस्ट कर देगा इन सारे एलिमेंट्स को, ठीक है, और फिर इसको उड़ा देगा, फिर इस पुराने एरे को उड़ा देगा, और जो हमारी एरे लिस्ट है वो ये है, समझ रहे हो। फिर अगर मैं करता हूँ A R R dot add, तो यहाँ पे वैल्यू जाएगी, यहाँ वैल्यू, यहाँ वैल्यू, यहाँ वैल्यू, जैसे ये भर जाएगा तो क्या करेगा, एक नया एरे बनाएगा इससे डबल साइज का, ठीक है, ऐसे काम करती है हमारी एरे लिस्ट। इन सबको कॉपी पेस्ट कर देगा पहले यहाँ, फिर इसमें काम होगा, इसको उड़ा देगा। ठीक है, तो इसी बेसिस पे क्या हम एक नया अपना खुद का एरे लिस्ट बना सकते हैं? और जो उसके फंक्शंस होते हैं, जैसे एरे लिस्ट के फंक्शन इसलिए कुछ ऐसे होते हैं कि अगर मैं करता हूँ A R R dot add, ठीक है, फिर मैं करता हूँ A R R dot get, get में यहाँ पे मैं इंडेक्स डालता हूँ, राइट। बहुत सारे फंक्शन होते हैं यहाँ पे, देखो मैं खुद अगर लिखने की कोशिश करूँ ए आर आर डॉट, ये देखो ऐड सेट भी कर सकते हैं हम, ठीक है, किसी वैल्यू को चेंज कर सकते हैं यहाँ पे, बीच में भी हम वैल्यू डाल सकते हैं, ठीक है, इंट इंडेक्स इसका मतलब ये है, ठीक है, गेट हो सकता है हमारा, ठीक है यार, यहाँ पे कितनी सारी चीज़ें हैं हमारी, राइट। तो ये देखो कितने सारे, इनफैक्ट मतलब बहुत सारे ऑब्जेक्ट वो है फंक्शंस, हम इतने यूज़ नहीं करने वाले यार ऑफ कोर्स, राइट। इनफैक्ट अगर हमें चेंज करना हो तो हम ये कर सकते हैं A R R dot get, ठीक है, गेट टू, अगर मान लो गेट ज़ीरो, तो क्या हम इसको चेंज कर सकते हैं वैल्यू वन में? तो देखो ऐसे एरर आ जाएगा, लेकिन अगर मैं यहाँ पे कर दूँ सेट, ठीक है, सेट में भी कुछ और डालना होगा हमें, एक सेकेंड, देखो इंट इंडेक्स इंटीजर एलिमेंट यहीं की यहीं काम होगा। तो सेट करना है मेरे को, मान लो तो फर्स्ट इंडेक्स पे, हमारा फर्स्ट इंडेक्स पे टू पड़ा है, मेरे को ट्वेंटी डालना है, देखो आप देखना यहाँ पे ट्वेंटी आ जाएगा, ये देखो, ठीक है। तो बहुत सारी फंक्शनैलिटीज़ है। अब इन्हीं फंक्शनैलिटीज़ को क्या हम क्लास के थ्रू बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं। अभी हम एक बेसिक सी एरे लिस्ट बना के देखते हैं, ज़्यादा नहीं, आ, इतना हमें काम ऑफ कोर्स आएगा नहीं, ये बस आपको सिखाने के लिए कि कैसे काम हो रहा है, ठीक है। तो आ जाते हैं इसी के अंदर बना लेते हैं यार हमारी अपनी क्या खुद की एरे लिस्ट। तो यहाँ लिखते हैं पब्लिक स्टैटिक क्लास, क्लास का नाम एरे लिस्ट ही देंगे और ऐसे कैपिटल में ही दे देते हैं खुद की एरे लिस्ट का हमारा नाम। एक काम करते हैं, इसका नाम हम दूसरा दे देते हैं, ए एल लिख देते हैं, या सिर्फ हम स्मॉल में लिख लेते हैं क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता, तो हम या फिर ऐसे में देखो इस एल को कैपिटल नहीं कर रहा, और इसके अंदर हम कुछ प्रॉपर्टीज डाल देते हैं अपनी, राइट। अब एरे लिस्ट मेरी बनेगी कैसे? जैसे ही मैं एक नई एरे लिस्ट बनाता हूँ, जैसे मान लो अब मैंने ये अब एक नया वो बना दिया यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप, तो मैं सबसे पहले डिक्लेयर कैसे करता था? मैं सबसे पहले नाम लिखता था उसका एरे लिस्ट, फिर मैं कुछ भी यहाँ पे लिखूंगा ऑब्जेक्ट का नाम, मान लो A R R is equal to new array list, बन गई हमारी एक नई एरे लिस्ट। लेकिन अभी इसके अंदर कुछ भी है नहीं, अभी बस हम ऐसे ही हवा में उड़ रहे हैं <laughs> इसके अंदर कुछ भी अवेलेबल नहीं है अभी। तो कैसे डालेंगे? तो सबसे पहले हम एक बारी के लिए ये मान लेते हैं कि किसी भी एरे लिस्ट की हम एक इनिशियल कैपेसिटी रख लेते हैं एक बारी के लिए, विच इज़ कुछ भी रख सकते हो आप। मैं रख लेता हूँ कि जैसे ही मैं एरे लिस्ट बनाता हूँ तो एक पाँच साइज़ का एरे क्रिएट हो जाता है, ठीक है। तो जैसे ही मैंने ये बनाया तो मैं ये चाहता हूँ ये बनते ही पाँच साइज़ का एक एरे क्रिएट हो जाए, पाँच साइज़ का एक एरे क्रिएट हो जाए। तो क्या वो कंस्ट्रक्टर के थ्रू करूँगा मैं या क्या करूँगा, चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो इसके अंदर एक एरे बनाएंगे हम, जो इसका एक वो होगा int A R R is equal to new int, और यहाँ पे साइज़ देना पड़ेगा फाइव। तो जैसे ही मैंने एरे लिस्ट बना दी तो हर एरे लिस्ट को, हर इस बंदे को पाँच इसका भी एक्सेस मिल गया है। ठीक है यार, बहुत ही सिंपल यार। अब यहाँ पे हमें कुछ फंक्शंस बनाने पड़ेंगे, फिर हम बाद में देखते हैं एक बार के लिए कि हम ग्रो कैसे करें एरे लिस्ट को, वो थोड़ा अच्छा टास्क है। अभी के लिए बस इस टास्क को देखते हैं कि कैसे हम एरे के एलिमेंट को गेट कर सकते हैं या उसमें कुछ सेट कर सकते हैं, ठीक है, खुद के एरे बना के। तो एक बार देखते हैं कि हम एरे के एलिमेंट को गेट कैसे करेंगे यहाँ पे। तो सिंपल सा यहाँ पे गेट नहीं, सबसे सबसे पहले हम ए डॉट ऐड फंक्शनैलिटी बना लेते हैं। मान लो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ A R R dot add two, तो मैं चाहता हूँ पहले इंडेक्स में टू ऐड हो जाए उस पर्टिकुलर इंडेक्स में जहाँ पे अब हम भी खड़े हैं। वो कैसे डिसाइड होगा, चलिए उसको देखते हैं। उसके लिए हमें एक इंडेक्स भी रखना पड़ेगा यहाँ पे, इंट इंडेक्स या इंट आप कह सकते हो साइज, दोनों सेम काम कर लेंगे। हम एक साइज डिक्लेयर कर लेते हैं, राइट। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक अगर मैं फंक्शन बनाऊँ पब्लिक, ठीक है, और यहाँ पे हम लिख दें ऐड कर रहा हूँ ना मैं, तो वॉइड ऐड, ठीक है, और यहाँ पे हम लिख देंगे इंट एलिमेंट, जो यहाँ पे मैं दे रहा हूँ। बहुत बढ़िया, हमने एलिमेंट दिया। जैसे ही एलिमेंट आया तो हम चाहेंगे कि हमारे इस एरे के अंदर वो एलिमेंट ऐड हो जाए, किस पोजीशन पे, साइज इंडेक्स पे। तो इनिशियली हमने साइज को भी यहाँ पे जीरो दे देते हैं, वैसे तो जीरो अपने आप हो जाएगा। तो जैसे ही मैंने ऐड एलिमेंट लिखा तो इस यहाँ से होगा क्या, एरे ऑफ साइज के अंदर हमारा एलिमेंट आ जाएगा। बहुत सिंपल, ठीक है, सिंपल, और कोई यहाँ पे काम नहीं है। लेकिन जैसे ही मैंने एलिमेंट ऐड किया जीरोथ इंडेक्स पे, तो मैं चाहता हूँ इसके बाद ये वाला काम भी हो जाए भाई, ठीक है। आप डायरेक्टली यहाँ पे भी साइज प्लस प्लस लिख सकते थे, पोस्ट फिक्स हो जाता हो, ठीक है, पोस्ट इंक्रीमेंट, तो ये काम हो गया उसके बाद, ठीक है। तो एक बार हम करके देखते हैं यार, जैसे ही एरे ये ऐड किया हमने तो इसके अंदर हमारा ये आ गया। अब जैसे ही हम ये लिखते हैं A R R dot add one, तो अब क्या होगा, फर्स्ट इंडेक्स पे वन ऐड हो जाएगा, क्योंकि इंडेक्स भी अपने आप वो बढ़ चुका है। साइज मेरा एक तरीके से यार आप कह सकते हो इसको इंडेक्स ही लिख देते हैं ना यार, ठीक है, या आप कुछ भी लिख सकते हो। आप साइज को भी ऑफकोर्स हमेशा कैलकुलेट कर पाओगे, size is always index plus one. अब मान लो आपको अगर एरे का साइज निकालना है, ये देखो हम चाहते हैं हम प्रिंट करें S out A R R dot size, तो इसको कहाँ से लाए, एक फंक्शन बना लेते हैं यहीं पे पब्लिक इंट साइज नाम से, ठीक है, जो कि मेरा रिटर्न बस क्या कर रहा है, वो रिटर्न कर देगा इंडेक्स प्लस वन कह सकते हो आप हमेशा, ठीक है। अगर इंडेक्स मेरा यहाँ पे ज़ीरो है तो in fact index plus one क्यों रिटर्न करेगा मेरा, अगर इंडेक्स मेरा ज़ीरो है तो वन, ठीक है, बट एम्प्टी केसेस में वो एम्प्टी रिटर्न करेगा। ओके, तो एक काम करते हैं ना, अपना साइज़ भी हम खुद से ही बनाते रहते हैं यहीं पे, ठीक है।
साइज़ को एज अ फंक्शन लिखने की ज़रूरत नहीं है हमें, फंक्शन भी लिख सकते हैं वैसे तो, फंक्शन भी लिख लेते हैं। एक काम करते हैं, हम एक वेरिएबल बना लेते हैं इंट साइज़, इसको हम ज़ीरो से एक बारी के लिए इनिशियलाइज कर देते हैं, ठीक है। जैसे ही मैं कुछ इंडेक्स में भरूंगा तो मैं यार साइज़ को भी प्लस प्लस कर दूंगा, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। और यहाँ पे सिर्फ हम ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे करके भी, जैसे A R R dot length तो सिर्फ ये होती थी ना, तो वो इनफैक्ट ये होती थी, ठीक है। अब जैसे रन करते हैं तो टू आएगा आंसर, ये देखिए टू आ गया। क्यों? क्योंकि मैं दो एलिमेंट ऐड कर चुका हूँ। तो मैं साइज़ निकालना आ गया, बहुत सिंपल है। हमें यार ऐड करना आ गया ए आर आर में एलिमेंट, बहुत सिंपल है। लेकिन अब अगर मान लो ऐसा हुआ मैं इसमें दो दे देता इनिशियल कैपेसिटी, तो अब मैं तीसरा एलिमेंट ऐड नहीं कर सकता हूँ। यहाँ देखिए अगर मैं कोशिश करूँ A R R dot add करने की फाइव, तो देखो यहाँ पे नहीं हो पाएगा ये काम, एरर आ जाएगा एक, देखो आ गया एरर, ठीक है, इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड, क्योंकि मेरा एरे दो साइज़ का था वो भर गया। तो अब हमें यार ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी कि अगर मेरा जो एरे है वो भर जाए, जैसे इसमें मेरा साइज़ क्योंकि टू बन गया ना, तो भर जाए तो मैं एक काम करूँगा, मैं एक नया एरे बना दूंगा जिसमें सारे एलिमेंट्स मैं प्रीवियस वाले के कॉपी पेस्ट कर दूंगा, और वो जो नया एरे है वो करंट साइज से डबल साइज का एक एरे बन जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल हम एक काम करेंगे कि जब जब भी हम ऐड कर रहे हैं, ऐड करने से पहले जैसे ही मैं यहाँ पे ऐड करना शुरू कर रहा हूँ, मैं ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ, ये भर रहा हूँ, मैं पहले मैं चेक कर लूँगा कि क्या मेरा साइज़, ठीक है, अगर मेरा जो साइज़ है वो इस चीज़ से बड़ा हो जो कि मेरा करंट ये है, एरे का साइज़ हो गया मेरा करंट एरे का साइज़, उसको मैं यहाँ से ले सकता हूँ। If size is equal to equal to, जैसे बराबर भी अगर हो रहा है एक बारी के लिए, ठीक है, is equal to equal to A R R dot length, जैसे ही मेरा ये काम हो रहा है तो पहले मैं मेक श्योर करूँगा कि मेरा एरे एक नया एरे बन जाए, मेरा एरे एक नया एरे बन जाए जिसमें वो सारे एलिमेंट्स कॉपी पेस्ट हो लेकिन बड़े साइज़ का। तो मैं यहाँ पे सिंपल एक काम करूँगा, यहाँ ध्यान देना, इंट, बहुत ध्यान से एक चीज़ देना देखना बहुत, मैं पहले एक नया एरे बना देता हूँ, int B R R is equal to new int, जिसमें मैं ए आर आर का साइज़ दे देता हूँ, A R R dot length एक बारी के लिए, या सिंपल मैं लिख देता हूँ int B R R is equal to arrays, ये एक फंक्शन होता है यार, एरेज डॉट कॉपी ऑफ, हम सीधा यहाँ पे ए आर आर दे देंगे, ठीक है। मैंने इसकी कॉपी बना के यहाँ पे दे दी। इसमें शायद और भी पैरामीटर देने पड़ते हैं क्या हमें, कौन से पैरामीटर देने पड़ते हैं यार, चलो देखते हैं यार, ये तो परेशानी है। Int original int new length, ठीक है, तो ए आर आर और A R R dot length, ठीक है।
सिंपल हो गया। मैंने एक नया एरे बना दिया बी आर आर, जिसमें अभी के लिए ए आर आर दे दिया। ये मैंने जानबूझ के कर रहा हूँ क्योंकि अब मैं एरे को बना दूंगा एक ब्रांड न्यू एरे। अब मैं एरे को बना दूंगा एक ब्रांड न्यू एरे, यहाँ पे ध्यान रखना। इनफैक्ट मैं एक काम सिंपल ये भी कर सकता हूँ यार कि इसी के अंदर मैं एक काम करता हूँ, लेंथ को मैं टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। मैं एक नया ब्लैंक एरे बना दिया मैंने, लो, जिसमें मैंने पहले कॉपी कर दिया इसके एलिमेंट्स एरे के स्टार्टिंग के, इससे सीधा कॉपी हो गया एक लाइन से। एंड अब मैं सीधा क्या कर सकता हूँ यार, ए आर आर को बी आर आर की तरफ मैं पॉइंट करा सकता हूँ। ठीक है, मैं सिंपल ये लिख सकता हूँ A R R is equal to new int, ठीक है, और यहाँ पे डबल वाली साइज यानी कि ए आर आर डॉट या सीधा अपने बी आर आर की लेंथ, ठीक है, मैंने ये दे दी। एंड अब मैं लिख सकता हूँ A R R is equal to ये चीज़ एरेज डॉट कॉपी ऑफ, ठीक है, यहाँ से ध्यान देना मैंने क्या करके आ रहा हूँ, मैं यहाँ पे बी आर आर की कॉपी दे दी एंड यहाँ पे बी आर आर की लेंथ ही दूंगा, सिंपल डन। ठीक है, एक नया एरे बन गया मेरा। अब फिर सारी चीज़ें हुई, ठीक है, तो ये मेक श्योर कर रहा था कि मेरा एरे नया बनते रहे। अब रन करते हैं, अब सही चलेगा सब कुछ। तो देखो सब सही आ गया, टू आ रहा है आंसर, ठीक है। एंड अगर मैं साइज़ इसके बाद प्रिंट कराने की कोशिश करूँ तो देखो थ्री आ जाएगा अब size, two comma three. I hope यार आप समझ रहे होंगे कि कैसे मेरा एरे लिस्ट वर्क करता है, कि मैं नॉर्मल ऐड कर रहा हूँ, मैं एक, एक ही एरे बना रहा हूँ यहाँ पे सबसे पहले क्लास के अंदर। जैसे ही मेरा साइज़ भर जाता है, अगर मेरा साइज़ भर गया एरे की लेंथ के बराबर, तो मैं क्या करूँगा, एक नया एरे बना दूंगा जिसमें मैं सारे एलिमेंट्स कॉपी कर दूंगा अपने एग्जिस्टिंग एरे के, बट उसकी लेंथ मैं डबल दे दूंगा। इससे मेक श्योर होता है न्यू लेंथ आ गया, देखो लेंथ डबल दे दी। फिर मैंने कुछ नहीं किया क्योंकि मेरे को नाम देखो ए आर आर देना था, वो बी आर आर वाला नाम नहीं देना था मेरे को, राइट। तो मैंने क्या किया, उस ए आर आर को एक नाम से एक नया एरे बना दिया इस लेंथ का, एंड सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने कॉपी पेस्ट कर दी, ठीक है, एज सिंपल एज दैट। एक काम करते हैं, अगर Java में ये अलाउड है तो हम ये भी देख लेते हैं, क्या हम सीधा ये लिख सकते हैं और फिर रन करके देखते हैं, बिल्कुल चल रहा है। तो सिंपल आप ये कर सकते हो, ये भी करने की आपको ज़रूरत नहीं है यार, ठीक है। हम एक नया एरे बना रहे हैं सीधा सीधा बी आर आर नाम से, और फिर ए आर आर को उसका नाम, मतलब उसका नाम फिर ए आर आर रख दे रहे हैं, ठीक है। टेक्निकली ऐसा हो रहा है, राइट। ये जो ए आर आर है इसके अंदर नया एरे नहीं आ रहा, नए एरे का नाम ए आर आर हो रहा है, समझना इस बात को। तो यार ऐसे हम बना सकते हैं अपनी खुद की एरे लिस्ट। अब इसी में आप क्या कहते हैं वैल्यू को सेट करना भी देख सकते हो, ठीक है, वो भी बड़ा सिंपल है। मान लो आपको सेट करनी है, सेट वैल्यू इस इंडेक्स पे ये वैल्यू, तो वो फंक्शन भी आप डाल सकते हो। इधर देखो, अगर मैं करूँ ए आर आर डॉट सेट, सबसे पहले हम इंडेक्स दे देते हैं, मान लो जीरो एथ इंडेक्स पे मेरे को टेंथ वैल्यू डालनी है, तो इसके लिए मैं एक नया फंक्शन बनाऊंगा। यहाँ पे लिख लूँगा पब्लिक, ठीक है, वॉइड, यहाँ पे मैं लिखूँगा सेट, और दो चीज़ें जा रही है मेरी, सबसे पहले इंट इंडेक्स, फिर इंट वो वैल्यू रिसीव हो रही है मेरी। अब मैं सिंपल एक यहाँ पे क्या काम करूँगा कि भाई साहब एरे के अंदर, एरे के इस इंडेक्स पे मैं ये वाली वैल्यू दे दूंगा, बात ख़त्म। देखो अब एक बार वापस से अगर हम पूरा प्रिंट कराएंगे सब कुछ सही आ जाएगा, राइट। रन करेंगे कोई एरर नहीं आएगा, बहुत बढ़िया, राइट। तो हम ऐसे बना सकते हैं खुद की एक array list, which is basically nothing, बार बार नए एरेज बन रहे हैं। तो भाई आज की वीडियो के लिए यार इतना ही था, ठीक है भाई। डायनामिक एरे पढ़ लिया, सब कुछ कर लिया हमने, जो कि जैसे कि मैंने आपको बताया लास्ट के जो टॉपिक्स है वो हम आपको बाद में कराएंगे ताकि आपकी प्लेसमेंट में दिक्कत ना आए। दूसरा यार काफ़ी काफ़ी बच्चे कमेंट में प्लीज़ बक बक करने से पहले जो मैं कह रहा हूँ सुन लो, हाथ जोड़ रहा हूँ आपके सामने, सिलेबस अगस्त से पहले पहले निपट जाएगा, हमें ज़्यादा टेंशन है आपकी प्लेसमेंट्स की, ठीक है। तो इस बात को ये मत बोलो कि हम इनकंसिस्टेंट है, काफ़ी बच्चे बोल रहे हैं हम कोर्स छोड़ दिया। अबे कोर्स पी डब्ल्यू है भाई, हम पी डब्ल्यू कोर्स नहीं छोड़ता बीच में, ठीक है, कभी नहीं, कंप्लीट होते हैं यहाँ के कोर्सेस, राइट। तो अगर आपने यहाँ तक देख लिया है तो आप जानते हो कि कमेंट में आप लिख दो कि मज़ा आ गया। अब मुझे तो oops पढ़ाने में मज़ा नहीं आता, लेकिन I hope आपको मज़ा आ गया होगा सारी चीज़ें समझ के। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट lecture में, लिंक लिस्ट। Bye bye.